तो जय हिंद साथियों, आज के इस वीडियो में हम लोग tally prime tally prime के सभी मेन्यू मेन्यू बार मतलब कहने का मतलब क्या है, जो आपके सामने कंपनी मेन्यू दिख रही है, ये company menu, data menu, exchange menu, go to, import, export, email, print और हेल्प, यानी इन सभी मेन्यू को डिटेल से पढ़ेंगे। कहने का मतलब क्या, अगर ये ऊपर दी गई मेन्यू के बारे में आप जानकारी जान जाते हैं, यानी सीख जाते हैं, पढ़ लेते हैं, तो आप tally prime का समझ लीजिए 40% तक कवर कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आप tally prime को 40% तक सीख जाएंगे तो आप कह सकते हैं कि आप टैली में मास्टर तो बन ही जाएंगे। आगे चलते हैं और अगर बात की जाए कि ये कंपनी मेन्यू में क्या है, तो हम लोग कंपनी मेन्यू में ये देखेंगे कि कंपनी मेन्यू में कंपनी कैसे क्रिएट करते हैं हम लोग। ये कंपनी बनाई गई है, देख सकते हैं आप, कंपनी बनाई गई है एनी शॉप या बुक स्टोर अकाउंटिंग का। इसी तरह हम लोग देखेंगे कंपनी कैसे बनाते हैं। अगर आप कंपनी मेन्यू पे क्लिक करें तो बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है, create, alter, change, select, shut. बाकी आपको वीडियो में तो बताया गया है, बशर्ते आपको ओवरव्यू देना चाहते हैं कि आपको पढ़ना क्या है। ओके, और इन सबों जितने भी मेन्यू के बारे में आप, आपको डिटेल में पढ़ना होगा तो वीडियो को पूरा देखना होगा। अगर बीच से छोड़ कर गए तो आपको तो पूरा जानकारी होगा नहीं, बशर्ते कुछ समझ में भी नहीं आएगा। क्योंकि देखिए, अगर वीडियो इस वीडियो को पाँच मिनट के लिए बनाना होता तो हम बनाकर छोड़ देते हैं, क्योंकि इसमें लिया गया दो घंटे का समय। क्यों लिया गया है कि आपको पूरा डिटेल में बताया जाए कि क्रिएट क्या होता है, अल्टर क्या होता है। अभी क्रिएट पे हम क्लिक करें तो क्रिएट में क्या होगा, कंपनी बनाने के लिए आता है, और कंपनी बनाने के लिए तो आता ही है, लेकिन ये सब जो मेन्यू आपको दी गई है, कंपनी नेम क्या होता है, ओके, जो आपको भिन्न भिन्न दिया गया है यहाँ पे कि ये कंपनी डेटा पाथ है, डेटा पाथ क्या होगा, कंपनी नेम क्या होता है, मेलिंग नेम क्या होता है, ये एड्रेस क्या होगा, बाकी फाइनेंशियल ईयर क्या होता है, एक एक ऑप्शन को डिटेल में बताया गया है। ओके, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। और आगे देखिए, हम लोग यहाँ से स्टार्ट तो करने वाले नहीं हैं। सबसे पहले ये देखेंगे कि tally prime को इंस्टॉल कैसे करते हैं। इंस्टॉल करने से भी पहले हम लोग देखेंगे कि डाउनलोड कैसे करते हैं। ओके, डाउनलोड अगर मान लीजिए आप नए नए यूज़र हैं, कहीं आपको नया सिस्टम मिल गया और आपको यूज करना है tally prime का, तो पहले आपको tally prime तो इंस्टॉल करना पड़ेगा। इंस्टॉल करने से पहले आप उसको डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल करेंगे। तो हम लोग एकदम बारीकी से बेसिक से यूज़ करना सीख रहे हैं। यानी सबसे पहले हमको टैली सीखने से पहले टैली को इंस्टॉल करना, यानी डाउनलोड करना, रन करके इंस्टॉल करना, उसके बाद कंपनी में काम करना। तो कंपनी में काम करने से पहले कंपनी बनाना पड़ता है। तो हम लोग एक एक चीज़ को बारीकी से सीखेंगे। ओके, फिर आगे हम आपको बताना चाहेंगे कि आगे हम लोग इसमें क्या सीखने वाले हैं। तो चलिए आगे देख लेते हैं कि इसमें क्या सीखने वाले हैं हम लोग। तो हम स्केप करते हैं इसको, आगे हम लोग स्केप करेंगे और स्केप करके देखिए इसमें दिया है, फिर क्या दिया, अल्टर, सेलेक्ट। अब बनाई गई कंपनी को अल्टर करने के लिए यूज़र मैनेजमेंट का इतना ऑप्शन दिया गया है, यूज़र मैनेजमेंट का। यहाँ देख सकते हैं आप लोग कि दिया है कि change user, change user, change password, user and password, user rules. हम यहाँ पे देखिए भिन्न भिन्न रूल लगाते हैं। जैसे आप लोग अगर टैली पढ़े होंगे, कोई भी पढ़ा होगा तो जानता होगा कि बैलेंस शीट क्या होता है, मास्टर क्या होता है। अगर नहीं आप जानते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए, क्योंकि टैली से रिलेटेड, tally prime से रिलेटेड आपको वीडियो अपलोड किया जाएगा। और ये हमारे संस्था में देखिए समय की बात होती है, समय तो मिल नहीं पाता है, जैसे जैसे समय मिलेगा हम समय अपलोड कर देंगे। ये वीडियो अगर बात की जाए तो अभी तो रिकॉर्ड हो रही है, है ना, कुछ पार्ट आगे भी रिकॉर्ड होगा, जैसे जैसे समय मिलेगा उसके बाद इसको हम अपलोड कर देंगे। ओके, इसमें बहुत सारा ऑप्शन दिया, आगे देख सकते हैं। इसमें जो ऑनलाइन एक्सेस वाला है, यहाँ पे ऑनलाइन एक्सेस की बात की जाए तो ये टैली एजुकेशन वर्जन में तो काम करता नहीं है। ओके, कॉन्फ़िगर की बात करें, feature, security, Tally vault, online access, सभी के बारे में आपको बताया जाएगा। तो बशर्ते अगर आप देखें इन सबको छोड़कर आप टैली पढ़ते हैं तो कोई फ़ायदा नहीं। एग्जाम्पल आपको देते हैं, जैसे आप व्हाट्सअप फेसबुक चलाते हैं, आपको टाइपिंग का नॉलेज है लेकिन व्हाट्सएप के जितने फीचर दिए गए हैं, जितने कमांड दिए गए हैं, सबके बारे में पता नहीं, तो आप व्हाट्सएप को नहीं चला सकते। टाइपिंग करना तो बहुत अच्छा आप अच्छे से जानते हैं। उसी प्रकार अगर आपको अकाउंटिंग की नॉलेज है, आपने कॉमर्स पढ़ा है, तो आपको अकाउंटिंग की नॉलेज हो सकती है, आप टैली में कार्य नहीं कर सकते। कब तक? जब तक इन मेन्यू के बारे में आपको नहीं बताया जाए। ओके, फिर आगे देखिए डाटा दिया है। अगर मान लेते हैं कि अपने कंपनी को आप बैकअप लेना चाहते हैं, किसी अन्य सिस्टम में रिस्टोर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। कंपनी को दो भागों में बांटने के लिए स्पीड देता है। आगे गो टू ऑप्शन दिया गया। tally prime का सबसे बड़ा अपडेट हम यहाँ पे हम बता सकते हैं कि सबसे बड़ा अपडेट गो टू का है, और गो टू को भी डिटेल में बताया गया है यहाँ पे इस वीडियो में। ओके, आगे इंपोर्ट एक्सपोर्ट क्या होता है कि जैसे आप लोग कॉपी पेस्ट किए थे ना, एक कंपनी का डेटा दूसरे कंपनी में ले जाने के लिए पहले हम एक्सपोर्ट फिर इंपोर्ट करते हैं। ओके, मास्टर ट्रांजैक्शन के बारे में बताया गया यहाँ पे, फिर इंपोर्ट हम मास्टर ट्रांजैक्शन को करेंगे, बैंक डिटेल को करेंगे। ईमेल क्या होता है कि इसी कंपनी, मतलब जिसमें हम कंपनी में लॉगिन किए हैं या ओपन किए हैं, उसी के डेटा को या तो डे बुक हो या तो बैलेंस शीट हो या कोई भी इनवॉइस हो, उसको ईमेल से भेजने के लिए उस करेंट स्क्रीन को भेजना कि अदर को भेजना है, उसमें कॉन्फ़िगरेशन क्या क्या करना होता है, ये सब आपको बताया जाएगा इसमें। आगे प्रिंट से संबंधित बहुत सारा जितने भी ऑप्शन दी गई है। ओके, कंपनी में लोगो लगाना कैसे, प्रिंटर को सिलेक्ट कैसे करना, पेज की मार्जिन कैसे सेट करना है, सब इसमें बताया गया है। आगे अगर हम बात करें डे बुक में चलते हैं यहाँ पे, तो करेंट की बात करें तो इसमें देखिए कॉन्फ़िगर में बहुत सारा ऑप्शन दिया गया आपको। ओके, तो कॉन्फ़िगर का सभी ऑप्शन को हेल्प में भी अगर बात किया जाए तो हेल्प में भी दिया गया है। आप हेल्प का जितने ऑप्शन दिए गए हैं सभी ऑप्शन के बारे में आपको यहाँ पे बताया जाएगा। ओके, टैली हेल्प क्या होता है, अगर बात की जाए टैली हेल्प क्या होता है, टैली में नया अभी क्या चल रहा है, टैली को अपग्रेड कैसे करते हैं, टैली शॉप क्या होता है, ट्रबल शूटिंग यहाँ पे क्या होता है, टैली में सेटिंग क्या किया जाता है, मतलब अभी स्क्रीन आपके सामने ब्लैक एंड वाइट अगर आपका है, कलरफुल आप करना चाहते हैं या टैली में कोई साउंड लगाना चाहते हैं, तो ये इसी हेल्प, हेल्प के सेटिंग मेन्यू से होता है। टी डी एल एड ऑन क्या होता है और अबाउट क्या होता है, इन सभी के बारे में हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे। तो यही बात कहेंगे, पूरा पढ़ना होगा, सीखना होगा तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, नहीं तो नहीं पढ़ना तो अभी से वीडियो आप छोड़ सकते हैं।
ओके, चलिए चलिए तो ठीक है, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि सबसे पहले हमको क्या करना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि पहले हम किसी ब्राउज़र से इस टैली को डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड करते हैं, उसके बाद इंस्टॉल करते हैं, बाकी उसके बाद इन सभी मेन्यू के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, डिटेल से पढ़ेंगे। ओके, तो चलिए पढ़ते हैं आगे। टॉपिक क्या है? टॉपिक में पहला होगा कि tally prime को कैसे डाउनलोड करें। यहाँ पे पहला टॉपिक हम लोग का है कि tally prime को डाउनलोड कैसे करें। आखिर कंपनी तो बाद में बनाएंगे, डाउनलोड कैसे करें। तो पहला हम लोग का टॉपिक होगा कि tally prime को डाउनलोड कैसे करें, और दूसरा देखते हैं कि दूसरा हम लोग का क्या है। तो दूसरा टॉपिक होगा tally prime को कैसे ओपन करें। डाउनलोड करने के बाद, उसको इंस्टॉल करने के बाद ओपन कैसे करते हैं, इसको हम लोग देखेंगे। तीसरा टॉपिक है हम लोग का कि tally prime में कंपनी कैसे बनाएं, है ना। ओपन तो कर दिए, क्योंकि जब तक कंपनी बनाएंगे नहीं तब तक tally prime में कुछ काम नहीं कर सकते। अगला है, अगला टॉपिक होगा कि tally prime में कंपनी को कैसे अल्टर करें। अगर कोई जानकारी हमने गलत भर दिया, उस जानकारी को कैसे बदलेंगे, तो tally prime में कंपनी को कैसे अल्टर मतलब बदलाव करेंगे। तो ये चार टॉपिक को आज लेकर हम लोग चलते हैं। और सबसे पहले हम लोग देखते हैं पहला ये टॉपिक जो हम लोग का है कि tally prime को कैसे डाउनलोड करें। tally prime को कैसे डाउनलोड करें, तो सबसे पहले किसी ब्राउज़र को ओपन करना होगा आपको। तो चलिए कोई ब्राउज़र हम लोग ओपन कर लेते हैं सबसे पहले, और ओपन करते हैं कोई ब्राउज़र। जैसे यहाँ पे हम गूगल गूगल क्रोम को ओपन किया है। आपको इसमें सिंपली टाइप का करना होगा, टाइप करना होगा download Tally E R P, sorry download Tally Prime. तो डाउनलोड tally prime जो ही आप लिखेंगे तो आपके सामने यहाँ पे देख सकते हैं, आपके सामने ये डाउनलोड tally prime का स्क्रीन ओपन हो जाएगा। आपको ओपन करना है क्या, तो आपको देखना होगा कि इसका जो मेन यहाँ पे जो यहाँ पे मेन इसका ऑफिशियल वेबसाइट है टैली सॉल्यूशन डॉट कॉम, इसको फाइंड करना है कि ये कहाँ पे है। तो यहाँ पे देख लीजिएगा आप लोग क्या दिखा रहा है कि टैली सॉल्यूशन डॉट कॉम यहाँ पे दिखा रहा है, इसका मेन वेबसाइट ऑफिशियल वेबसाइट दिखा रहा है और आगे लिखा है डाउनलोड। इसी को हम लोग को फाइंड करना है, ठीक है। तो हम लोग को आना है इसी पे और क्लिक करते हैं। चलिए तो इसी पे क्लिक करते हैं हम लोग, और क्लिक करने के बाद इसको ओपन कर लीजिएगा। सिंपली क्लिक करिएगा, ओपन हो जाएगा। तो चलिए इसको ओपन करने के बाद आपको इस सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखाई देगा। tally prime यानी ऑफिशियल वेबसाइट पे इसका ऐसा कुछ इंटरफेस दिखाई देगा। और आपको अगर न्यू यहाँ पे नया रिलीज़ इसका चाहिए, जैसे tally prime रिलीज़ 1.1.3 है ये वाला, तो आप डाउनलोड कर सकते हैं, है ना। अगर टैली ई आर पी नाइन आपके पास है तो अगर tally prime को डाउनलोड करते हैं तो उसको अपग्रेड अपग्रेड कर देगा, ठीक है। तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। और नीचे आप लोग नोट करिएगा, क्या नोट करना है इसमें, इसमें ये नोट करना है कि इस किस में सपोर्ट करेगा। यहाँ पे नोट नीचे लिखा है, देख सकते हैं आप लोग, विंडोज़ सेवन यहाँ पे लिखा है कि विंडोज़ सेवन या इसके ऊपर वाला कोई भी विंडोज़ वर्जन होगा, या चौंसठ बिट का और चौंसठ बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम होना चाहिए, सिक्सटी फोर बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम भी होना चाहिए, थर्टी टू बिट पे सपोर्ट नहीं करेगा, विंडोज़ सेवन या विंडोज़ सेवन से ऊपर ऑपरेटिंग सिस्टम होना चाहिए तभी ये सपोर्ट करेगा। चलिए इसको आप लोग क्या करना है, सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करना है।
आपको सिंपल क्या करना होगा कि डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिएगा। तो डाउनलोड जब क्लिक करेंगे तो आपसे यहाँ पे सेटअप डाउनलोड हो जाएगा आपका। डाउनलोड होगा, कुछ प्रोसेसिंग लेगा, मतलब लेट लेगा। आप देख सकते हैं डाउनलोड हो रहा है। तो हमारा पहले से डाउनलोड है, उसी को हम ओपन कर लेते हैं। ओके, यहाँ से हम पहले से इसको डाउनलोड किए हैं, डाउनलोड ओपन कर लेते हैं। तो हमारा सेटअप यहाँ पे कुछ डाउनलोड है। सेटअप tally prime का आप देख सकते हैं कि पहले से tally prime का सेटअप हमारा डाउनलोड है। आपका डाउनलोड होने के बाद डाउनलोड सेक्शन में जाएगा। किसी भी ब्राउज़र को ओपन किए होंगे, डाउनलोड के सेक्शन में जाइएगा, आपको ये सेटअप मिल जाएगा। तो क्लिक करते हैं हम सबसे पहले सेटअप पे ही। सेटअप पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जा सकते हैं जहाँ पे फोल्डर यहाँ पे जो सेव हुआ है। अगर शो इन फोल्डर करते हैं तो सीधा फोल्डर में ही जाएंगे आप। तो इसी पे हम लोग क्लिक कर देते हैं और चलते हैं फोल्डर में ही। आपके सामने देख सकते हैं फोल्डर तो ओपन हो गया है। ओके, और यहाँ पे हम लोग फोल्डर को ही ओपन कर लेते हैं। पहले चलते हैं डाउनलोड, और डाउनलोड में सबसे पहले फोल्डर को ही ओपन कर लेते हैं। तो आपके सामने ये फोल्डर दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हैं ये सेटअप वन लिखकर कुछ आ रहा है। इस सेटअप पे ही हमको क्लिक करना है। डबल क्लिक करेंगे तो खुद ही ओपन हो जाएगा। ये सेटअप इसी कलर का आएगा और इस सेटअप पे आपको क्लिक करना है सिंपली। तो चलिए सेटअप पे ही क्लिक कर देते हैं हम लोग। सेटअप पे क्लिक करिएगा और कुछ प्रोसेसिंग लेगा, कुछ लेट लेगा, उसके बाद ओपन होगा। चलिए ओके, थोड़ा वेट करते हैं, इसको ओपन करते हैं हम लोग। चलिए ओपन तो हो गया यहाँ पे, और हमारा इसमें tally prime पहले से इंस्टॉल है। हम इंस्टॉल न्यू पे क्लिक करते हैं। इंस्टॉल न्यू पे हम क्लिक कर लेते हैं। अगर आपका पहले से इंस्टॉल ना हो तो सीधा आपका इंस्टॉल बोलेगा। हम इंस्टॉल न्यू पे क्लिक कर लेते हैं, सीधा इंस्टॉल न्यू पे क्लिक करते हैं यहीं पे। अब इंस्टॉल न्यू पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे पहले से हमारा तो डाउनलोड है। अब मोर एक्शन पे आएंगे, क्योंकि इसका पाथ नहीं बदलेंगे तो यहाँ पे इंस्टॉल तो देगा नहीं, बशर्ते इसका पाथ तो हम बदल चुके हैं। अगर इंस्टॉल आपका दे तो इंस्टॉल पे आप लोग क्लिक कर लीजिएगा। इंस्टॉल यहाँ पे दे रहा आई इंस्टॉल, तो इंस्टॉल पे आप क्लिक कर लीजिए, सीधा आपका इंस्टॉल हो जाएगा। बस दो मिनट का प्रोसेसिंग होगा, उसके बाद आपका इंस्टॉल हो जाएगा। चलिए आपका ये तो इंस्टॉल हो गया। अब बोल रहा है कि tally prime को स्टार्ट करना है, तो चलिए स्टार्ट ही कर लेते हैं। tally prime को इंस्टॉल यहाँ से स्टार्ट कर लीजिएगा। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं आपके tally prime को ऑन हो रहा है यहाँ पे। और इस अब आगे चलते हैं कि आगे हम लोग का टॉपिक क्या है। ये तो हमारा हुआ कि कैसे इंस्टॉल करेंगे, डाउनलोड कैसे करेंगे। डाउनलोड भी कर लेंगे, इंस्टॉल भी कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं कि अगला हम लोग का टॉपिक क्या है। तो अगला टॉपिक हम लोग हम लोग का होगा कि tally prime को कैसे ओपन करें, है ना। tally prime को कैसे ओपन करें। ओके, तो यहाँ पे tally prime तो आप देख सकते हैं कि ओपन तो हो रहा है हमारा।
यहाँ पे ओपन तो हो रहा, और जब ओपन हो जाएगा तो आप किस मोड पे काम करना चाहते हैं। एजुकेशनल मोड पे अगर आप विद्यार्थी हैं तो एजुकेशनल मोड पे काम करिएगा और इसको कुछ सीख लीजिएगा। हमारा सुझाव है कि आप पहले एजुकेशनल मोड पे काम करिएगा, अगर लाइसेंस हो तो भी, क्योंकि कुछ सीखने के बाद ही आप अगर लाइसेंस यहाँ पे एक्टिव न्यू लाइसेंस, अगर नया लाइसेंस आपको बनाना होगा तो एक्टिव न्यू लाइसेंस करिएगा। रीएक्टिवेट एग्जिस्टिंग लाइसेंस, अगर लाइसेंस है आपके पास तो यहाँ पे रीएक्टिवेट कर लीजिएगा लाइसेंस को। ओके, हमको तो यहाँ पे लाइसेंस वर्जन पे क्लिक ही करना है यहाँ पे, और हमको क्या करना है कि एजुकेशनल मोड पे क्लिक करते हैं। लाइसेंस वर्जन तो हम लोग के पास है नहीं, as continue in educational mode पे हम लोग क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। तो ये आपका टैली ओपन हो गया, कुछ इस तरह इंटरफेस दिखाई देगा। आगे देख लेते हैं कि अगला हम लोग का टॉपिक क्या है। tally prime तो ऑन हो गया यानी ओपन हो गया। अगला देखते हैं कि अगला हम लोग का टॉपिक क्या है। तो अगला है कि tally prime में कंपनी कैसे बनाते हैं, ठीक है, tally prime में कंपनी कैसे बनाते हैं और दूसरा है tally prime में कंपनी को कैसे अल्टर करते हैं। ये दोनों टॉपिक को पढ़ने से पहले आप चलते हैं आगे और देख लेते हैं कि tally prime में कंपनी क्या होता है। ओके, तो देखते हैं कि कंपनी क्या होता है। सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन देना चाहेंगे कंपनी का। ये कंपनी देखिए, कंपनी यहाँ पे कंपनी का आशय ये है कि जैसे हम लोग कोई फोल्डर बनाते हैं, एम एस वर्ड में कोई भी डॉक्यूमेंट बनाते हैं, उस डॉक्यूमेंट को एक विशेष फोल्डर में सेव करते हैं, ठीक है। तो tally prime में आप कोई भी कार्य करेंगे उसके लिए कुछ फोल्डर तो चाहिए। उस फोल्डर को हम लोग कंपनी नाम देते हैं कि जितना भी ट्रांजैक्शन, जितना भी लेन देन हो उस कंपनी में ही सेव हो। यानी एक वो कंपनी एक ऐसा प्रतिनिधित्व करती है, यानी एक ऐसा सजेशन करती है, सजेस्ट करती है किसी एक व्यक्ति या फर्म या कोई भी संस्था को। ओके, तो ये समझिए कि tally prime में एक आपका फोल्डर का कार्य करती है कंपनी। चलिए देख लेते हैं आगे, इसका आप लोग नोट्स लिख लीजिएगा, अगर लिखना होगा तो यहाँ पे नोट्स लिखिएगा कि यहाँ पे लिखा है कंपनी नामक तथ्य। आप लोग देखिए कंपनी नामक तथ्य क्या होता है। कंपनी नामक तथ्य यह होता है कि टैली कंपनी वह तथ्य होता है, कंपनी नामक तथ्य एक समान अर्थ यह होता है कि टैली कंपनी वह तथ्य होता है जिसके द्वारा अकाउंट के स्वतंत्र समूह, अकाउंट के स्वतंत्र समूह का प्रबंधन किया जाता है। मतलब यह एक स्वतंत्र प्रबंधन करता है। अगर कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं, अगर राम नाम से आप कोई भी कंपनी बना दिए हैं तो सिर्फ राम का ही अकाउंटिंग करेगा, राम के ही ट्रांजैक्शन का लेन देन का सब हिसाब रखेगा, किसी दूसरे का नहीं रखेगा। तो ये स्वतंत्र स्वतंत्र होता है, है ना, स्वतंत्र होता है, एक स्वतंत्र व्यक्ति का ही अकाउंटिंग का प्रबंधन करता है। ओके, चलिए ठीक है, आगे देखिएगा कि यह एक कंपनी कौन, किसके किसके नाम से कंपनी हो सकती है। तो यह एक कंपनी पार्टनरशिप फर्म, एनजीओ या एक ब्रांच ऑफिस हो सकता है। ओके, चलिए ये तो हुआ कंपनी का इंट्रोडक्शन, यानी कंपनी का इंट्रोडक्शन, कंपनी किसे कहते हैं। चलिए आशा करते हैं क्लियर हो गया होगा आपका। और इसको आप लोग लिख लीजिएगा, कॉपी में नोट्स बना लीजिएगा, क्योंकि अगर सेंटर खोलने के बाद ना आपका सिर्फ प्रैक्टिकल ही होगा, थ्योरी क्लास तो नहीं चलेगा। कोरोना काल में आप घर पे रहिए और इसको पढ़ते रहिए ताकि आपका पीछे का सब भूले ना। आगे बढ़ते हैं, इंट्रोडक्शन तो हो गया आपका। आगे देखते हैं कि अगला हम लोग का क्या है।
अगला हुआ company creation of tally prime. अब कंपनी क्रिएशन, टैली में कंपनी को क्रिएट कैसे करेंगे, creation, company creation of tally prime. तो tally prime देखिए स्टेप वन हम लोग देखते हैं कि स्टेप वन क्या है इसमें। तो स्टेप वन में पहला स्टेप होगा हम लोग का कि सबसे पहले आप tally prime अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को ओपन करें और सेलेक्ट, ओके। सबसे पहले आप क्या करेंगे कि टैली जो प्राइम सॉफ्टवेयर है उसको हम लोग ओपन करेंगे। ओपन तो कर लिए और सेलेक्ट कंपनी स्क्रीन को प्राप्त करें, सेलेक्ट कंपनी स्क्रीन को प्राप्त करें। और आप अगर tally E R P nine software को यूज़ कर रहे हैं तो आप tally prime को अपग्रेड कर सकते हैं। कैसे? वही जैसे हम लोग टैली जो प्राइम डाउनलोड किए हैं, अगर टैली ई आर पी नाइन आपके पास हो तो tally prime को डाउनलोड कर लें और आप उसको tally prime को अलग भी इंस्टॉल कर सकते हैं या अपग्रेड भी कर सकते हैं, है ना। अलग अलग डिस्क में भी या सेम डिस्क में भी आप इंस्टॉल करके दोनों को रख सकते हैं या एक को अपग्रेड अपग्रेड कर भी सकते हैं। ओके, तो चलिए ये तो हुआ इसका स्टेप नंबर वन। पहला में क्या करना है आपको, पहले में ये करना है कि सबसे पहले आपको tally prime अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को ओपन करना है। ओके, ओपन करने के बाद फिर क्या करना है, ओपन करने के बाद आपको सेलेक्ट कंपनी स्क्रीन को प्राप्त करना है। ठीक है, तो कैसे, तो कुछ इस प्रकार। ये हमारा क्या है, सेलेक्ट कंपनी स्क्रीन। आप देख सकते हैं सबसे पहला क्या है, सेलेक्ट कंपनी स्क्रीन हमने तो प्राप्त कर लिया, सेलेक्ट कंपनी स्क्रीन हमारा प्राप्त हो गया। अब इसके बाद क्या करना है, तो चलिए इसके बाद देखते हैं नोट्स में क्या करना है, स्टेप टू क्या होगा। स्टेप वन में यही ओपन करने के बाद आपको सेलेक्ट कंपनी स्क्रीन को प्राप्त कर लेना है। ओके, तो बढ़ते हैं अपने अगले नोट्स के पे कि क्या आगे लिखा है, देख लेते हैं। <clears throat> आगे देखते हैं कि आगे क्या लिखा है। आगे देखिए यहाँ पे यही स्क्रीन आपको प्राप्त करनी है, यही स्क्रीन आपको प्राप्त करनी है जो ऊपर लिखा है select company. Okay, select company screen को प्राप्त करना है। और यहाँ पे देखिए क्या होता है, जो कंपनी पहले से बनी होती है, अगर आपका कोई कंपनी पहले से बनी होगी तो ये सामने इस आपका दिखाएगा। ओके, अगर कोई कंपनी आपका बनी होगी तो ये यहाँ पे आपके सामने कंपनी का लिस्ट दिखा देगा। ओके, अगर नहीं बना होगा, पहली बार आप कंपनी इंस्टॉल कर रहे हैं तो आपके सामने ये कंपनी दिखाएगा नहीं, ये ध्यान दीजिएगा। ओके, ये तो हमने प्राप्त कर लिया। अब आगे तो क्या करना है, तो आगे देखते हैं अपना नोट्स की आगे हमको क्या करना है। ओके, आगे देख लेते हैं अगला हमारा नोट्स में क्या लिखा है। ओके, अब देखिए कंपनी क्रिएशन स्क्रीन हमारे सामने क्या प्राप्त हो रही है। तो कंपनी क्रिएशन स्क्रीन हमारे सामने कुछ इस प्रकार प्राप्त होगी। देखिए इसमें क्या क्या भरना है, इसमें हमको भरना पड़ेगा क्या है, कंपनी नेम। सबसे पहले आप देख सकते हैं इसमें क्या भरना है हमको, कंपनी नेम। कंपनी नेम हम यहाँ पे भरेंगे। दूसरा क्या करना है कि मेलिंग नेम, दूसरा मेलिंग नेम, फिर एड्रेस, फिर स्टेट, फिर country, pin code, telephone number, मतलब इसको हमको पूरा फिल करना। आखिर इसमें क्या क्या फिल करेंगे, कैसे फिल करेंगे, तो सबको इसी वीडियो में हम लोग प्रैक्टिकल सीखेंगे। ये तो इसका फॉर्म हुआ, मतलब जैसे हम बोले थे कंपनी क्रिएशन का कुछ फॉर्म जानकारी तो देना पड़ेगा ना। ये जानकारी किसमें देंगे, तो एक फॉर्म ओपन होगा, उस फॉर्म को फिलअप करना पड़ता है, उसको बोलते हैं कंपनी क्रिएशन। ओके, चलिए आगे देख लेते हैं आगे हमारा नोट्स में क्या, और आप लोग इसको कॉपी पे बनाते रहिएगा ऐसे ही। अगर वीडियो आगे चले जाए तो उसको पॉज करके ये बना लीजिएगा, उसके बाद आगे बढ़िएगा आप लोग।
आगे बढ़ते हैं, देखिए कंपनी नेम जो पहला दिया था ना, पहले आप लोग इसको देख लीजिए, उसके बाद चलते हम लोग प्रैक्टिकल बताएंगे। आप लोग इसको नोट कर लीजिए पहले। देखिए यहाँ पे अगर हमारा कंपनी नेम दिया है तो यहाँ पे क्या हम लोग फिल करेंगे कंपनी नेम में, यहाँ आप अपनी कंपनी का नाम, पूरा नाम टाइप करेंगे, जैसे राम ट्रेडर कंपनी, ओके, राम रहीम, जो भी है कंपनी। अगर आप यहाँ पे कंपनी का नेम देना चाहते हैं तो दे सकते हैं कंपनी का नेम, जो भी कंपनी का नाम होगा। मेलिंग नेम में क्या पूछता है, अगर आपकी कंपनी का कोई दूसरा नाम हो, कंपनी का दूसरा नाम मतलब राम ट्रेडर्स कंपनी या राम कंस्ट्रक्शन कंपनी है और भी कोई दूसरा कंपनी का नाम है तो आप मेलिंग नेम में दे सकते हैं, या उस व्यक्ति का जो व्यापारी है ना, उस व्यापारी का भी नाम आप दे सकते हैं मेलिंग नेम में, ओके। तो आप उसका फिलअप कर सकते हैं, कोई भी नाम हो तो, ओके। एड्रेस में क्या होता है कि अपनी कंपनी का पूरा एड्रेस आप टाइप करें इसी में, ठीक है। स्टेट में क्या होता है, कंपनी जिस भी स्टेट में है उसको सेलेक्ट करें। कंट्री में क्या होता है कि आप कंट्री में अपनी कंपनी की कंट्री सेलेक्ट करते हैं। पिन कोड में क्या होता है, कंपनी की एरिया पिन कोड फिल करें। आप लोग ध्यान से देखिएगा, ओके ना, <clears throat> क्योंकि इस जो थ्योरी आप लोग याद करेंगे ना, प्रैक्टिकल देखिए आपका जो भी अगर कहीं इंटरव्यू देने जाएं तो प्रैक्टिकल तो होगा होगा ठीक है, लेकिन उससे पहले इंटरव्यू होता है, तो इंटरव्यू में आपको बोलना लिखना पढ़ना तो आना चाहिए ना। इंटरव्यू में आपसे पूछेगा तो बोलने आएगा नहीं तो पहले ही रिजेक्ट हो जाएंगे, प्रैक्टिकल क्या करेंगे आप। तो इस थ्योरी को नोट कर लीजिएगा और याद कर लीजिएगा इसमें क्या होता है, इसका यूज क्या है, ओके। पिन कोड तक हो गया, आगे बढ़ते हैं कि आगे हमारा क्या है, ठीक है। तो आगे बढ़ जाते हैं, आगे फिर अगला हमारा फील्ड होगा, पिन कोड के बाद अगला फील्ड होगा। अगला फील्ड हम लोग का होगा टेलीफोन। अगर कंपनी की टेलीफोन, देखिए यहाँ पे क्या होता है कि अगर कंपनी के टेलीफोन नंबर है तो उसको फिलअप करें, कोई भी टेलीफोन नंबर है तो, मोबाइल नंबर हो तो मोबाइल नंबर में कंपनी का फिल कर दीजिए। अगर कंपनी का फैक्स नंबर है तो फैक्स नंबर वाले एरिया जो दिया है सर्कल में फिल करिए। अगर कंपनी का ईमेल हो तो ईमेल एड्रेस फिलअप करिए, और वेबसाइट हो तो कंपनी की वेबसाइट यूआरएल फिलअप करिए। इतना सब फिलअप हो जाएगा। फिर आगे बढ़ते हैं कि अगला हमारा फिर काम क्या होगा। तो अगला काम होगा हम लोग का डाटा करेंसी सिंबल पूछता है। डाटा करेंसी सिंबल क्यों पूछता है? तो डाटा करेंसी सिंबल इसलिए पूछता है कि अगर देखिए इसका यूज क्या है, अगर कंपनी इंडिया की है तो रुपए सेलेक्ट करते हैं, है ना, अमेरिका का है तो डॉलर सेलेक्ट करते हैं। तो इसी तरह अगर जिस देश की कंपनी है उसका मुद्रा तो सेलेक्ट करना पड़ेगा ना, करेंसी का symbol. Formal name, formal name में क्या पूछता है, फॉर्मल नेम इसमें आईएनआर को सेलेक्ट करें, मतलब इंडियन नेशनल रुपीज़ को सेलेक्ट करते हैं, ठीक है, फाइन फॉर्मल नेम में। अब ये पूछ रहा है financial year beginning from, financial year में क्या भरते हैं, तो फाइनेंशियल ईयर में देखिए क्या भरते हैं, कंपनी की करंट फाइनेंशियल ईयर भरते हैं। करंट फाइनेंशियल ईयर मतलब क्या, देखिए फाइनेंशियल ईयर क्या होता है, एक साल का होता है, कब से कब तक होता है, तो ये होता है आपका इकतीस, है ना, एक मार्च से इकतीस, एक, एक अप्रैल से इकतीस मार्च और एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक होता है। यही फाइनेंशियल ईयर एक साल का होता है, एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक होता है। ये फाइनेंशियल ईयर, ईयर आपको डालना पड़ता है, ठीक है। तो फाइनेंशियल ईयर आपको फिल करना होगा।
चलिए आप लोग साथ साथ इसको नोट बनाते चलिएगा। आप फाइनेंशियल ईयर तक तो हो गया, आगे बढ़ते हैं कि अगला हम लोग का क्या है। अगला देखिए, अगला हम लोग का होगा, अगला क्लिक करते हैं, अगला होगा बुक बिगिनिंग फ्रॉम। इसमें क्या होता है, तो इसमें अपने बुक को सेलेक्ट करते हैं। बुक को सेलेक्ट मतलब क्या है, तो बुक को सिलेक्शन मतलब होता है कि जब से हम अपने कंपनी, जब से हम अपनी कंपनी का अकाउंटिंग का कार्य शुरू किए हैं, बुक को लिखने शुरू किए हैं, उसका डेट डालते हैं बुक बिगिनिंग फ्रॉम में। सिक्योरिटी में अगर आप अपनी कंपनी में पासवर्ड क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप यूज़र नेम और पासवर्ड को बना सकते हैं। ओके, बना सकते हैं आप। ये सब जानकारी भरने के बाद एंटर करिए, आपका फाइनली कंपनी क्रिएट हो जाएगी। तो ये तो हुआ इसका प्रोसेस, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्या है हम लोग का, तो अगला होगा, अगला आपके पास स्टेप सिक्स होगा कि जब आपके सामने कंपनी क्रिएशन सक्सेसफुली का एक मैसेज आ जाएगा तो आप आगे देखिए कि आप यहाँ से अकाउंट, इन्वेंट्री और टैक्सेशन की डिटेल मतलब GST number etcetera fill up करें और कंपनी को सेव कर लें, ठीक है इतना, ओके। तो ये तो फिलअप करने के बाद आप कंपनी को सेव कर लें, ठीक है। अब आगे बढ़ जाते हैं कि हमारा ये कंपनी जब स्टेप सिक्स क्लियर होगा तो कंपनी हमारा कैसा दिखेगा।
चलिए आगे दिया है कंपनी नेम। आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या लिखा है कंपनी नेम। तो कंपनी नेम क्या होता है? कंपनी नेम वह नाम होता है जिस कंपनी का हमें अकाउंटिंग कार्य का कार्य करना होता है। यह किसी व्यक्ति का भी नाम हो सकता है, कोई फर्म का, कोई किसी भी कंपनी का नाम भी हो सकता है। तो यहाँ पे जनरली वही कंपनी का नाम लिखते हैं जो हम, जिसकी हम अकाउंटिंग कर रहे हैं। जैसे हम लिख दे रहे हैं यहाँ पे कि N T P C, N T P C, उसके बाद हम दिल्ली लिख दे रहे हैं, एन टी पी सी दिल्ली, ये तो हो गया। अब उसके नीचे क्या दे रहा है आप देख सकते हैं, दिया है मेलिंग नेम। आप नीचे देख सकते हैं क्या दिया है कि मेलिंग नेम, यहाँ पे नीचे देख सकते हैं क्या लिखा है मेलिंग नेम। तो मेलिंग नेम मतलब क्या होता है कि उसका पोस्टल एड्रेस होता है। पोस्टल एड्रेस मतलब क्या कि यहाँ पे देखिए कंपनी का ये पोस्टल एड्रेस किस कहाँ दिखाता है, जब आप रसीद को प्रिंट करेंगे ना तब दिखाता है। तो जनरली वो नाम लिखा जाता है जो कंपनी का ओनर का होता है, है ना। या तो आप सेम सेम नाम रख भी सकते हैं, तो जनरली नाम बदल भी सकते हैं। तो एन टी पी सी का गुरदीप सिंह आप लिख सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे लिख देते हैं राम, ओके, मेलिंग नेम। और राम आगे लिखना होगा जो भी उसका टाइटल होगा तो आप लिख सकते हैं। मेलिंग नेम समझ में आ रहा है ना आपको क्या लिखते हैं इसमें, ठीक है। तो मेलिंग नेम हुआ। आगे बोल रहा है कि ये एड्रेस, नीचे देख सकते हैं आगे क्या बोल रहा है, आगे बोल रहा है एड्रेस। तो एड्रेस में वही एड्रेस होता है, आप लोग अपना एड्रेस मत भरिएगा। एड्रेस में क्या होता है, कंपनी का एड्रेस क्या है, कंपनी कहाँ के रहने वाली है, ओके। तो कंपनी में कंपनी का एड्रेस आप लिख सकते हैं, पूरा नाम भी लिख सकते हैं। तो एन टी पी सी दिल्ली की है तो हम दिल्ली लिख सकते हैं, दिल्ली लिख सकते हैं। और भी उसका लोकल एरिया बताना हो तो आप एंटर करके लिख सकते हैं, ओके।
लोकल एरिया बताना हो तो आप लिख सकते हैं एंटर करके। अब आते हैं नीचे। अब नीचे आप देख सकते हैं पूछ रहा है स्टेट। नीचे क्या पूछ रहा है कि नीचे पूछ रहा है स्टेट। आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पे स्टेट पूछ रहा है। तो स्टेट में वही स्टेट चूज करिएगा जो कंपनी का स्टेट होगा। तो कंपनी कहाँ की है, दिल्ली की। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, नॉट अप्लीकेबल है तो नॉट अप्लीकेबल पे जो ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा बगल में आपको स्टेट का नाम दिखा देगा। यहाँ पे कोई भी स्टेट का आप नाम लिखिए, कोई भी स्टेट का, जैसे हम दिल्ली लिखते हैं तो दिल्ली लिखेंगे तो दिल्ली का यहाँ पे आ जाएगा। आप एंटर दबा दीजिएगा। ओके, यहाँ पे कोई भी अगर कुछ भी लिख दे, अगर हम मान लीजिए कि अगर दूसरा यहाँ पे कोई दूसरा राज्य लिखे तो दूसरा राज्य भी आ जाएगा, है ना। अगर उत्तर प्रदेश अपना उत्तर प्रदेश लिखें तो उत्तर प्रदेश भी आ जाएगा। जैसे अगर हम उत्तर प्रदेश लिखें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे उत्तर प्रदेश भी आ जाएगा। लेकिन एन टी पी सी जब दिल्ली ऊपर लिखे हैं तो दिल्ली स्टेट को ही हम सेलेक्ट करेंगे, हम दिल्ली स्टेट को ही सेलेक्ट करेंगे। ओके, चलिए कंट्री यहाँ पे पूछ रहा है इंडिया, तो इंडिया ही होगा। यहाँ पे कंट्री आप देख सकते हैं, दूसरा कंट्री यहाँ पे दिया है भूटान, है ना, बांग्लादेश, जो भी आपको कंट्री लेना होगा आप ले सकते हैं। तो ये हमारी कंपनी इंडिया की है तो हम इंडिया ही सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। चलिए ये तो इंडिया हो गया हमारा। फिर आगे बोल रहा है कि पिन कोड, पिन कोड जो भी उसका पिन कोड होगा आप पिन कोड डाल सकते हैं। तो पिन कोड कुछ भी होगा, आप पिन कोड, हम पिन कोड को छोड़ देते हैं, पिन कोड को छोड़ देते हैं। जो कंपनी का पिन कोड होगा आप पिन कोड भर दीजिएगा। टेलीफोन नंबर पूछ रहा है, अगर कंपनी का जो भी टेलीफोन नंबर होगा आप भर दीजिएगा। हम ये ऐसे ही कुछ भर देते हैं, आपका जो भी पिन टेलीफोन नंबर होगा आप भर सकते हैं, ठीक है। आगे एंटर के नीचे आते हैं, मोबाइल नंबर जो भी उसका होगा आप भर सकते हैं। जो कंपनी का मोबाइल नंबर अगर देना चाहते हैं आप तो दे सकते हैं, ठीक है। मोबाइल नंबर यहाँ पे पूछ रहा है कि मोबाइल नंबर क्या है, तो सिंपली मोबाइल नंबर जो भी भरना होगा ऐसे ही हम भर देते हैं, कुछ भी कुछ भी हम भर देते हैं यहाँ पे मोबाइल नंबर। आप ये मोबाइल नंबर भर लीजिएगा। आगे एंटर करते हैं फैक्स नंबर, तो फैक्स नंबर अगर कंपनी का होगा तो आप फैक्स नंबर भी दे सकते हैं। ओके, कंपनी का अगर फैक्स नंबर हो तो फैक्स नंबर भी दे सकते हैं। तो अब आते हैं ईमेल, ईमेल पे, तो हम ईमेल एड्रेस कुछ भी लिख सकते हैं, एक्स वाई जेड, है ना, कंपनी का ईमेल एड्रेस आप लिख सकते हैं। अब यहाँ पे ईमेल एड्रेस जो लिखना होगा लिख दीजिएगा, जी मेल डॉट कॉम। ओके, अब आके नीचे आते हैं वेबसाइट, अगर कंपनी का वेबसाइट होगा तो वेबसाइट भी लिख सकते हैं, ठीक है। हम लिख देते हैं अपना math guru ten, okay, math guru ten dot com.
अब आते हैं नीचे एंटर करके। अब अगला पूछ रहे हैं, यहाँ पे देखिएगा, इसको समझने वाली बात है, समझिएगा इसको। फाइनेंशियल ईयर बिगिनिंग फ्रॉम क्या होता है, फाइनेंशियल ईयर यहाँ समझिएगा क्या होगा। फाइनेंशियल ईयर, फाइनेंशियल ईयर दे रहा है कि financial year beginning from. Financial year समझिएगा वह ईयर होता है। अगर फाइनेंशियल ईयर समझिएगा, फाइनेंशियल ईयर होता क्या है, तो फाइनेंशियल ईयर वह ईयर होता है जिस ईयर में, जिस वर्ष में हमने कंपनी अपना प्रारंभ किया, जिस वर्ष में हमने कंपनी प्रारंभ किया। अभी वर्तमान वर्ष क्या चल रहा है, 2021। अगर कोई व्यापारी <clears throat> 2021 में कोई व्यापार शुरू करता है तो उसका फाइनेंशियल ईयर 1 अप्रैल से 31 मार्च, 1 अप्रैल 2021 से 31 मार्च 2022 तक चलेगा। ठीक है, फाइनेंशियल ईयर ये समझिए क्या होता है कि फाइनेंशियल ईयर वह ईयर होता है जिस ईयर में कोई बिजनेसमैन, जिस वर्ष में कोई बिजनेसमैन अपना कंपनी प्रारंभ करता है, है ना। तो बिजनेस का पहला साल, बिजनेस का पहला साल कब से स्टार्ट होता है, 1 अप्रैल से। जैसे इंग्लिश का नया साल 1 जनवरी से स्टार्ट होता है, तो बिजनेस का नया साल 1 अप्रैल से स्टार्ट होता है और ख़त्म होता है 31 मार्च पे, है ना। जैसे हम लोग का नया साल 1 जनवरी को स्टार्ट होता है और ख़त्म होता है 31 दिसंबर पे, वैसे ही इसका फाइनेंशियल ईयर जो होता है कंपनी का फाइनेंशियल ईयर यानी वर्ष नया साल 1 अप्रैल से शुरू होता है। तो जनरली इसमें लिखा ही है कि 1 अप्रैल 2021, आपको इसमें बदलना होगा तो सिंपल डेट को टाइप कर दीजिएगा, है ना। इसको हम ऐसे ही छोड़ते हैं क्योंकि जो इसका फाइनेंशियल ईयर होगा वो एक्चुअली वो ले लेगा अपने मन से ही, ठीक है। ओके, इसको वैसे ही हम लोग छोड़ देंगे। अगला आप देख सकते हैं, अगला दिया है book beginning from, book beginning from यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं बुक बिगिनिंग फ्रॉम क्या होता है। अब इसका मतलब समझिए क्या होगा, book beginning from. Book beginning from वह डेट होता है जब से हमने अपने अकाउंटिंग का कार्य प्रारंभ किया है। बुक बिगिनिंग फ्रॉम वह डेट होता है जब से हमने अपने कंपनी का कार्य जो हुआ, अकाउंटिंग का कार्य प्रारंभ किया है। बुक बिगिनिंग फ्रॉम होता है ना कि आप लोग जो रफ कॉपी होता है वो तो क्लास के पहले दिन से आप बनाने लगते हैं। अब होता है कि आपने फेयर कॉपी यानी नोटबुक जो था फेयर कॉपी आपने कब से बनाया, तो वही है कि आपने कंपनी तो प्रारंभ कर दिया इस साल, लेकिन उसका अकाउंटिंग का कार्य आपने कब से किया है, बुक बिगिनिंग फ्रॉम में वही डेट होता है। तो जनरली दोनों का डेट सेम ही रखा जाता है। अगर आपको बदलना होगा तो बदल सकते हैं हम, हमने आपको बुक बिगिनिंग फ्रॉम और फाइनेंशियल ईयर में अंतर बता दिया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सिक्योरिटी लगाना है तो यहाँ पे टैली वोल्ट पासवर्ड जो होगा, Tally vault password to encrypt company data. इसका मतलब क्या होता है, अगर इस पासवर्ड को आप लगाते हैं तो शुरू में कंपनी प्रारंभ करते हैं तो आपको कंपनी नेम नहीं दिखाएगा। शुरू में जब कंपनी प्रारंभ करते हैं तो कंपनी नेम नहीं दिखाता है।
उसके स्थान पे क्या दिखाएगा, डॉट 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 बिंदु दिखाएगा। तो आप यहाँ पे इस पासवर्ड को मत लगाइएगा, ओके। हमको तो एजुकेशनल वर्जन से सीख रहे हैं तो हमको पासवर्ड लगाने से फ़ायदा ही क्या, लेकिन अगर नीचे वाला पासवर्ड आप लगाइएगा, है ना, कौन सा है, तो बोल रहा है control user access to company data, control user access to company data. इसमें क्या करना है, आपको लगाना होगा तो इसमें सिंपल आपको एस करना है। क्या करना है, तो इसमें आपको एस करना होगा, ओके। इसमें आपको आके वाई प्रेस करना होगा, वाई एंटर, वाई दबा के एंटर दबा दीजिएगा, क्लियर है। वाई दबा के जब एंटर दबाएंगे तो पूछेगा यूज़र नेम, तो यूज़र नेम हम लिख देते हैं राम, यूज़र नेम राम लिख देते हैं। और यहाँ पे पासवर्ड पूछ रहा है, तो पासवर्ड अपना आप लोग याद रखिएगा, अपना जो गांव होगा या अपना, अपना कोई भी आपका कोई भी गांव होगा या कोई भी शहर होगा उसका पिन कोड लिखिएगा। पिन कोड हम लिख देते हैं, ओके। पिन कोड सिंपल, फिर कंफर्म पासवर्ड पूछता है, सेम पासवर्ड दोनों बार एंटर कर दीजिए, एंटर कर दीजिए, ठीक है, एंटर कर दीजिए, एंटर करिए। इनेबल टैली ऑडिट फीचर ये सब नो ही रहेगा आपका। अब नीचे आइएगा, ये का पूछ रहा है। चलिए अगला है base currency symbol. Base currency symbol में क्या होगा, यहाँ पे दिया है बेस करेंसी सिंबल। तो बेस करेंसी सिंबल में देखिए यहाँ पे लिखा है रुपया, है ना, रुपया। अगर इंडिया कंट्री सेलेक्ट करते हैं उसका बेस करेंसी सिंबल रुपया ही होगा। अमेरिका अगर सेलेक्ट करते हैं उसका, उसका डॉलर होगा। तो यहाँ पे रुपया बाय डिफ़ॉल्ट रहेगा, इसमें कुछ चेंज आपको नहीं करना है। आगे दिया है फॉर्मल नेम, आगे देख सकते हैं आगे क्या दिया है, आगे दिया है फॉर्मल नेम। फॉर्मल मत, नेम मतलब ये I N R, जब आप बिल प्रिंट करेंगे, रसीद प्रिंट करेंगे, उसमें I N R मतलब इंडियन नेशनल रुपीज़ का I N R लिख कर आएगा, तो ये भी सही है, इसमें कुछ चेंज नहीं करना आपको। Suffix symbol to amount, suffix symbol to amount मतलब क्या लिखा है, इसका मतलब ये है कि अगर जो अमाउंट आपका लिखेगा, जो अमाउंट रहेगा, जैसे 500 या 5000 लिखेगा, उसके आगे रुपए का साइन देता है, रुपए का साइन तो उसके आगे देता है कि रुपए 5000 या 500। अगर आप सफिक्स करते हैं तो 500 उसके बाद रुपए देगा। तो यहाँ पे आप कर सकते हैं, सफिक्स लगा सकते हैं, सफिक्स प्रफिक्स आप जानते होंगे, है ना। तो सफिक्स सिंबल टू अमाउंट, अगर यहाँ पे एस करते हैं तो 500 के बाद फिर रुपए लिखेगा, अगर नो रहेगा तो रुपए पहले लिखेगा, उसके बाद 500 लिखेगा, ओके। आगे बढ़ते हैं, अगला दिया add space between amount and symbols. अगला दिया है add space between amount and symbol. इसमें क्या है कि अगर देखिए क्या होता है, अगर हम कोई नाम लिखे राम सिंह, तो राम सिंह लिखते हैं तो राम और सिंह, राम और सिंह के बीच में तो स्पेस है, अगर स्पेस हटा दे तो क्या लिखेगा, राम सिंह को एक ही में लिखेगा। तो यहाँ पे वही पूछ रहा है कि add space between amount and symbol. आप जो सिंबल रुपए का देगा और पैसा लिखेगा कि रुपए 500, तो रुपए और 500 के बीच में स्पेस लगाना है ना, लगाना है तो एस रहेगा, अगर नहीं लगाना चाहते तो आप, आप अगर यहाँ पे नो कर देंगे तो उसमें स्पेस नहीं छोड़ेगा।
तो इसमें स्पेस तो होना चाहिए, इसीलिए यहाँ पे एस दिया है है ना। इतना ध्यान रखिएगा जो एस नो रहता है बाई डिफ़ॉल्ट सही रहता है, अगर अपने हिसाब से आप एस नो उसको कर सकते हैं। आगे लिखा है कि show amount in a million, मतलब इसको मिलियन में शो करना है, मिलियन में तो शो नहीं करना हमको, तो इंडियन रुपीज़ हज़ार है ना, एक हज़ार ऐसे दस थाउजेंड या ऐसे हंड्रेड में शो करना है, मिलियन में नहीं शो करना, तो इसको क्या करेंगे, नो ही रखेंगे। अब देखिए आगे बोला है नंबर डेसिमल, आगे बोला है कि number of decimal places, number of decimal places मतलब जो पैसा लिखेगा, जैसे पाँच रुपया पच्चीस पैसा लिखा तो पाँच के बाद दशमलव टू फाइव लिखता है, पाँच रुपये पच्चीस पैसा इसे यहाँ पे हम लिख दें पाँच रुपये पच्चीस पैसा। अगर हम यहाँ पे लिखें कि पाँच रुपये पच्चीस पैसा तो कैसे लिखा है, दशमलव तो एक दो दशमलव के बाद दो स्थान रखा है है ना। वही पूछ रहा है कि number of decimal places, number of decimal के बाद जो प्लेस रखेगा, स्थान रखेगा, वो कितने स्थान तक रखेगा, तो दो स्थान तक। अगर एक और जीरो हम बढ़ा दें तो क्या होगा, तीन स्थान हो जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ तो हमको रखना नहीं है। ओके, तो नंबर ऑफ डेसिमल प्लेसेस हमको दो स्थान रखना है, बाकी सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला हम लोग का होगा, अगला दिया है नीचे की word represent amount after decimal, word represent amount after decimal passage में, अगला पैसेज में दिया है तो word representing amount after decimal, तो वर्ड पैसेज मतलब दशमलव के बाद जो लिखेगा, जैसे हम पाँच रुपये पच्चीस पैसा यहाँ पे लिखे थे, पाँच रुपये पच्चीस पैसा, तो पाँच रुपये पच्चीस पैसा लिखा था, तो पच्चीस जो किस जो दशमलव के बाद है पच्चीस, उसको क्या लिखेगा, रुपये में लिखेगा पैसा में, तो निश्चित तौर पर दशमलव के बाद जो टू फाइव है उसको पैसों में लिखेगा ना, पैसों में लिखेगा। ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं कि अगला क्या लिखा है कि number of decimal places for amount in word, यानी दशमलव के दो स्थान को ही पैसे में लिखे ना, दशमलव के बाद दो स्थान तक को ही पैसे में लिखे ना, तो यस दो स्थान तक को ही लिखे। इतना सब होने के बाद आपको सिंपल क्या करना है, सिंपल आपको क्या करना है कि इसमें आपको एंटर दबा दीजिए या कंट्रोल ए कर सकते हैं, एंटर दबा दीजिए या कंट्रोल ए दबा दीजिए, आपका इसको एक्सेप्ट कर लेगा। ये बोल रहा है एक्सेप्ट, तो यस एक्सेप्ट कर ले। आगे बढ़ते हैं, अगला एक्सेप्ट तो इसको कर लेगा। फिर वही पूछ रहा है यहाँ पे यूज़र नेम, यूज़र नेम जो हम लोग भरे थे राम, तो राम तो लिखना पड़ेगा यूज़र नेम। आगे यूज़र नेम हमको राम लिखना पड़ेगा, तो राम यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं, मिस्टेक से दब गया ये राम। उसके बाद हम क्या करते हैं, एंटर दबाते हैं, और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे तो जो पासवर्ड हम डाले थे तो पासवर्ड को हम डाल के उसको फिर से ओपन कर लेंगे। ओपन तो हो गया। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे आपको एक दिया है कंपनी क्रिएट सक्सेसफुली का एक आपको मेन्यू, मतलब आपको स्क्रीन दिया है, कंपनी क्रिएट सक्सेसफुली का स्क्रीन आपको दिया है, मतलब नोटिफिकेशन मान लीजिए दिया है कि कंपनी आपका क्रिएट सक्सेसफुली, आपका कंपनी क्रिएट हो गया। चलिए कंपनी तो क्रिएट हो गया।
कंपनी का नेम एनटीपीसी दिल्ली है। अब देखिए मेंटेन अकाउंट यहाँ पे क्या होता है, मेंटेन अकाउंट को समझिएगा आप लोग, है ना। जो यहाँ पे दे रहा है वही, इसमें और सब ऑप्शन होता है, लेकिन कंपनी बनाते समय कौन कौन सा ऑप्शन यूज़ हम लोग करते हैं उसी का यूज़ यहाँ पे हम बता रहे हैं। ओके, मेंटेन अकाउंट मतलब क्या होता है कि मेंटेन अकाउंट में एस क्यों है कि अगर यहाँ पे एस इसलिए करते हैं कि अगर आपके कंपनी में अगर सिर्फ इसको एस करें तो मेंटेन अकाउंट में क्या होता है कि सिर्फ आपके कंपनी में रुपए पैसों का लेन देन होता है, मतलब सिर्फ सर्विस ली जाती है, सर्विस दी जाती है, है ना, मतलब सर्विस ली जाती है, दी जाती है, मतलब पैसों का लेन देन सिर्फ होता है, उसमें कोई गुड्स की सप्लाई नहीं होता, परचेज कोई गुड्स परचेज नहीं होता, कोई यहाँ पे सेल्स नहीं होता। तो यहाँ पे सिर्फ देखिए यहाँ पे एस तो रहेगा इस केस में। इनेबल बिल वाइज एंट्री, तो इनेबल बिल वाइज एंट्री सही है, इनेबल बिल वाइज एंट्री इसका सही है, इनेबल बिल वाइज एंट्री भी रहेगा इसका सही है, इनेबल बिल वाइज एंट्री, इसको एस ही रखना हमको। ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला क्या दिया है, अगला दिया है इन्वेंट्री का। यहाँ आप देख सकते हैं इन्वेंट्री का आ गया सेक्शन। इन्वेंट्री में बोला है मेंटेन इन्वेंट्री, मतलब आपको सिर्फ ये इसको एस करते हैं, ऊपर वाले को नो करते हैं, तो इसका अर्थ होगा कि आपके कंपनी में सिर्फ गुड्स जो होगा, गुड्स को परचेज करते हैं, सेल्स करते हैं। ओके, तो इन्वेंट्री। अब क्या होता है, नीचे वाला क्या दिया है, नीचे वाले का अर्थ क्या होता है, यहाँ पे जो नीचे दिया है, नीचे दिया है इंटीग्रेट अकाउंट, यहाँ पे देख सकते हैं इंटीग्रेटेड अकाउंट विथ इन्वेंट्री, मतलब आपको दोनों साथ में करना, मतलब आपकी कंपनी में सर्विस पैसों का भी लेन देन होता है, प्लस जो गुड्स होता है ना, गुड्स का भी परचेज होता है, सेल्स होता है, ठीक है इतना। तो इंटीग्रेट अकाउंट विथ इन्वेंट्री, इसको एस कर दीजिएगा, मतलब दोनों साथ साथ होगा, गुड्स खरीदा जाएगा, बेचा जाएगा, प्लस जो गुड्स के साथ साथ हमारा सर्विस का भी लेन देन होता है, लेन देन मतलब ट्रांजैक्शन होता है। ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला दिया यहाँ पे देख सकते हैं, अगला यहाँ पे दिया है क्या, अगला दिया है enable goods and service tax, मतलब जीएसटी। यहीं से जीएसटी को इनेबल कर लीजिएगा, बाद में हम इनेबल कर सकते हैं फीचर में जाके, लेकिन यहीं से आप लोग दिया है तो इनेबल कर लीजिएगा। इसमें क्या करना होता है, सिंपल आपको यहाँ पे एस प्रेस करना होता है, एस तो पहले से ही है, हमको क्या करना है, एंटर दबाना है, एस पे आके एंटर दबाइएगा। जब एंटर दबाएंगे तो देखिए स्टेट पूछ रहा है, स्टेट मतलब किस स्टेट की कंपनी है, तो जीएसटी वहीं का लगाएंगे, दिल्ली का है तो दिल्ली, यूपी का होगा तो यूपी। ओके, रेगुलर कंपोजिशन का अर्थ क्या होता है, <clears throat> अगर कोई कंपनी, अगर कोई कंपनी का सालाना टर्नओवर ढाई करोड़ से अगर ऊपर हो रहा है तो हम उस कंपनी को रेगुलर रख सकते हैं। ओके, अगर ढाई करोड़ से नीचे है तो उस कंपनी को हम कंपोजिशन में रखते हैं। ओके, और ये तो जहाँ भी आप काम करेंगे आपको बताया जाएगा कि ये कंपनी रेगुलर है कि कंपोजिशन है। ओके, बशर्ते ये समझ लीजिए, जानकारी के लिए अच्छा रहेगा। रेगुलर यहाँ पर एंटर करते हैं, जो एस नो रहता है बाय डिफॉल्ट उसको छोड़ दीजिए, इसका यूज आगे होगा, हम आगे आपको बताएंगे, पहले ही बता के आप, आप में कन्फ्यूजन नहीं पैदा करना चाहते। आगे एक्सेस है ना, एसेसेस ऑफ अदर टेरिटरी, इसको नो ही रखते हैं। जीएसटी अप्लीकेबल, हाँ जीएसटी अप्लीकेबल रहेगा एक अप्रैल इक्कीस से, क्योंकि हमारा बुक बिगिनिंग फ्रॉम और फाइनेंशियल ईयर दोनों एक ही था, एक अप्रैल से स्टार्ट था इक्कीस का।
नीचे बोला है जीएसटी नंबर, मतलब पंद्रह अंकों का जो जीएसटी नंबर होगा कंपनी का आपको लिखना पड़ता है। जीएसटी नंबर मतलब जीएसटी आइडेंटिफिकेशन नंबर। तो यहाँ पे जीएसटी नंबर टाइप करना होता है। जीएसटी नंबर पंद्रह अंकों का टाइप कर दीजिएगा यहाँ पे। ओके, यहाँ पे एंटर करते हैं। अब यहाँ पे जो भी आप एंटर करेंगे तो बोलेगा गलत है, तो तो गलत ही है, जीएसटी नंबर गलत ही है। यहाँ पे क्या बोल रहा है कि प्रियो periodicity of GST one monthly या क्वार्टरली। मंथली क्वार्टरली मतलब क्या होता है कि जीएसटी को आप मंथली लगाना चाहते हैं, मंथली पे करना चाहते हैं जीएसटी आर वन को, तो रिटर्न मतलब जीएसटी रिटर्न को फर्स्ट को आप मंथली पे करना चाहते हैं तो मंथली या क्वार्टरली। क्वार्टरली मतलब होता है महीने में तीन बार। आप कैसे देना चाहते हैं, हम क्वार्टरली कर देते हैं या मंथली, चलिए मंथली कर देते हैं, एंटर करते हैं। ई बिल, यहाँ ई वे बिल अप्लीकेबल एस रहेगा, हाँ एस इसको भी करिए। अप्लीकेबल फ्रॉम एक अप्रैल इक्कीस ही रहेगा। थ्री होल्ड, यहाँ पे threshold limit include invoice value, invoice value पे ही हमको लिमिट लगाना है थ्री होल्ड का, मतलब कॉमा जो लगता है नीचे देखिए दिया है threshold limited, three hold threshold limit पचास हज़ार पे कॉमा लगा दे, पचास हज़ार दिया है ना, पचास हज़ार, पचास हज़ार पे बीच में कॉमा लगाया है पचास पे। यस एप्लीकेबल, यहाँ बोला है कि applicable for inter state, applicable for inter state मतलब क्या होता है कि दिल्ली कंपनी है बिहार में सेल करना उसको, या यूपी कंपनी है बिहार में सेल करना है, अपने राज्य से दूसरे राज्य में सेल करना है, तो यहाँ पे एस करेंगे तभी आपको इंटर स्टेट जीएसटी लगा सकते हैं। इसको वाई करके एस करके एंटर कर दीजिएगा। थ्री जोड़ लिमिट पचास हज़ार ही रहेगा आपका। Enable tax liabilities on advance receipt no ही रहेगा, ये भी नो रहेगा आपका। आ, सेट या अल्टर जीएसटी जो रहेगा आप। चलिए अगला है सेट या अल्टर जीएसटी दिया है अगला कि सेट या अल्टर जीएसटी रेट डिटेल। देखिए यहाँ पे हम लोग कोई रेट नहीं लगाते हैं क्योंकि हम लोग जितना गुड्स खरीदेंगे उसमें अलग अलग जीएसटी रेट होता है, जैसे जीरो पाँच बारह अठारह अट्ठाईस वाला, तो यहाँ पे कोई हम जीएसटी का डिटेल नहीं भरने वाले हैं, इसको नो ही रखते हैं। इनेबल जीएसटी क्लासिफिकेशन, कोई भी जीएसटी यहाँ पे क्लासिफिकेशन हम फिर नहीं लगाएंगे। एंटर करते हैं। प्रोवाइड बॉन्ड डिटेल, एलयूटी या बॉन्ड डिटेल, कोई बॉन्ड का डिटेल यहाँ पे नहीं भरा जाता है ना, जब आवश्यकता होगी तो हम लोग भरेंगे, बशर्ते अभी हम लोग को टैली जो एजुकेशनल वर्जन में है अभी हम सीख रहे हैं तो इतना एडवांस में हमको जाने की आवश्यकता नहीं, हम बॉन्ड डिटेल अभी नहीं भरेंगे, इसको नो ही रखते हैं, एंटर करते हैं। ओके, तो यहाँ पे एंटर करके इसको सेव करते हैं, सेव कर लीजिएगा एंटर करके, एक्सेप्ट कर लीजिएगा। अभी यहाँ पे टीडीएस, आपको अगर टीडीएस को एस करना होगा तो एस कर सकते हैं, है ना, टीडीएस को आपको एस करना होगा तो कर लीजिएगा। हमारा यही सुझाव रहेगा कि आप पहले जीएसटी सीखिए, उसके बाद टीडीएस को इनेबल करिएगा। तो टीडीएस को हम नो करके इसको सेव कर लेते हैं, टीडीएस को नो करेंगे उसके बाद इसको सेव कर लेते हैं। सेव करने के लिए सिंपल एंटर की दबाइए, एंटर दबाइए, फिर एक्सेप्ट बोल रहा है, फिर एंटर दबा दीजिए, एक्सेप्ट हो गया।
एक्सेप्ट हो गया। अब देखिए आपके सामने ये company, data exchange, import, export, email, print, help, अब इस सब का कीबोर्ड शॉर्टकट की हमने बता दिया है, है ना। playlist में चेक करेंगे या डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक करिएगा तो आपको सबका लिंक मिल जाएगा। ओके, आप सबका कीबोर्ड शॉर्टकट की देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए क्या दिया है, इसको मेन्यू बार बोलते हैं, कंपनी मेन्यू, है ना, data exchange menu, import export menu, email menu, इसको। और आगे यहाँ पे देखिए ये आपका है गेटवे ऑफ टैली। आगे बोला है क्या है, गेटवे ऑफ टैली। सामने देख सकते हैं gateway of Tally, master, transaction. अगर मास्टर बनाना होगा तो क्रिएट पे क्लिक करते हैं, अल्टर करना होगा तो ए दबाइए कीबोर्ड से। चलिए ठीक है, तो हम लोग कंपनी बना लेंगे। कंपनी बनाने के बाद ये आपका इंटरफेस कुछ दिखाई दे रहेगा और यहाँ पे देखिएगा जो कंपनी बना रहेगा उसको यहाँ सामने दिखाएगा। जैसे एनटीपीसी दिल्ली हम बनाए हैं तो एनटीपीसी दिल्ली आपके सामने दिखा रहा है, इसमें कोई वाउचर की एंट्री नहीं हो, हुआ है तो बोल रहा है कि नो वाउचर एंट्रीज। ठीक है, अब यहाँ पे आगे चलते हैं। अगला हम लोग का टॉपिक क्या था कि अगला था कि आखिर कंपनी को हम अल्टर कैसे करेंगे, है ना। कंपनी हम बना लेंगे, कंपनी बनाने के बाद कंपनी को अल्टर कैसे करेंगे, तो कंपनी को कैसे अल्टर करेंगे वही देखते हैं, कंपनी को अल्टर कैसे करेंगे। ओके, चलिए ठीक है, आगे हम देखते हैं कंपनी को अल्टर करना। तो कंपनी को अल्टर करने के लिए सिंपल काम है कि आप कंपनी मेन्यू पे क्लिक करिए, है ना। उसके बाद अल्टर ऑप्शन का चुनाव करिए। किस पे? कंपनी मेन्यू पे क्लिक करिए। कंपनी मेन्यू पे क्लिक करने के बाद आप अल्टर ऑप्शन का चुनाव करिए। ओके, क्या करना है आपको कि सिंपल अल्टर ऑप्शन का चुनाव करना है। अल्टर यहाँ पे ऑप्शन दे रहा है, अल्टर ऑप्शन का चुनाव आपको करना होगा। चलिए कंपनी मेन्यू पे क्लिक करते हैं, अल्टर पे क्लिक कर लेते हैं, है ना। अब अल्टर पे जो ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने देखिए अल्टर पे यहाँ पे क्लिक करने के बाद अल्टर, तो अल्टर में क्या होगा कि सेम जो हम लोग भरे थे, सेम डिटेल जो हम लोग भरे थे वो डिटेल आपके सामने आ जाएगा, डिटेल आ जाएगा। लेकिन आपके सामने ये क्या लिखेगा, कंपनी अल्टरेशन। वहाँ पे लिख रहा था कंपनी क्रिएशन, लेकिन यहाँ पे लिखेगा कंपनी अल्टरेशन। सेम आपको जहाँ जैसे एनटीपीसी दिल्ली में और कुछ जोड़ना हो तो जोड़ सकते हैं। ओके, एनटीपीसी दिल्ली में जोड़ना चाहते हैं तो इसका एड्रेस में जोड़ना चाहते हैं, एंटर करके आ जाइए। ओके, ये एड्रेस में ही नीचे आप पिन कोड देना चाहते हैं तो पिन कोड भी दे सकते हैं और फिर एंटर कर लीजिए। ऊपर जाना हो तो बैक स्पेस कर सकते हैं और जब पूरा हो जाए तो आप एंटर एंटर करके सेव भी कर सकते हैं, नहीं तो कंट्रोल ए दबाइए, सीधा एक्सेप्ट कर लेगा। Control A, accept the screen, accept हो गया। चलिए तो हम लोग यहाँ पर देखिए कि कंपनी को कैसे बनाएंगे, कंपनी बन जाए तो उसमें कैसे उसको अल्टर करेंगे। अब देखेंगे कंपनी डिलीट कैसे करेंगे, इस कंपनी को डिलीट आखिर कैसे करेंगे। कंपनी तो बना दी है, तो कंपनी को डिलीट करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, आपको चलना है उसी अल्टर अल्टर ऑप्शन में। कंपनी मेन्यू पे क्लिक करिए, अल्टर मेन्यू पे जाते हैं। अल्टर मेन्यू पे जाके इसमें कीबोर्ड से हम अल्ट और डी दबा देते हैं। अल्ट और डी कीबोर्ड शॉर्टकट की होता है अल्ट और डी। तो अल्ट और डी जब दबाएंगे तो पूछेगा डिलीट करना है, तो एस करेंगे तो डिलीट तो कर देगा, नो करेंगे तो डिलीट नहीं करेगा। ओके, हम एस कर देंगे तो डिलीट यहाँ पे हो जाएगा।
चलिए इसको हम डिलीट नहीं करते हैं या डिलीट ही कर देते हैं, देख लीजिए डिलीट। आर you sure पूछ रहा है, ठीक है, एंटर कर देते हैं श्योर। तो ये आपका कंपनी डिलीट हो जाएगा, आपके सामने कोई कंपनी दिखाई नहीं देगा, ठीक है। अब, अब आगे देखिएगा अल्टरिंग एक कंपनी, कंपनी को अल्टर क्यों करते हैं, यहाँ पे देखिएगा कंपनी को अल्टर या बदलने का आशय यह होता है कि कंपनी में दिए गए जानकारी में कुछ बदलाव करना है, है ना, कुछ बदलाव करना है, ओके, बदलाव करना है। कंपनी को अल्टर या बदलने के लिए निम्न चरण का पालन करिए आप, तो आपका नोट्स है ये दिए दिया गया आपको। तो निम्न चरण में क्या होता है कि जब आप यहाँ पे कंपनी मेन्यू पे क्लिक करके अल्टर ऑप्शन का चुनाव करते हैं, ठीक है, अल्टर ऑप्शन का चुनाव करते हैं, हम लोग का स्टेप ये होता है स्टेप वन में। स्टेप वन देखिए क्या होता है कि स्टेप वन में हम क्या करते हैं कि सर्वप्रथम अपने कंपनी मेन्यू के अंतर्गत अल्टर ऑप्शन पर क्लिक करें और कंपनी अल्टरेशन स्क्रीन प्राप्त कर लेते हैं। ओके, कैसे, तो कुछ इस प्रकार। ये कंपनी अल्टरेशन आपका स्क्रीन है, ये भी आपको नोट्स दे दिया गया है। चलिए, है ना, कंपनी और डेटा मेन्यू को बहुत विस्तृत डिटेल अध्ययन किया है। अब इसके आगे वाला जो है एक्सचेंज और गो टू, ओके, जो tally prime के स्क्रीन इंट्रोडक्शन का पार्ट टू है, इसमें एक्सचेंज मेन्यू और गो टू मेन्यू, और गो टू में भी एक आता है स्विच टू, ये तीनों का अध्ययन हम लोग करने वाले हैं। और आगे इंपोर्ट और एक्सपोर्ट भी दिया है। ओके, तो ये सब मेन्यू का हम लोग अध्ययन करने वाले हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने टॉपिक पे, और पहला हम लोग का देखते हैं कि एक्सचेंज मेन्यू, ये एक्सचेंज मेन्यू क्या होता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपने एक्सचेंज मेन्यू पे। अगर ये वीडियो आपने नहीं देखा है तो अवश्य देख लीजिएगा। और बढ़ते हैं अपने एक्सचेंज मेन्यू पे। देखिए एक्सचेंज मेन्यू होता क्या आखिर, एक्सचेंज मेन्यू यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि एक्सचेंज मेन्यू का प्रयोग टैली में तब किया जाता है, ओके, जब किसी कंपनी में दो या दो से अधिक कंपनी का डाटा, ओके, कंपनी का डाटा एक मुख्य कंपनी में लाना होता है, है ना। मान लीजिए कोई कंपनी आपका दिल्ली में है, कोई लखनऊ में है, कोई बिहार पटना में है। अब इतना दूर दूर सब कंपनी है, आपको क्या करना है, ये सब कंपनी का डाटा किसी मुख्य कंपनी के पास ले जाना है, कोई एक हेड ऑफिस के पास ले जाना है। तो इसको हम क्या करते हैं, डेटा को सिंक करना पड़ता है, और इस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं हम लोग, डेटा सिंक्रोनाइजेशन कहा जाता है। ओके, तो अब परचेज वर्जन आएगा तो आपका काम करेगा। इतना समझिए कि एक्सचेंज मेन्यू का काम क्या है, और इसको जनरली हम लोग आगे पढ़ेंगे, लेकिन अभी इसकी आवश्यकता नहीं है। अभी हम लोग जनरली स्टार्ट कर रहे हैं, तो स्टार्टिंग के समय इतना आप लोग अगर एक्सचेंज मेन्यू को समझने लगे तो समझ में तो आएगा नहीं। ओके, तो इतना समझिए एक्सचेंज मेन्यू का काम क्या होता है। तो एक्सचेंज मेन्यू का प्रयोग कहाँ पे होता है कि टैली में तब किया जाता है जब किसी कंपनी में दो या दो से अधिक कंपनी का डाटा एक मुख्य कंपनी में लाना होता है। इस प्रक्रिया को डेटा सिंक्रोनाइजेशन कहा जाता है। ठीक है।
ये तो हुआ एक्सचेंज मेन्यू। और एक्सचेंज मेन्यू कहाँ पे होता है? तो एक्सचेंज मेन्यू आपको हम आगे चलते हैं और एक्सचेंज मेन्यू आपको हम tally prime में ओपन करते हैं। चलिए, एक्सचेंज मेन्यू आपका यहाँ पे दिया है। एक्सचेंज मेन्यू सामने आप देख सकते हैं, एक्सचेंज मेन्यू आपका यहाँ पे दिया है, डेटा सिंक्रोनाइजेशन, ओके। और डेटा सिंक्रोनाइजेशन का सबसे लास्ट में दिया है कॉन्फ़िगर, यहीं से कॉन्फ़िगर किया जाता है, ओके। तो चलिए इसको हम लोग आगे पढ़ेंगे। इतना समझ गए ना कि डेटा यहाँ पे एक्सचेंज मेन्यू का काम क्या है, ओके। आते हैं सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो गो टू दिया है tally prime में, इसका यूज़ हम लोग देखने वाले हैं। सबसे पहले देखते हैं गो टू आखिर क्या होता है, ओके। तो ओपन करते हैं अपना नोट्स और देखते हैं गो टू मेन्यू क्या है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए गो टू मेन्यू क्या होता है कि go to menu tally prime में नया मेन्यू जोड़ा गया था, मतलब इसके पीछे वाला जो वर्जन था ना उसमें गो टू मेन्यू नहीं था, ठीक है। इसका प्रयोग tally prime में के कार्य करते हुए, tally prime में क्या होता है कि एक कार्य हम लोग कर रहे हैं, करते हुए किसी अन्य को करने के लिए तथा किसी रिपोर्ट को देखने के लिए किया जाता है, ओके। इसकी सहायता से निम्न कार्य कर सकते हैं। समझिए कहने का मतलब क्या है कि गो टू मेन्यू का प्रयोग क्या है कि जब आप लोग अगर वाउचर एंट्री कर रहे हैं और बीच में आपको बोला जाए कि बैलेंस शीट को प्रिंट करके दे दीजिए, या कोई ऐसा आदमी या कोई ऐसा ऐसा कस्टमर है उसका रसीद जो है ना इनवॉइस आप प्रिंट करके दे दीजिए, तो आपको प्रिंट करके देना पड़ेगा। लेकिन प्रिंट करने से पहले क्या होगा कि प्रिंट करने से पहले इससे पिछले वर्जन, जो tally prime से पिछले वाला वर्जन था, प्रिंट करने से पहले उस रिपोर्ट को जो या हम कोई भी कार्य कर रहे हैं उसको सेव करना पड़ता था। लेकिन गो टू मेन्यू ऐसा दिया गया है जिसका कीबोर्ड शॉर्टकट की यहाँ पे अल्ट जी देख सकते हैं आप लोग। गो टू मेन्यू से हम उस रिपोर्ट को प्रिंट भी कर सकते हैं, न उस बाउचर को सेव किए न कैंसिल किए, है ना। तो ये तो समझ में आ गया आपको। अब यहाँ पे देखिएगा क्या है कि यहाँ पे पहला दे रहा है कि go to menu, go to menu से बाउचर और मास्टर को क्रिएट और अल्टर कर सकते हैं। हम गो टू मेन्यू से भी क्या कर सकते हैं, गो टू मेन्यू से ही बाउचर और मास्टर को हम क्रिएट कर सकते हैं, ओके। अगर आप अल्ट से दबाते हैं तो भी क्रिएट होगा, लेकिन गो टू मेन्यू से आप मास्टर और, और किसको बाउचर को क्रिएट कर सकते हैं और अल्टर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला देखिएगा गो टू के लिए शॉर्टकट की अल्ट जी का प्रयोग किया जाता है, ये तो याद है आपको। अगला है कि एक्सपेंड ऑल, मतलब सबको दिखाने के लिए collapse all, expand all category से वाइज रिपोर्ट डिस्प्ले कर सकते हैं, ओके। तो चलिए इसका यूज आगे हम लोग देखते हैं अगला यूज़। और अगला दिया है कि tally prime में गो टू ऑप्शन से किसी भी रिपोर्ट को आसानी से जनरेट कर सकते हैं, ओके। तो चलिए बढ़ते हैं अपने गो टू कमांड पे, यानी गो टू मेन्यू पे, और देख लेते हैं कि इसका यूज़ प्रैक्टिकली क्या है। तो बढ़ते हैं अपने गो टू मेन्यू पे, ओके। तो ओपन करते हैं टैली को और देखते हैं अपने गो टू मेन्यू को। तो चलिए गो टू मेन्यू का यूज़ हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, देखिए हम कोई बाउचर में एंट्री कर दे रहे हैं, कोई बाउचर में जा रहे हैं, कोई बाउचर में एंटर है। यहाँ पे अगर मान लीजिए हम बाउचर की एंट्री कर रहे हैं, चलिए बाउचर की एंट्री हमने कर दिया, इंडियन ऑयल यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। चलिए इसको control A save, accept the screen, purchase, okay.
यहाँ पे परचेज, चलिए परचेज हम एग्जाम्प्ट ले लेते हैं, एंटर करते हैं। यहाँ पे कोई भी ले लेते हैं, जैसे मान लीजिए डीजल या कोई भी ले लेते हैं। अब एंटर एंटर करते हैं और यहाँ पे चलिए इसको भी एंटर करते हैं हम, और यहाँ पे हम एंटर कर दिए, इतना हमने एंटर कर दिया। अब बीच में बोला जाए हमको कि बैलेंस शीट आप दिखाइए, बैलेंस शीट को दिखाइए, तो अगर इसको आप एस्केप करेंगे तो डिलीट हो जाएगा, इंटर करके सेव करेंगे तो इतना ही कार्य आपको सेव करना पड़ेगा। आप क्या करिए, कीबोर्ड से अल्ट जी नहीं तो गो टू पे क्लिक कर लीजिए, कीबोर्ड से अल्ट जी नहीं तो गो टू पे क्लिक करिए। कहाँ पे जाना आपको, तो ये बैलेंस शीट आपका दिखा रहा है, है ना। आप सामने देख रहे हैं क्या लिखा है, गो टू, ओके, सामने देख सकते हैं लिखा है गो टू, और गो टू में दिया है ये देखिए कॉमन रिपोर्ट, ये कॉमन रिपोर्ट आपके सामने दिखाई दे रहा है। तो यहाँ से आपको कहाँ पे जाना है, balance sheet, profit and loss किसको देखना है गो टू के द्वारा, है ना। मतलब आप कहीं से भी कहीं जा सकते हैं, है ना, बिना पहले कार्य को डिलीट किए। इतना समझिएगा, गो टू से हम क्या कर सकते हैं कि कहीं से भी कहीं जा सकते हैं बिना पिछले कार्य को डिलीट किए। तो चलिए बैलेंस शीट पे क्लिक करते हैं। चलिए बैलेंस शीट तो हमारा ओपन हो गया। अब बैलेंस शीट को ओपन कर लिया। अब कोई दूसरा अगर आपको रिपोर्ट ओपन करना होगा तो दूसरा रिपोर्ट ओपन कर सकते हैं। जैसे फिर गो टू पे हम क्लिक करते हैं और प्रॉफिट एंड लॉस पे क्लिक करते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस को ओपन कर लेते हैं, ये भी ओपन कर लिया हम। यहाँ से अगर मान लीजिए अगर कोई भी हम लेजर वाउचर ओपन करना चाहते हैं, लेजर वाउचर ओपन कर सकते हैं। अगर किसी के नाम से, जैसे मोहन यादव नाम लिखा है, इनका ओपन कर सकते हैं और एंटर दबा सकते हैं और देख सकते हैं। ओके, अब क्या होता है कि अब हमको पिछले कार्य पे वापस भी जाना है क्योंकि उसको हमने सेव नहीं किया था। तो आप सिंपली स्केप की दबाएंगे तो भी चले जाएंगे, नहीं तो यहाँ पे गो टू पे जब क्लिक करेंगे तो ऊपर एक ऑप्शन देखिएगा क्या दे रहा है। यहाँ पे ऑप्शन एक दे रहा है कि शो ओपेंड रिपोर्ट, ध्यान से देखिएगा यहाँ पे दे रहा है शो ओपेंड रिपोर्ट, यहाँ पे दे रहा है आपका। तो जस्ट इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जितना आपने रिपोर्ट ओपन किया था, देखिए यहाँ पे अकाउंटिंग वाउचर क्रिएशन, अभी आप एडिट कर रहे थे इसी को, इसलिए एडिट लिखा है। बैलेंस शीट ओपन किए हैं आप, प्रॉफिट एंड लॉस को ओपन किए हैं, लेजर वाउचर ओपन किए हैं, यहाँ पे किसको किस में जाना है तो गो टू की सहायता से आप जा सकते हैं। तो अकाउंटिंग वाउचर पे हम क्लिक करते हैं और अकाउंटिंग वाउचर पे चले जाते हैं। ये देखिए जो हम लोग अकाउंटिंग वाउचर में एंट्री कर रहे थे उसी पे तो हम लोग आ गए। तो ये हुआ गो टू का यूज। आशा करते हैं आपको क्लियर समझ में आया होगा। अब देखते हैं स्विच टू का यूज क्या होता है। तो उससे पहले अपने नोट्स को देखते हैं कि नोट्स में स्विच टू हमने क्या लिखा है, और नोट्स से जो हम लिखे हैं और तो आप लोग उसमें कॉपी में लिखते रहिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर भी करिएगा। ओके, तो चलते हैं अपने नोट्स पे और देखते हैं कि इसका यूज, स्विच टू का यूज क्या होता है, क्योंकि गो टू तो दिखाई दे रहा है आपको, गो टू आपके सामने दिखाई दे रहा है, स्विच टू कहाँ होता है। तो स्विच टू हम लोग ओपन करते हैं और स्विच टू को देख लेते हैं। ओके, चलिए स्विच टू को यहाँ पे देखिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये यही था हमारा क्या, गो टू, यही था हमारा गो टू। यहाँ पे आप देख सकते हैं गो टू। ओके, यहाँ पे बैलेंस शीट है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, ये सब जो दिखा रहा था आपको किस पे जाना था आपको, आप जा सकते हैं। ओके, चलिए तो बढ़ते अपने अगला स्विच टू पे और स्विच टू देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए जो गो टू काम कर रहा था वही स्विच टू काम करता है, लेकिन अंतर क्या है देखिएगा। इसका कीबोर्ड शॉर्टकट की आप देख सकते हैं क्या दिया है, C T R L G, C T R L G, control G switch to menu का। अब आगे देखते हैं कि स्विच टू मेन्यू क्या होता है, स्विच टू मेन्यू का यूज क्या है। तो स्विच टू जो मेन्यू tally prime में नया मेन्यू जोड़ा गया, ये भी नया जोड़ा गया है, जैसे गो टू जोड़ा गया था। इसका प्रयोग tally prime में एक कार्य करते हुए, एक कार्य करते हुए किसी अन्य कार्य को करने, करने के लिए, किसी रिपोर्ट में जाने के लिए किया जाता है। ठीक है, इतना तो समझ में आ रहा है। चलिए ठीक है, इसको हम लोग विस्तृत पढ़ते हैं और देखते हैं कि इसका यूज क्या है। कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पे बोला है कि switch to menu Tally Prime में नया मेन्यू जोड़ा गया, तो ठीक है। इसका प्रयोग tally prime में कार्य करते हुए किसी अन्य कार्य को करने के लिए तथा किसी रिपोर्ट में जाने के लिए किया जाता है। ये तो गो टू से भी करते थे, लेकिन स्विच टू मेन्यू क्यों दिया है, स्विच टू कमांड क्यों दिया है, तो ये देखिए ध्यान से कि स्विच टू जो मेन्यू है, यहाँ पे मेन्यू कहने का मतलब क्या है कि ये बहुत सारे कमांड कमांड लिया रहता है, balance sheet, profit and loss सबको तो संयोजित करता है ना, इसी के द्वारा हम लोग सभी कमांड को एक्सेस करते हैं। तो जिसके द्वारा सभी कमांड जुड़े होते हैं उसको मेन्यू बोलते हैं, तो इसीलिए स्विच टू मेन्यू लिखा गया है यहाँ पे। क्लियर है। अब देखिए आगे बोल रहा है, लेकिन स्विच टू जो मेन्यू होता है, लेकिन स्विच टू मेन्यू का प्रयोग करने से हम अपने पिछले कार्य पर वापस नहीं जा सकते। जो पिछला कार्य हमने किया था, जैसे मान लीजिए हमने बैलेंस शीट ओपन किया था किसमें, गो टू में जाके, तो हम लोग बाउचर एंट्री कर रहे थे, बैलेंस शीट में चले गए थे और फिर से स्केप किए तो हमने हमारा जो बाउचर एंट्री था डिलीट नहीं हुआ था। लेकिन अगर स्विच टू मेन्यू करें तो हम क्या होता है कि एक स्क्रीन से दूसरे, एक काम से, इसका मतलब क्या होता है कि एक काम हमने पूरा कर दिया, दूसरे काम पे जा रहे हैं। ओके, तो ये हम क्या कर सकते हैं कि ये काम तो हमने छोड़ दिया, उस कार्य को जो पिछला हम कार्य कर रहे थे, मान लीजिए हम बाउचर एंट्री कर रहे थे, परचेज की एंट्री कर रहे थे या सेल्स की एंट्री कर रहे थे, तो उस कार्य को हम वापस प्राप्त नहीं कर सकते, है ना। इसकी सहायता से निम्न कार्य कर सकते हैं। अब कार्य में देखिएगा, कार्य में पहला क्या है कि स्विच टू मेन्यू से बाउचर और मास्टर को क्रिएट और अल्टर कर सकते हैं। ओके, इसके द्वारा भी बाउचर को अल्टर क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन अपने पिछले कार्य को वापस प्राप्त नहीं कर सकते हम, ये ध्यान दीजिएगा। स्विच टू मेन्यू के लिए शॉर्टकट कंट्रोल जी का प्रयोग किया जाता है। चलिए ठीक है, इतना समझ में आ गया। ओके, बढ़ते हैं अपने और इसका देखते हैं कि स्विच टू का यूज़ प्रैक्टिकली हम लोग को देखते हैं कि स्विच टू का यूज़ क्या होता है। ओके, तो ओपन करते हैं स्विच टू को। चलिए tally prime को ओपन कर रहे हैं, यहाँ पे तो गो टू लिखा है, स्विच टू कैसे ओपन होगा? तो स्विच टू ओपन करने के लिए क्या होता है कि कंट्रोल के साथ जी दबा दीजिए, कंट्रोल के साथ देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, अभी तो गो टू लिखा है यहाँ पे, यहाँ पे ध्यान से देखते रहिएगा क्या लिखा है कि यहाँ पे तो गो टू लिखा है, अगर कंट्रोल दबाते हैं देखिए स्विच टू छोड़ दिए, गो टू,
स्विच टू, तो कंट्रोल जी दबाते हैं स्विच टू के लिए। यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, स्विच टू यहाँ पे लिखा है स्विच टू, तो मतलब ये स्विच टू का ओपन हुआ है। जस्ट अगर मान लीजिए हम बैलेंस शीट में जाना चाहते हैं या यहाँ पे क्रिएट मास्टर कर दे रहे हैं, चलिए अब की बार हम क्रिएट मास्टर कर रहे हैं आपका, तो क्रिएट मास्टर जो ही हम एंटर करेंगे तो ये क्रिएट मास्टर में हमने क्या किया, पहला कार्य हमारा छोड़ दिया, पहला कार्य हम पुनः वापस नहीं ला सकते। जैसे अगर हम यहाँ पे फिर से कंट्रोल जी करें स्विच टू में, तो यहाँ पे देखिए कोई हम कार्य वापस नहीं ला सकते। बैलेंस शीट पे क्लिक करें तो बैलेंस शीट ओपन हो जाएगा, फिर स्केप करते हैं तो हमारा पिछला कार्य वापस नहीं आएगा। ठीक है, तो ये हुआ गो टू और स्विच टू में अंतर। क्लियर है? चलिए ये तो हुआ गो टू और स्विच टू का अंतर। ओके, अगला एक्सपोर्ट और इंपोर्ट है।
अगला क्या होगा, डाटा मेन्यू। ठीक है, तो डाटा मेन्यू पर क्लिक करते हैं और डाटा मेन्यू से क्लिक करने से पहले देखते हैं कि डाटा मेन्यू होता क्या है। ठीक है,
चलिए अगला डेटा मेन्यू आपके सामने है। डेटा मेन्यू आपको चित्र में दिखाई दे रहा है कि बैकअप यहाँ पे है, backup restore split data path, इतने ऑप्शन दिए गए होते हैं। सभी ऑप्शन के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। पहले देख लेते हैं कि tally prime डाटा मेन्यू होता क्या है। तो tally prime का यह वह मेन्यू होता है जो टैली सॉफ्टवेयर में बनाए गए कंपनी को किसी अन्य डिस्क पर भविष्य के लिए स्टोर करके अर्थात बैकअप लेकर रख सकते हैं। ठीक है, और अगला क्या होता है, तथा बैकअप लिए डेटा को पुनः tally prime में रिस्टोर कर सकते हैं, तो डेटा मेन्यू की सहायता से। ठीक है ना, बैकअप लेने की आवश्यकता क्यों पड़ती है, तो ओपन करते हैं टैली tally prime को, और देखिए डाटा में डाटा में बैकअप लेने और रिस्टोर करने की आवश्यकता क्यों पड़ती है। मान लीजिए कि अगर आप बैकअप लेकर रखे हैं, पहला कारण ये होता है कि बैकअप लेकर आप अपने पेन ड्राइव में भी रख सकते हैं और कहीं भी टैली को एक्सेस कर सकते हैं। ओके, दूसरा कारण होता है कि आप टैली में बैकअप लेकर रखिए ताकि अगर गलती से आपका कंपनी डिलीट भी हो जाए या आपकी कोई कंपनी डिलीट कर देता है तो आपके पास बैकअप रहेगा, है ना। तो बैकअप लेने से पहले आपको कहाँ जाना पड़ेगा, तो पहले डेटा पाथ चूज करते हैं। डेटा पाथ क्यों चूज करेंगे, क्योंकि डेटा पाथ में बताएंगे कि कहाँ बैकअप लेना चाहते हैं, डेटा पाथ बताना पड़ता है। तो डेटा पाथ पे क्लिक कर लीजिएगा और ये पहला जो दिखा रहा है कंपनी डेटा पाथ, ये कंपनी का लोकेशन दिखाता है जहाँ पे ये कंपनी स्टोर रहती है। हमको कंपनी बैकअप पाथ से मतलब है, कंपनी बैकअप पाथ तो दिया है सी यूज़र है ना, ये डेस्कटॉप। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, एंटर करते हैं और जस्ट आप एंटर दबाएंगे तो select from drive specific path दो ऑप्शन देगा, नहीं तो आपको इस आपके सामने ये फोल्डर भी दिखाई देगा। ओके, हम क्या करते हैं, देखिए स्पेसिफिक पाथ ये होता है कि अगर आपको स्पेसिफिक पाथ पता हो कि सी ड्राइव में हमको कहाँ पे रखना है, सी ड्राइव में कोई हम फोल्डर बनाए हैं तो सीधा स्पेसिफिक पाथ पे क्लिक करिए, सी ड्राइव टाइप करके उस फोल्डर का नाम लिख दीजिए, सीधा लिख देना पड़ता है। नहीं तो दिस पीसी में जाके उस पाथ को कॉपी करके यहाँ पेस्ट भी कर सकते हैं आप। हमको करना है select from drive. Select from drive को यहाँ पे जस्ट क्लिक करेंगे तो ये बोलेगा कि कहाँ से आपको चूज करना है, तो हम डेस्कटॉप को क्लिक कर देते हैं और एंटर दबा देते हैं, अपने आप ये, ये पाथ सेलेक्ट कर लेगा।
ओके, ये पाथ इसने सेलेक्ट कर लिया सी से सी ड्राइव में डेस्कटॉप पर। ओके, जस्ट एंटर दबाते हैं इसको। आप तो एक्सेप्ट करने के लिए कंट्रोल ए एक्सेप्ट कर लेगा, फिर डाटा मेन्यू पर क्लिक करिए। अब लेना है बैकअप, तो बैकअप लेने के लिए जस्ट बैकअप पे क्लिक करिए और बैकअप पे आ जाएंगे आप तो पूछेगा किस कंपनी का बैकअप लेना है। ओके, किस कंपनी का बैकअप लेना है, और यहाँ पे वही दिखा रहा है फिर स्पेसिफिक पाथ और select from drive. Select from drive क्या होता है, आपको यहाँ पे सेलेक्ट फ्रॉम ड्राइव पे क्लिक करेंगे तो पूछेगा कहाँ से आपको बैकअप लेना है, कहाँ पे आपकी कंपनी है। तो डेस्कटॉप पे था ना, डेस्कटॉप पे क्लिक कर देंगे तो भी आपकी कंपनी वो दिखा देगा। ओके, तो डेस्कटॉप पे हम लोग का कंपनी था, तो डेस्कटॉप की कंपनी को हम क्या करेंगे, बैकअप ले सकते हैं। ठीक है, तो चलिए किसी कंपनी का आप बैकअप ले लीजिए, यहाँ पे जो कंपनी है आपका बैकअप ले सकते हैं। तो चलिए हम इसी कंपनी, पहले ही कंपनी जो दिया है इस कंपनी का बैकअप ले लेते हैं। या डेमो कंपनी, ये ग्रामर जो लिखा है इस पर क्लिक करते हैं और एंटर दबा देते हैं। सिर्फ सिंपल वही करना है। अब आपको अगली का कोई कंपनी है नहीं तो आप क्या कर देंगे, एंड ऑफ लिस्ट पे एंटर दबा दीजिए, एक्सेप्ट कर दीजिए, एक्सेप्ट हो जाएगा, कंपनी में आपका बैकअप हो गया। अब रिस्टोर करना होगा तो रिस्टोर पे जो ही क्लिक करेंगे तो रिस्टोर अपने आप वो ले लेगा डेमो कंपनी, है ना। एक बार बैकअप ले, ले लिए हम तो रिस्टोर कर सकते हैं। डेमो कंपनी आपके सामने दिखाई देगा, एंटर कर देंगे। अब लिस्ट समाप्त हो जाए तो एंड ऑफ लिस्ट पे एंटर कर दीजिए, समाप्त, एंटर करिए, फिर एस कर लीजिए। ओके, अगला है डेटा। अगला है डेटा पे हम स्प्लिट दिया है। तो स्प्लिट में क्या होता है, कंपनी के डेटा को दो भागों में बांटने के लिए, है ना। वेरीफाइड डेटा दे रहा है, स्प्लिट डेटा दे रहा है। तो अगर आपको कंपनी के डेटा को दो भागों में बांटना होगा तो स्प्लिट डेटा कर सकते हैं। वेरीफाइड डेटा, अगर स्प्लिट से पहले वेरीफाइड डेटा करना होगा तो पहले वेरीफाई कर सकते हैं कंपनी का। ओके, चलिए, तो ये तो हम लोग का डेटा मेन्यू तक। और इस टैली का जो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट मेन्यू होता है, जिसका यूज़ क्या होता है कि अगर आपने कोई भी एंट्री कर दिया, कोई भी वाउचर बना लिया, कोई भी रिपोर्ट बना लिया, उसको पीडीएफ में निकालना है कि उसको जेपीजी फॉर्मेट यानी फ़ोटो में निकालना है, किसी के पास भेजना हो तो, या उस डाटा को एक्सपोर्ट करके किसी कंपनी में लाना हो, है ना। चलिए इसी को हम लोग पढ़ते हैं। और दो मेन्यू होगा हम लोग का, कौन सा, तो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का। चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कि एक्सपोर्ट होता क्या है। ओके, आगे देखते हैं हम लोग एक्सपोर्ट मेन्यू। सामने देख सकते हैं एक्सपोर्ट मेन्यू। एक्सपोर्ट मेन्यू होता क्या है, यहाँ पे देखिएगा एक्सपोर्ट मेन्यू का प्रयोग टैली में तब किया जाता है जब किसी कंपनी का डाटा को किसी अन्य कंपनी में भेजने के लिए, अर्थात किसी कंपनी का रिपोर्ट, मास्टर एंड ट्रांजैक्शन को किसी अन्य डिस्क पर स्टोर करना हो। ठीक है, यहाँ पे सीधा सीधा समझिएगा क्या होता है। एक्सपोर्ट मेन्यू का प्रयोग तब किया जाता है, है ना, जब किसी कंपनी का डाटा यदि किसी दूसरी कंपनी में भेजना हो, यदि आपने कोई मास्टर, ग्रुप, कोई वाउचर क्रिएट कर लिया है।
और उसको किसी अन्य कंपनी में भेजना है, ओके, तब कैसे भेजेंगे? अगर बैकअप लेते हैं तो पूरा कंपनी ही बैकअप जाती है, रिस्टोर करते हैं तो पूरा उस कंपनी जो नाम से, जिस का नाम से कंपनी होती है, रिस्टोर हो जाती है। लेकिन इसमें सिर्फ कंपनी का डाटा ले जाना है, कंपनी का नेम और डिटेल नहीं ले जाना है, तो हमको एक्सपोर्ट करना पड़ता है। अगर कोई वाउचर आप एंट्री कर लिए हैं, कोई रसीद बना दिए हैं सेल्स का, परचेज का, उसको पीडीएफ में निकालना हो तो भी आपको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अगर उसको फ़ोटो जेपीजी में निकालना हो तब भी आप उसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। ओके, तब इसका एक्सपोर्ट मेन्यू का प्रयोग किया जाता है। और यहाँ पे देख सकते हैं एक्सपोर्ट मेन्यू का चित्र यहाँ पे है। इसमें क्या क्या होता है कि दिया है, पहला क्या है रिपोर्ट में करंट, अदर, कंपनी डाटा में आइए तो कंपनी डाटा सेक्शन में मास्टर और ट्रांजैक्शन दो है, नीचे दिया है कॉन्फ़िगरेशन। ओके, ये सभी ऑप्शन को हम लोग बारी बारी से पढ़ेंगे। तो चलिए चलते हैं हमने tally prime स्क्रीन पर और देखते हैं कि सबका यूज क्या है और कैसे इसका यूज हम लोग करते हैं। ओके, तो बढ़ते हैं हम लोग tally prime के स्क्रीन पर और देख लेते हैं सबका यूज़। ओके, आपके सामने टैली का होम स्क्रीन प्रदर्शित है। अब हम लोग देखिए ऊपर दिया एक्सपोर्ट मेन्यू, देख सकते हैं आप ऊपर दिया है क्या एक्सपोर्ट मेन्यू, दूसरा क्या दिया है इंपोर्ट मेन्यू, और इससे पहले जो ये वाला go to, exchange, data, company, ये सब तो हम लोग पढ़ चुके हैं। और गो टू में ये को होता है स्विच टू, इसको भी हम लोग पढ़ चुके हैं। तो चलिए, और हम लोग को क्या देखना है अभी, तो हम लोग को पढ़ना है क्या एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट को, ठीक है। तो ठीक है, तो हम लोग एक्सपोर्ट पे क्लिक करते हैं। ओके, एक्सपोर्ट से पे क्लिक करने से पहले हम किसी रिपोर्ट को या डो डे बुक को ही ओपन कर लेते हैं। डे बुक को ओपन कर लेते हैं। हमने आपको दिखाने के लिए दो एंट्री किया है। इसमें देखिए मोहन ग्वाल और इंडियन ऑयल का ये सेल और परचेज का एंट्री है। हमको क्या करना है कि ये मान लीजिए हमने सेल किया और सेल किया है, मोहन यादव क्या कर रहा है कि कह रहा है कि हमको रसीद दे दीजिए, इसका जो आपने पेट्रोल और लुब्रिकेंट आपने सेल किया हमको, इसका इनवॉइस दे दीजिए, रसीद दे दीजिए, वो भी पीडीएफ फॉर्म में, पीडीएफ फॉर्मेट में। तो हमको क्या करना पड़ेगा, एक्सपोर्ट पे जाना पड़ेगा। एक्सपोर्ट पीडीएफ फॉर्मेट में बनाने के लिए एक्सपोर्ट पे जाना पड़ेगा। एक्सपोर्ट पे क्लिक कर सकते हैं या इसका कीबोर्ड शॉर्टकट की अल्ट ई होता है, ये सामने दिखा रहा है ई, अल्ट ई होता है। आप देखिए करंट और अदर में अंतर क्या है कि जिस स्क्रीन पर आप वर्तमान में हैं उसको करंट बोलते हैं और जिस स्क्रीन पे जाना चाहते हैं तो उसको अदर बोलते हैं। लेकिन आप लोग यहाँ पे यही करिएगा कि जिसको ओपन करना, मतलब जिसको पीडीएफ या एक्सपोर्ट करना होगा जिस स्क्रीन को ओपन ही कर लीजिएगा, नहीं तो अदर पे जाके आप अदर पे क्लिक करके यहाँ पे शो मोर, शो मोर में क्लिक करके शो इनएक्टिव, जो इनएक्टिव है उसको देख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे एक्सपेंड ऑल करते हैं सबको देखने के लिए।
तो यहाँ पे सबको देख सकते हैं, है ना। अब यहाँ पे तो हमको इसी को एक्सपोर्ट करना है जो सेल्स का रसीद है, तो हम क्या करेंगे, एक्सपोर्ट पे क्लिक करते हैं और करेंट जिसका कीबोर्ड शॉर्टकट की कंट्रोल ई होता है, आप कंट्रोल ई भी दबा सकते हैं। एंटर करते हैं, एंटर जो ही करेंगे तो देखिए सेंड के लिए दे रहा है, कॉन्फ़िगर के लिए दे रहा है। और सामने आप यहाँ पे देखिएगा फाइल फॉर्मेट और यहाँ पे डिटेल कुछ दे रहा है। फाइल फॉर्मेट एक्सएमएल है, तो एक्सएमएल में टैली का जो एक्सटेंशन नेम होता है एक्सएमएल होता है, है ना। जाएगा कहाँ पे, एक्सपोर्ट यहाँ पे देख सकते हैं कहाँ पे जाएगा, तो एक्सपोर्ट टू लोकल, यहाँ पे लोकल ड्राइव, ओके। या कहाँ पे जाएगा फिर, तो फोल्डर पाथ है इसका सी यूजर, जो आगे दिखा रहा है डेस्कटॉप पे जाएगा। फाइल नेम क्या होगा, तो file name accounting voucher dot X M L होगा। अगर इसमें कुछ बदलाव करना है तो बदलाव तो करना ही, हमको पीडीएफ में निकालना है, तो पीडीएफ में निकालना है तो इसमें बदलाव करना पड़ेगा। तो हमको क्या करना पड़ेगा, कॉन्फ़िगर पे क्लिक करना पड़ेगा। जो कॉन्फ़िगर यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको, है ना, कॉन्फ़िगर जो दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे, कॉन्फ़िगर पे ही क्लिक करना पड़ेगा। चलिए तो कॉन्फ़िगर पे हम लोग क्लिक करते हैं और इसका बदलाव कर लेते हैं। ओके, कॉन्फ़िगर पे क्लिक करिएगा आप लोग। चलिए ओके, तो कॉन्फ़िगर पे हम लोग क्लिक करते हैं। कॉन्फ़िगर पे जो ही क्लिक करेंगे आप लोग तो यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन देगा आपको, बहुत सारा ऑप्शन देगा। आपको क्या करना है कि सिंपली नीचे आ जाना है। ओके, सबका बारी बारी से यूज करके देख सकते हैं। अगर बारी बारी से सबका यूज बताए तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। इससे दिया है कि यूज सिंपल इनवॉइस फॉर्मेट, तो इसको सिंपल इनवॉइस में रखना चाहते हैं तो ऐसा कर सकते हैं। एक एक का यूज देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। शो डिस्काउंट, मतलब कुछ डिस्काउंट दिया गया है तो उसको शो करे तो एस कर सकते हैं कि डिस्काउंट भी शो करे। शो गोडाउन नेम, अगर गोडाउन आपका है, मान लीजिए गोडाउन मतलब जहाँ पे ये पेट्रोल लुब्रिकेंट रखे हैं उसका नाम दिखाना चाहते हैं तो एस कर दीजिए। बैच डिटेल एस तो पहले से ही है। ओके, स्टेशनरी डिटेल में आपका show rate, duty of duties of duties of stock item S सबको रेट दिखाएगा। यहाँ पे एच एस एन कोड ये भी दिखा है, जी एस टी एनालिसिस ये भी दिखा है। ओके, अब कहाँ पे आना है, देखिए हीडर इन्फॉर्मेशन दिया है, टाइटल, सब टाइटल, ओके, पार्टी का डिटेल दिया है आपका कि show contact detail, contact detail अगर आप डाले होंगे तो दिखाए, तो नो है तो आप यहाँ पे क्या करना होता है आपको सिंपल एंटर दबाना होता है, यहाँ पे एस हो जाएगा, है ना, देख रहे हैं एस हो जाएगा। फिर आगे नो है, show name address party master, तो आप इसको एंटर दबाएंगे तो एस हो जाएगा, और दोबारा एंटर दबाएंगे तो नो हो जाएगा। तो ठीक है, फिर और जो चार एरो के दिया रहता है नीचे आने के लिए डाउन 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 एरो की कर सकते हैं आप। ओके, अब यहाँ पे आना है एक्सपोर्ट सेटिंग में। एक्सपोर्ट सेटिंग में पीडीएफ हमको बनाना है या फोटो बनाना है तो हमको आना है कहाँ पे, सबसे नीचे एक्सपोर्ट सेटिंग। एक्सपोर्ट सेटिंग में जब आएंगे तो देखिए फाइल फॉर्मेट यहाँ पे दिया है। फाइल फॉर्मेट क्या है, एक्सएमएल है, तो हमको एक्सएमएल तो लेना नहीं है। यहाँ पे क्या लेना है हमको, तो हमको लेना है पीडीएफ फॉर्मेट। तो पीडीएफ फॉर्मेट हमको यहाँ पे चूज करना पड़ेगा। चलिए तो यहाँ पे क्या करते हैं कि जस्ट इसी को ओपन करते हैं, किसको, तो फाइल फॉर्मेट को। फाइल फॉर्मेट को हम लोग ओपन कर लेंगे तो एक्सएमएल पे यहाँ पे जस्ट आएंगे तो जस्ट यहाँ पे एंटर दबाएंगे तो आपको पूछेगा पीडीएफ में बदलना है। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग बहुत सारा यहाँ पे दे रहा है किस फॉर्मेट में आपको बदलना है।
एक्सएमएल में तो ये टैली का एक्सटेंशन नेम होता है, टैली ही समझेगा। PDF read only, JPG image में एचटीएमएल में बदलना है, वेब पब्लिशिंग में करना है, एक्सेल में बदलना है, एक्सेल सीट वर्कशीट में तो बदल सकते हैं। हमको पीडीएफ बदलना, आप लोग बारी बारी से सबका यूज़ देख लीजिएगा, कैसे आना है हम बता दिए। यहीं पे आके सबका यूज़ आप लोग देख लीजिएगा बारी बारी से। हम पीडीएफ पे क्लिक करते हैं और जस्ट एंटर कर देते हैं। ओके, सेव करने के लिए आपको पता है कंट्रोल ए दबाते हैं। सेव करने के लिए क्या, एक्सेप्ट द स्क्रीन, तो क्या करेंगे, कंट्रोल ए दबा सकते हैं। दूसरा होता है एक्सपोर्ट टू लोकल ड्राइव पे जाएगा, ठीक है। फोल्डर पाथ, अब इसको बदल भी सकते हैं, कहाँ पे जाएगा फोल्डर पाथ, तो ये हमारा डेस्कटॉप पे जाएगा। File name accounting voucher dot P D F रहेगा। अगर इसमें आपको नाम भी चेंज करना हो तो अकाउंटिंग वाउचर की जगह अपना नाम भी लिख सकते हैं। ओके, हम चेंज नहीं करेंगे, कंट्रोल ए करते हैं एक्सेप्ट करने के लिए। अब क्या कर देते हैं, सेंड कर देते हैं। सेंड कर दे रहे हैं तो ये आपका पीडीएफ कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, चलिए ये आपका पीडीएफ तो कन्वर्ट हो गया। अब हम क्या करते हैं, पीडीएफ को ओपन कैसे करेंगे, तो पीडीएफ को ओपन करने के लिए जस्ट आपको जाना पड़ेगा वही आपको डेस्कटॉप पे अकाउंटिंग वाउचर के नाम से यहाँ पे देख सकते हैं, अकाउंटिंग वाउचर के नाम से ये आ गया यहाँ पे पीडीएफ बन के। तो इस पीडीएफ को जस्ट ओपन करेंगे तो ओपन हो जाएगा। ठीक है, पीडीएफ को ओपन आप कर सकते हैं। तो पीडीएफ को ओपन तो कर लेंगे ना, जैसे हम इसी पे दो बार क्लिक कर देते हैं ओपन करने के लिए, तो ये पीडीएफ आपका ओपन तो हो जाएगा। ओके, अब ये देखिए जो हम लोग पीडीएफ बनाए थे यही आपका पीडीएफ यहाँ पे आ गया। पेट्रोल लुब्रिकेंट जो था यही वाला आपका दिखा रहा है, तो ये पीडीएफ भी बना सकते हैं आप। ओके, चलिए फिर चलते हैं अपने tally prime स्क्रीन पे। तो ये तो हुआ एक्सपोर्ट मेन्यू में किसका यूज़, तो ये करंट का, अदर का यूज़ आप लोग कर ही लेंगे। अब आते हैं कंपनी डाटा मास्टर, अब इसका यूज़ क्या है। अब देखिए यहाँ पे जो दिया है ना मास्टर ट्रांजैक्शन, ये जितना इसमें मास्टर है और ट्रांजैक्शन है किसी अन्य कंपनी में ले जाने के लिए देता है। यहीं से हम लोग करंट जो ऊपर दिया है, यहीं से हम लोग क्या करते हैं कि पीडीएफ या जेपीजी, एक्सएमएल या, या एक्सेल फॉर्मेट में फाइल को हम एक्सपोर्ट करते हैं यहीं करंट से। अगर मास्टर ट्रांजैक्शन में आते हैं तो आपको एक्सएमएल देगा, नहीं तो एस सी आई आई देगा। अमेरिकन स्टैंडर्ड कोड में आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो अगर पीडीएफ जेपीजी करना होगा तो करंट पे क्लिक करिएगा या अदर पे, यहीं पे रिपोर्ट पे, और उसको कॉन्फ़िगर कर लीजिएगा। ओके, चलिए चलिए आगे हम ये करंट और अदर, ये तो हो गया। मास्टर और ट्रांजैक्शन के बारे में बताने से पहले आपको यहाँ पे देखिए जो मास्टर और ट्रांजैक्शन यहाँ पे दिया है कंपनी डेटा में, इसको बताने से पहले आपको मैं किसी कंपनी को ओपन करके दिखा देता हूँ। तो किसी भी कंपनी को हम ओपन करते हैं मास्टर और ट्रांजैक्शन का यूज़ करने के लिए। ओके, तो ये किसी कंपनी को हमने ओपन करके तो पहले से ही रखा है। जैसे देखिए यहाँ पे किसी कंपनी को हम दिखाते हैं आपको, ये यहाँ पे कंपनी ये दिया है क्या, akhilesh पेट्रोल पंप, ये तो ये पेट्रोल पंप का। अब एक आगे दिया है डेमो कंपनी गाजीपुर, दो दिया है। अगर ये जो पहली हम लोग हम लोग का कंपनी है akhilesh पेट्रोल पंप, इसका डे बुक भी देखिए, डे बुक में दो एंट्री दिखा रहा है। इसका बैलेंस शीट देख लीजिए, बैलेंस शीट में अगर अल्ट एफ वन करें डिटेल के लिए तो यहाँ पे करंट एसेट में इतना दिखा रहा है। तो इसका बैलेंस शीट में एंट्री पहले से आ, ये एंट्री हम लोग इसमें ले जाना है, ये एंट्री ले जाना है ये डेमो कंपनी गाजीपुर में।
ओके ना। अब इसमें देख लीजिएगा, जब इस पर हम क्लिक क्लिक करते हैं तो ये कंपनी ओपन तो हो गया है ना। डेमो कंपनी पे क्लिक कर दीजिएगा, सिंपल ओपन हो जाएगा। अब इसका बैलेंस शीट देखिए, अब बैलेंस शीट में कुछ नहीं है, इसका डिटेल भी करें कुछ नहीं है इसमें, ओके। इसका डे बुक भी देखें तो डे बुक में कुछ नहीं है, लेकिन यही इसमें जो खाली कंपनी है, इस कंपनी में जो ये पेट्रोल पंप वाला जो डाटा है, मास्टर बाउचर सबको लाना है। अगर आप मास्टर भी लाना हो तो मास्टर भी ला सकते हैं, ट्रांजैक्शन लाना हो तो ट्रांजैक्शन भी ला सकते हैं, है ना। अगर मास्टर लाना होगा तो मास्टर को एक्सपोर्ट करिएगा, ट्रांजैक्शन लाना होगा तो ट्रांजैक्शन को एक्सपोर्ट करिएगा, ठीक है। और जिस कंपनी से एक्सपोर्ट करना होता है पहले उस कंपनी को ओपन कर लेते हैं, ओके। तो चलिए इस कंपनी को हम लोग पहले ओपन कर लिया, तो ओपन तो कर लिया है, ओके ओके। इस कंपनी को हम लोग ओपन कर लेते हैं। तो akhilesh पेट्रोल पंप जो कंपनी है ये तो ओपन हो गया है। अब चलते हैं हम इस, चलिए मान लीजिए यहाँ पे आते हैं हम डे बुक में ही। डे बुक में आ गए, ये दो एंट्री हम लोग क्या करना है, उस कंपनी में ले जाना है। तो एक्सपोर्ट करते हैं। एक्सपोर्ट करने से पहले आप मास्टर को एक्सपोर्ट करिएगा। मास्टर को एक्सपोर्ट करेंगे तभी ट्रांजैक्शन एक्सपोर्ट होगा। मास्टर पे क्लिक करते हैं और इसमें भी देखिए कुछ सेटिंग करने के लिए देता है। अगर आप आपका यहाँ पे एक्सएमएल ना हो ना, यहाँ पे देखिएगा एक्सएमएल ना हो तो आप एक्सएमएल डाटा इंटरचेंज कर लीजिएगा। लोकल ड्राइव ये कहाँ पे स्टोर होगा ये बता रहा है, क्या नाम होगा तो मास्टर डॉट एक्सएमएल होगा, फाइल नेम देख सकते हैं। और यहाँ पे बस बोल रहा है कि लेज़र ले जाएगा, कौन सा टाइप ऑफ मास्टर में कौन सा ले जाएगा, लेज़र। अगर सभी को ले जाना है तो फिर कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा आपको, है ना। यहाँ पे अगर पाथ भी बदलना होगा तो इसको भी कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। तो चलिए कॉन्फ़िगर पे फिर, फिर से क्लिक करते हैं और यहाँ पे देखिए टाइप ऑफ मास्टर लेजर सिर्फ बोला है ना, जस्ट इसमें एंटर दबाएंगे तो देखिए बोला है ग्रुप ले जाना है कि गोडाउन ले जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं कि आखिर क्या ले जाना है, मास्टर में आपको क्या ले जाना है, आप यहाँ पे देखते रहिएगा। मास्टर का मतलब आपको यहाँ पे क्या ले जाना है, लेजर, ग्रुप, गोडाउन, एम्प्लॉयज़ क्या ले जाना है इसमें, कि ऑल अकाउंटिंग मास्टर ले जाना है कि ऑल मास्टर ही ले जाना है, सभी को साथ में ले जाना है। तो हम सभी को एक ही बार में साथ में ले जाते हैं। अब जिसको ले जाना होगा उस पर क्लिक करके एंटर दबा सकते हैं। एंटर दबाते हैं, अब ये तो सेलेक्ट हो गया। अब एक्सेप्ट करने के लिए आपको पता है ये कंट्रोल ए दबाते हैं। जस्ट कुछ एंट्री यहाँ पे करिएगा, यहाँ पे देखिए क्या दिया है, इंक्लूड डिपेंडेंट मास्टर, मतलब जो एक मास्टर पे दूसरे मास्टर, अगर मान लीजिए एक ग्रुप में कोई दूसरा, इस लेज़र में कोई ग्रुप एंटर है तो वो तो डिपेंडेंट है उस पर, तो उसको भी ले जाना पड़ेगा। तो इसीलिए इसको क्या करना पड़ेगा, नो है तो एस, एंटर दबाते हैं इसमें एस करने के लिए enter. Okay, export closing balance and opening balance, तो इसको भी क्लोजिंग जो ओपनिंग रहेगा उसको भी एस कर दीजिए। ओके, फाइल फॉर्मेट ये सब सही है, एक्सएमएल ही रहेगा। एक्सपोर्ट टू लोकल ड्राइव ये सब सही है, सब सही है तो ठीक है, कंट्रोल ए कर लीजिए इसको। कॉन्फ़िगर हो गया, बस हम सेंड कर देते हैं। एक्सपोर्ट करने के लिए सिंपल सेंड करते हैं, सेंड करिए तो सेंड करने के बाद जहाँ भी आपका एक्सपोर्ट होगा वो लोकेशन आपका दिखा देगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग का देख लेते हैं, यहाँ पे आपका दिखाएगा मास्टर के नाम से, मास्टर्स।
ओके, तो मास्टर के नाम से यहाँ पे आ गया है मास्टर। ये आपका ओपन तो होगा नहीं इसमें, क्योंकि टैली में ही ओपन कर सकते हैं हम, ठीक है। तो ओपन करते हैं टैली को, और इसी में हमको ये तो मास्टर को एक्सपोर्ट कर दिया हम लोग। अब मास्टर के बाद हम लोग को ट्रांजैक्शन को एक्सपोर्ट करना है, ठीक है। तो ट्रांजैक्शन को एक्सपोर्ट करते हैं। ट्रांजैक्शन को एक्सपोर्ट करने से पहले आपको कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। ऑल वाउचर तो ठीक है, ऑल वाउचर इसमें भी अगर ना हो तो आप कॉन्फ़िगर कर लीजिएगा यहाँ पे। ओके, कॉन्फ़िगर करेंगे तो बोलेगा ऑल वाउचर इंक्लूड, यहाँ भी बोल रहा है कि डिपेंडेंट मास्टर, तो हम क्या कर देंगे, एस एंटर करिए। बाकी सब सही है, ठीक है, कंट्रोल ए करते हैं, एक्सेप्ट हो गया और सेंड कर देते हैं। ओके, हम लोग सेंड कर दे रहे हैं। ये भी अगर ओपन होगा तो ट्रांजैक्शन के नाम से इसको भी ओपन करके दिखाता है, मतलब दिखाता है कि आपका कहाँ पे सेव हो रहा है। तो आप लोग इसमें फाइंड कर लीजिएगा कहाँ पे आपका स्टोर हो रहा है। ओके, अब चलते हैं, ये तो हो गया हम लोग का एक्सपोर्ट में ट्रांजैक्शन भी एक्सपोर्ट हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, कॉन्फ़िगर किस लिए देता है, तो कॉन्फ़िगर पे क्लिक करेंगे। देखिए बोल रहा है लोकेशन इंपोर्ट या एक्सपोर्ट फाइल लोकेशन, तो ये बोला है लोकेशन ठीक है। आगे बोल रहा है कि ओपन फाइल आफ्टर एक्सपोर्ट, जब आप लोग देख रहे हैं कि हम लोग एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो उस फाइल को ओपन कर दे रहा है, तो यहाँ पे एस है तो ओपन कर देगा, नहीं नो रहेगा तो ओपन नहीं करेगा। ओके, और ये जो आपका दिया है कि company detail show company logo, ये लोगो आपको प्रिंट की सेटिंग में बताएंगे कि कैसे कंपनी में लोगो लगाया जाता है। ओके, बशर्ते ये आपका जितना मार्जिन छोड़ना है आप सब यहाँ पे देख सकते हैं, इसका यूज कर लीजिएगा आप लोग। इसको हम कंट्रोल ए करते हैं सेव करने के लिए, यहाँ पे बस इसको एस कर लीजिएगा, कंट्रोल ए करते हैं। ओके, अब हमको इंपोर्ट करना है, तो इंपोर्ट तो इस कंपनी में हमको करेंगे नहीं, करेंगे किसमें, जो नई कंपनी बनाए हैं तो उस कंपनी को पहले ओपन कर लेते हैं। ओके, चलिए इस कंपनी को हमने ओपन कर लिया, जो डेमो कंपनी गाजीपुर के नाम से है, इसी को ओपन हमने ओपन कर लिया। चलिए तो हमने मास्टर और ट्रांजैक्शन को एक्सपोर्ट कर लिया है, एक्सपोर्ट कर लिया है। अब आप लोग एक्सपोर्ट कर लेंगे पीडीएफ, जेपीजी, एक्सेल में सब में तो एक्सपोर्ट कर लेंगे। तो एक्सपोर्ट करने के लिए सिंपल एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है, ये तो समझ में आ गया आपको। मास्टर और ट्रांजैक्शन को एक्सपोर्ट करने के लिए कोई भी रिपोर्ट ओपन कर लीजिएगा। अब देखिए इंपोर्ट करना सबसे आसान है, क्योंकि हम लोग हम लोग एक्सपोर्ट तो कर लिए ना, अब इंपोर्ट करना है तो सिंपल जिस कंपनी में इंपोर्ट करना होता है ना उस कंपनी को ही ओपन कर लेते हैं। कंपनी को ओपन हमने कर लिया, जैसे ये डेमो कंपनी गाजीपुर को ओपन हमने कर लिया, यहाँ पे देख सकते हैं आप डेमो कंपनी के नाम से गाजीपुर के नाम से ओपन तो है। अब ये ओपन है, इसको सिंपल क्या करना है कि इंपोर्ट करना है। इंपोर्ट कर सकते हैं हम, क्या करना है आपको, इंपोर्ट मेन्यू पे क्लिक करिए या कीबोर्ड से अल्ट ओ दबा दीजिए, ठीक है। इंपोर्ट मेन्यू पे क्लिक करिए, मास्टर इंपोर्ट करना है कि ट्रांजैक्शन की बैंक डिटेल, तो बैंक डिटेल हम हम लोगों ने एक्सपोर्ट तो किया नहीं है ना, बैंक डिटेल का उस बैंक का डिटेल हम लोग इस tally prime में कंपनी में भरा है, तो ये तो आएगा नहीं, ठीक है। अब ये कॉन्फ़िगर किस लिए देता है, तो कॉन्फ़िगर इसलिए देता है, कॉन्फ़िगर पे क्लिक करते हैं, बोला लोकेशन इंपोर्ट एक्सपोर्ट फाइल, पहले आप कॉन्फ़िगर ही कर लीजिएगा। Location of import export file, तो देखिए सी यूज़र ये जो akhilesh यादव डेस्कटॉप दिया है, मतलब यहाँ से आप जो भी मास्टर और ट्रांजैक्शन रहेगा उसको इंपोर्ट करेंगे, ये सही है। अब बोल रहा है कि ignore error during report, ignore मतलब जो अगर रिपोर्ट में कुछ एरर आ जाए उसको इग्नोर करे, अगर नो आप इग्नोर करें एस, अगर नो रहेगा आपका यहाँ पे, अगर नो रहेगा तो नो रहेगा तो आपका ये जो भी मास्टर को या ट्रांजैक्शन को एक्सपोर्ट किया है इंपोर्ट करने के लिए, इंपोर्ट करेंगे तो बीच में एरर आएगा तो इंपोर्ट नहीं करेगा। तो इससे बढ़िया कि इसको एस कर लीजिएगा, क्यों इग्नोर कर दें। Overwrite voucher when a voucher is same, बोल रहा है गाइड एग्जिस्ट, यस, ओवरराइट भी कर दें। अब अगला बोला location of a new bank statement, तो ये बैंक का स्टेटमेंट तो है नहीं। Location of imported a bank statement, ये भी बैंक का स्टेटमेंट तो है नहीं, लेकिन यहाँ पे आपका स्टोर होगा बैंकिंग का, ये जर्नल बोला, ठीक है ना। अब ये हो जाए तो कंट्रोल ए करिए, किस लिए, एक्सेप्ट द स्क्रीन. अब इंपोर्ट करते हैं सबसे पहले हम किसको, तो सबसे पहले हम इंपोर्ट करते हैं मास्टर्स को, लाते हैं मास्टर्स को। मास्टर पे जस्ट क्लिक करिएगा आप लोग। मास्टर्स में क्या था, डे बुक था, तो डे बुक था कि मास्टर एक्सएमएल था, तो मास्टर एक्सएमएल था हम लोग का, जस्ट एंटर दबाते हैं मास्टर एक्सएमएल पे। कंबाइन ओपनिंग बैलेंस में क्या होता है कि जो ओपनिंग बैलेंस आप भरे रहेंगे उसको भी लेकर आ जाएगा। इग्नोर डुप्लीकेट डाटा क्या होता है, इग्नोर डुप्लीकेट डाटा ये होता है कि देखिए जब इग्नोर कर देगा किसको, कैश और प्रॉफिट एंड लॉस, कैश जो लेजर है कैश का लेजर और प्रॉफिट एंड लॉस का लेजर, इसको आपको इंपोर्ट नहीं करेगा क्योंकि इग्नोर कर देगा किसको, डुप्लीकेट जो रहेगा। इस कंपनी में तो कैश और प्रॉफिट एंड लॉस का दो लेजर तो पहले से बना होता है। Okay, modify with new data, तो हम क्या करते हैं कंबाइन ओपनिंग बैलेंस पे क्लिक कर देते हैं, जस्ट एंटर करते हैं। ये देखिए आपका एक्सपोर्ट इंपोर्ट हो गया। अब अगला है फिर इंपोर्ट करते हैं कि इसको मास्टर तो इंपोर्ट कर लिए, ट्रांजैक्शन को इंपोर्ट करते हैं। ओके, ट्रांजैक्शन को इंपोर्ट कर लेंगे। ट्रांजैक्शन में क्या था, ट्रांजैक्शन ये वाला था, नीचे आप देख सकते हैं क्या था, तो ट्रांजैक्शन डॉट एक्सएमएल फाइल, इसी पे क्लिक करना हमको। ओके, तो इसी पे हम लोग क्लिक करके इसको ओपन कर लेते हैं। चलिए, तो क्या है, तो transaction dot XML just enter दबाते हैं, ये हमारा भी इंपोर्ट हो गया। अब आप देख सकते हैं कि ये तो हमारा पेट्रोल पंप पहली कंपनी थी, इससे हम डाटा किस में लाए, डेमो कंपनी में एक्सपोर्ट कर लिए, एक्सपोर्ट करके इंपोर्ट कर लिए। ओके, अब इसका हम लोग एक बार करिए आते हैं अल्टर में और लेज़र देख लेते हैं। लेज़र में जैसे मास्टर यहाँ पे तो आ गया इंडियन ऑयल, मोहन यादव का जो भी था। चलिए आगे देखिए, यहाँ पे जो मास्टर हम लोग जो यहाँ पे akhilesh पेट्रोल पंप में जो मास्टर बनाए थे वो आपका डेमो कंपनी गाजीपुर में भी आ गया। यहाँ पे देख सकते हैं कैश का, इंडियन ऑयल कैश का तो पहले बना होता है, Indian oil, Mohan Yadav profit and loss का तो पहले से बना होता है, purchase sales UBI bank account, ये इसमें हम लोग मास्टर को ला दिए। सिर्फ मास्टर लाना होगा तो मास्टर को एक्सपोर्ट करिए, ट्रांजैक्शन लाना होगा तो ट्रांजैक्शन को एक्सपोर्ट करिए। ये तो आपको समझ में आ रहा है। चलिए अब अगला देख लेते हैं कि हमारा जो ट्रांजैक्शन था वो ट्रांजैक्शन आया है कि नहीं आया है। ओके, तो चलिए चलते हैं और क्लिक करते हैं अपने ट्रांजैक्शन को ओपन करते हैं।
चलिए तो इसको हम एक बार स्किप करते हैं और अगला देखते हैं कि हमारा जो ट्रांजैक्शन था, ट्रांजैक्शन आया है कि नहीं। तो हम बैलेंस शीट में आ जाते हैं, बैलेंस शीट पे क्लिक करते हैं, आप देख सकते हैं अल्ट एफ वन करते हैं। यहाँ भी आपका जो हमारा ट्रांजैक्शन था उस कंपनी का ट्रांजैक्शन आ गया। ओके, तो ये हम मास्टर और ट्रांजैक्शन को इंपोर्ट एक्सपोर्ट करके इंपोर्ट कर सकते हैं। चलिए आगे आशा करते हैं कि आप एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का यूज़ सीख चुके हैं, और अगर आपको ये ना समझ में आए तो आप इस वीडियो को दोबारा देखिएगा। और <clears throat> ठीक है, आगे इंपोर्ट का देखते हैं यूज़। इंपोर्ट का पहले हम देख लेते हैं डेफिनेशन, आप लोग इसका नोट्स बना लीजिएगा इंपोर्ट होता क्या है। ओके, तो इंपोर्ट मेन्यू यहाँ पे आते हैं अगला इंपोर्ट मेन्यू पे, और इंपोर्ट मेन्यू में आप लोग देख लीजिएगा इंपोर्ट मेन्यू होता क्या है। बस शर्त उसका यूज़ तो आप लोग देख लिए। इंपोर्ट क्या होता है, इस मेन्यू का प्रयोग पहले से एक्सपोर्ट किए गए कंपनी का रिपोर्ट, मास्टर और ट्रांजैक्शन को किसी अन्य कंपनी में लाने के लिए किया जाता है। तथा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मास्टर ट्रांजैक्शन बैंक डिटेल को लाने के लिए हम कर सकते हैं किसका यूज़, तो इंपोर्ट।
तो हम लोग tally prime से ईमेल कैसे सेंड करेंगे, प्लस कंपनी में लोगो कैसे लगाएंगे। जो कंपनी में अगर इनवॉइस हम प्रिंट करते हैं तो ये इनवॉइस में हम लोग लोगो कैसे लगाते हैं, अपने कंपनी का लोगो कैसे लगाते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं इसी टॉपिक पे और वीडियो को एंड तक देखिएगा अगर कुछ नया सीखना होगा तो। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ईमेल कैसे भेजेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, क्रोम किसी ब्राउज़र में अपना ईमेल, जिस ईमेल से आपको कोई भी ईमेल, जिस ईमेल से कोई इनवॉइस या कोई रिपोर्ट किसी दूसरे के पास ईमेल करना होगा, सेंड करना होगा ईमेल की सहायता से, सबसे पहले अपने ब्राउज़र को ओपन कर लीजिएगा और उस ब्राउज़र में आपका ईमेल आईडी लॉगिन होना चाहिए। ओके, अगर लॉगिन होना चाहिए तो कैसे, तो सबसे पहले हम क्रोम को ओपन करते हैं और ईमेल आईडी लॉगिन करके हम रखे हैं, क्रोम को ओपन करते हैं यहाँ पे, है ना। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने ईमेल आईडी एक लॉगिन करके रखा है और इस ईमेल आईडी को हमने लॉगिन करके रखा है, बस एक सेटिंग करना होता है। सेटिंग क्या है यहाँ पे देखिएगा। ओके, तो सेटिंग सबसे पहले यहाँ पे हम आगे चलते हैं और सेटिंग देख लेते हैं कि हमारा सेटिंग क्या है। चलिए सेटिंग में ध्यान देने वाली बात क्या है कि अगर आपका जो ईमेल आईडी होगा, ईमेल आईडी में अगर आप double verification, two step verification आप लगाए रहेंगे तो यहाँ देख लीजिएगा क्या करना आपको कि सिंपल आपको जो ईमेल होगा आपका, ईमेल के सिक्योरिटी वाले ऑप्शन में आ जाइएगा, है ना, जो दिया रहता है manage your account, manage your account के सिक्योरिटी वाले ऑप्शन में आइएगा। सिक्योरिटी में क्या है कि अगर आपका यहाँ पे double verification, two step verification यहाँ पे दिया है, ऑन है तो उसको ऑफ कर लीजिएगा, क्योंकि अगर ऑन रहेगा तो ये डबल वेरिफिकेशन मांगता है ईमेल आईडी, मतलब एक बार तो अपना पासवर्ड डालकर आप लॉगिन कर चुके हैं, लेकिन फिर मांगता है कि मैसेज के द्वारा आपको कंफर्म करता है कि आपका ईमेल आईडी सही है कि गलत है। ओके, तो टू स्टेप वेरिफिकेशन को ऑफ कर लीजिएगा, जो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दिया है।
ओके, तो इसको हम लोग ऑफ है, हमारा पहले से ही ऑफ है। आगे बढ़ते हैं और एक दूसरा चेंजेस करना है आपको। दूसरा चेंजेस क्या करना है, ये दिया है लेस सिक्योर ऐप एक्सेस, मतलब आप किसी एप्लीकेशन में इसको एक्सेस कर सकते हैं ना, इसको ऑन रखिएगा, इसको भी आप लोग ऑन रखिएगा। Okay, less secure app access, इसको हम लोग टर्न ऑन कर दीजिएगा। एक बार यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका ऑन हो जाएगा। यहाँ पे टर्न ऑफ है ना, एक बार क्लिक करेंगे तो आपका टर्न ऑन हो जाएगा। टर्न ऑफ करना होगा तो एक बार क्लिक करिएगा, टर्न ऑन करना होगा तो भी एक बार क्लिक करिएगा, ये आपका टर्न ऑन हो जाएगा। ओके, ये तो हुआ इसकी सेटिंग। अब हम आपको लाइव प्रूफ यहाँ पे दिखाने वाले हैं कि कैसे हम लोग ईमेल, एक ईमेल से दूसरे ईमेल, अब यहाँ पे हमने दो ईमेल लॉगिन किया है डेमो की डेमो की सहायता से, मतलब आपको दिखाने के लिए कि आपको इस ईमेल में हम एक मैसेज सेंड करेंगे और इस ईमेल के द्वारा आपको दिखाएंगे कि दूसरे ईमेल में कैसे हमारा इनवॉइस आ रहा है। तो सबसे पहले हम लोग tally prime को ओपन कर रहे हैं। tally prime को हमने ओपन कर लिया और चलते हैं डे बुक में, मतलब डे बुक से ही भेजते हैं। यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, ईमेल में अदर ऑप्शन जो दिया रहता है ना, अदर ऑप्शन से आप क्या कर सकते हैं, कोई यहाँ पे अगर एक्सपेंड ऑल कर दे, सो मोर करे, सो इनएक्टिव करे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी अगर डे बुक देखें आप या कोई भी परचेज का परचेज इनवॉइस देखें तो आपका परचेज रजिस्टर नहीं मिलेगा। यहाँ पे कोई मिलता है तो पीएफ फॉर्म, मतलब जो भी फॉर्म आपको प्रिंट करना होगा ना, फॉर्म आपको भेजना होगा, सेंड करना होगा, तो ही आप इस अदर का यूज़ करिएगा। ओके, बशर्ते आप ईमेल पे क्लिक करिए और ईमेल पे क्लिक करने से पहले डे बुक को ओपन कर लीजिए। हम ये सेल्स का जो हमारा इनवॉइस है इसी को सेंड करना चाहते हैं, मोहन ग्वाल वाला जो है, हम इसी को ओपन कर लेते हैं। और ओपन तो कर लिया हमने। ओपन जब आपका हो जाएगा तो ईमेल पे क्लिक करते हैं। ईमेल पे जो ही क्लिक करेंगे, ओके, और ईमेल पे क्लिक करेंगे तो आपको करंट पे क्लिक करना होता है। करंट पे मतलब वर्तमान, हमारा जो वर्तमान इनवॉइस है इसी को सेंड करना है। ओके, अब यहाँ पे देखिए ईमेल पहले से दिया है जो हमने इस कंपनी बनाते समय लिखा था, है ना, जो कंपनी बनाते समय इसमें लिख दिया था वही ईमेल दिखा रहा आपका। तो इस ईमेल पे हम लोग क्रिएट करेंगे, क्रिएट, जस्ट क्रिएट पे चलते हैं। और क्रिएट पे चलेंगे क्यों, कि हमको नया ईमेल आईडी डालना है, नया ईमेल आईडी हमको डालना है। तो नया ईमेल आईडी आप लोग डालिएगा। जो ईमेल आईडी आपको क्या करना है कि जो आपका ये कंपनी का ईमेल आईडी होगा, यानी जिस आईडी से आपको सेंड करना है ईमेल फ्रॉम में वही आईडी से लिखिएगा, ईमेल फ्रॉम में वही आईडी आप लोग लिखिएगा जिस आईडी से आपको ईमेल सेंड करना होगा। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पे आईडी हम लोग लिख लेते हैं, ईमेल आईडी। ओके, तो सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पे कि अगर ईमेल हम यहाँ पे भरेंगे, लेकिन देखिए यहाँ पे हमने ईमेल लिख कर रखा है, ईमेल लिख कर रखा है, इसी ईमेल से हम लोग भेजेंगे। जो ईमेल हमारा यहाँ पे है इसी ईमेल से जो हमने डेमो की, मतलब मान यहाँ पे आपको दिखाने के लिए ईमेल बना कर रखा है, इसी ईमेल से हम लोग भेजेंगे। तो पहले हम इस ईमेल को कॉपी कर लेते हैं, है ना, आप लोग टाइप कर लीजिएगा। इस ईमेल को हम लोग कॉपी कर लेते हैं और इसी में पेस्ट कर लेते हैं। tally prime में कॉपी करने के लिए क्या होता है, कंट्रोल सी, पेस्ट करने के लिए कंट्रोल भी होता है, हमने पेस्ट कर दिया, ठीक है। अब एंटर करते हैं, ईमेल, हमने ईमेल आईडी तो लिख दिया, यहाँ पे दिया है शो एडिशनल ऑप्शन, है ना, जो एडिशनल ऑप्शन आप अगर आप यहाँ पे एस करते हैं तो ठीक है, एस कर लीजिए, तो आपका यूज़र नेम दिखाएगा। ईमेल सर्वर क्या है, जीमेल बता रहा है, है ना, जीमेल। अगर आप गूगल से भेज रहे हैं तो जीमेल ही होगा। हॉटमेल, आउटलुक, अगर आप यहाँ पे हॉटमेल से भेज रहे हैं तो आपका हॉटमेल होगा, हॉटमेल। आउटलुक से भेज रहे हैं तो आपका आउटलुक यहाँ पे देगा, जो मतलब ईमेल का सर्वर क्या है, है ना। और सर्वर एड्रेस एसएमटीपी जो मेल भेजने के लिए होता है, सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल इसका पूरा नाम होता है। पोर्ट नंबर चार सौ पैंसठ अपने से लेगा ये, आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। हम कंट्रोल लेकर के इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं, एक्सेप्ट हो गया हमारा ये आईडी सही है, जो जिस ईमेल आईडी पे भेजना है, जो यहाँ पे दिखा रहा है आपका ईमेल आईडी, ये हमारा सही है, इस पर हम एंटर दबा देते हैं, ओके। अब यहाँ पे सीसी मतलब कार्बन कॉपी आपको लगाना है, तो आप यहाँ पे कार्बन कॉपी दे सकते हैं। कार्बन कॉपी मतलब किसी और के पास भेजना है। ब्लाइंड कार्बन कॉपी क्या होता है कि आप उसके पास तो भेज दिए हैं, लेकिन दूसरे किसी को पता नहीं चलेगा, ब्लाइंड कार्बन कॉपी उसके पास चला जाएगा। अब यहाँ पे कुछ नहीं करना है, इनवॉइस आपको इनवॉइस सब्जेक्ट इनवॉइस ही रखना है ना, चाहे तो आप बदल भी सकते हैं इनवॉइस को। ईमेल मैसेज पूछ रहा है कि क्या कुछ मैसेज देना है, तो हम दे देते हैं, हाय राम लिख देते हैं, ओके। और यहाँ पे प्री डिफाइंड आप मैसेज टेम्पलेट सेलेक्ट कर सकते हैं ऑल्ट एस दबाकर। ऑल्ट एस दबाएंगे तो आपको यहाँ पे क्रिएट करने के लिए मैसेज, यहाँ पे मैसेज नेम कुछ लिख सकते हैं, राम लिख देते हैं, और यहाँ पे कोई भी मैसेज आप टाइप कर दीजिए, ओके ना, जो मैसेज टाइप करना होगा एंटर दबा दीजिए, आपका एक्सेप्ट कर लेगा, ओके, ठीक है। यहाँ पे हम आते हैं, अब इनवॉइस हमारा इनवॉइस हो गया था, अब एंटर करते हैं, ओके। हम यहाँ पे फिर एंटर करते हैं और एंटर करेंगे आप तो आपसे पूछेगा ईमेल सेंड करना है या कॉन्फ़िगर करना है, ओके। इसमें कॉन्फ़िगर करने वाली बात क्या है कि देखिए यहाँ पे जो आपका डिटेल दिखा रहा है कि ये आप ईमेल भेजेंगे ये किस फॉर्मेट में जाएगा। यहाँ पे सब फाइल का फॉर्मेट एच टी एम एल है। अगर उसको जिसके पास हम भेजना चाहते हैं पी डी एफ में भेजना चाहते हैं तो उसको कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। कॉन्फ़िगर पे क्लिक करिए और यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिया है, है ना। इतना तो संभव है नहीं कि एक ही वीडियो में पूरा बता दिया जाए, बशर्ते आप इसको पढ़ते जाएंगे ना, जैसे यूज सिंपल इनवॉइस फॉर्मेट तो नो दिया है, आप सिंपल इनवॉइस करना होगा तो ऐसा कर सकते हैं। सिंपल पढ़ते जाएंगे तो समझ में आ जाएगा आपका। वाउचर डिटेल है, यहाँ पे स्टेचुरी डिटेल दिया है, ओके। स्टेचुरी डिटेल उस इनवॉइस में दिखाना है कि नहीं दिखाना है। हेडर इन्फॉर्मेशन टाइटल में इनवॉइस रखना है, ठीक है। सब टाइटल में कुछ देना होगा तो आप दे सकते हैं, ओके। अब पार्टी डिटेल में शो कॉन्टैक्ट डिटेल आपको दिखाना है उस रसीद में तो दिखा सकते हैं जिस रसीद को आप ईमेल के द्वारा भेज रहे हैं, ओके। ईमेल सेटिंग कुछ करना है, ईमेल फ्रॉम ये तो और लिख दिया है, ईमेल टू ठीक है, ओके। और फाइल फॉर्मेट यहाँ पे ध्यान दीजिएगा एच टी एम एल नहीं रहेगा क्योंकि हम पी डी एफ में भेजना चाहते हैं तो क्लिक करते हैं और पीडीएफ यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। पीडीएफ पे क्लिक करते हैं, जेपीजी पीडीएफ है, पीडीएफ पे हम क्लिक करके एंटर दबा देंगे। इसको accept the screen control A कर देंगे, एक्सेप्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं पीडीएफ फाइल फॉर्मेट पीडीएफ है हमारा। ओके, ईमेल को हम सेंड कर देते हैं। जस्ट ईमेल पे क्लिक करिएगा आप लोग और पासवर्ड मांगेगा। पासवर्ड कौन सा, जो आपका ईमेल आईडी है, मतलब जो जिस आईडी से आप ईमेल भेज रहे हैं उसका पासवर्ड मांगेगा, वही पासवर्ड आप लोग लिख दीजिएगा। तो हम यहाँ पे पासवर्ड लिख देते हैं, यहाँ पे हम पासवर्ड टाइप कर देते हैं। ओके, और पासवर्ड इतना ध्यान रखिएगा कि सही होना चाहिए। हम अपना पासवर्ड टाइप करते हैं, एक सेकेंड, पासवर्ड हमारा होगा एट टू। ओके, अब यहाँ पे पासवर्ड लिखने के बाद एंटर दबा दीजिएगा, सिंपल आपका मेल जो जहाँ भेजना चाहते हैं चला जाएगा। ओके, थोड़ा वेट, कुछ वेट करिएगा। यहाँ पे आपको कंफर्मेशन मैसेज तो मिलेगा नहीं, अगर एरर आएगा तब बताएगा कि हाँ एरर है। देखिए हमारा ईमेल चला गया, अगर एरर होता तो कुछ एरर यहाँ पे दिखा देता है। ओके, बगल में आपका शो करता है एरर, यहाँ पे एरर मैसेज आपका यहीं पे शो कर देता। तो ये हमारा ईमेल तो चला गया। अब आपको दिखा रहे हैं कि ईमेल हमारा कहाँ पे गया है। ओके, तो ओपन करते हैं क्रोम ब्राउज़र को, आपको दिखा देते हैं कि ईमेल हमारा कहाँ पे गया है, हम भेजे हैं तो पहुँचा है कि नहीं। ओके, देखिए यहाँ पे हमने तो यहाँ से भेज दिया था एक ईमेल आईडी से, दूसरा ईमेल आईडी हम ओपन करते हैं जहाँ पे हम भेजे थे। अब यहाँ पे देखिएगा ये आपका अभी आया है, कौन सा, ये आप देख सकते हैं कि जो यहाँ पे akhilesh पेट्रोल पंप हमारी कंपनी थी, ये पेट्रोल पंप जो कंपनी थी टू, यहाँ पे चार बजकर उनतीस मिनट अभी जीरो मिनट एगो अभी का है, बारह मई दो हज़ार इक्कीस, मतलब अभी जब हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं अभी इसी समय का है, चार उनतीस का ही। ओके, चलिए ठीक है। और आप, आप चाहें तो इसको रिकॉर्ड भी, आप चाहें तो इसको ओपन करके देख भी सकते हैं इस रिकॉर्ड को। ओके, तो ये तो हुआ लाइव प्रूफ आपका कि अभी चार उनतीस हो रहा है आपका, चार तीस अभी यहाँ पे देख सकते हैं, चार तीस ए एम हो रहा है। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं कि आप चाहें तो यहाँ पे इसको ओपन कर लीजिए, है ना, डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करिए, आपका डाउनलोड हो जाएगा। तो ये इस इनवॉइस को कैसे हम लोग भेजते हैं आप देख लीजिए। ओके, आशा करते हैं कि आपने अच्छे से समझा है। अब देखें कंपनी में लोगो कैसे लगाते हैं। ओके, तो यहाँ पे हम ओपन करके पीडीएफ आपको दिखा देते हैं जिस पीडीएफ को हमने भेजा था। ये आपका सामने पीडीएफ ओपन हो रहा है, अगर डाउनलोड प्रोसेस में होगा देखिए यहाँ पे। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा हमने कंपनी में लोगो भी लगा रखा है। यहाँ पे देखिएगा कंपनी में लोगो लगा रखा है तो ये कंपनी का लोगो भी दिखाएगा हमको, है ना। दो पेज का इनवॉइस था हमारा, दो पेज में इनवॉइस हमारा आ गया। ये कंपनी में हमने लोगो भी लगा रखा था। ये आपका गूगल क्रोम पे हम लोग हैं, जिस हम लोग इनवॉइस को भेजे थे उस इनवॉइस को हमने ओपन कर लिया। आप चाहें तो यहाँ पे प्रिंट भी कर सकते हैं, डाउनलोड भी इसको कर सकते हैं, ठीक है। तो एक आपने देखा कि एक ईमेल आईडी से दूसरे ईमेल आईडी पे हमने भेज कर आपको लाइव प्रूफ दिखाया। ओके, चलिए ठीक है। तो आपका इन इनबॉक्स में आप, है ना, ठीक है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा होगा कि कंपनी में लोगो कैसे लगाते हैं।
ठीक है। कंपनी में सिंपल लोगो लगाने के लिए समझिएगा क्या करना होता है। ये सिंपल तरीका है कंपनी में लोगो लगाने का। ईमेल तो आपको समझ में आ गया, और कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, कॉन्फ़िगरेशन भी आपको इसी में हमने बता दिया करंट में ही। कॉन्फ़िगरेशन पे आप क्लिक कर सकते हैं। कॉन्फ़िगरेशन में आपको शो सीसी या बीसीसी जो आपका दिखा रहा था, जब हम लोग यहाँ पे अगर ईमेल में आए और करंट में आ जाएं, जैसे यहाँ पे ईमेल में आके ईमेल पे आए और करंट में आए, तो यहाँ पे सीसी या बीसीसी जो दिखा रहा था, या सीसी और बीसीसी जो दिखा रहा था, आपको इसको दिखाना है। तो अगर नहीं दिखाना है यहाँ पे तो ईमेल में आइए और कॉन्फ़िगर कर दीजिए। यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं कि यहाँ पे नो दिखाए तो नो कर सकते हैं यहाँ पे, है ना। नो करने के लिए आप एंटर की दबा दीजिए, यहाँ भी नो करने के लिए एंटर की दबा दीजिए, अब नहीं दिखाएगा। अब यह हीडर इन्फॉर्मेशन बता रहा है कि आपका रसीद जो है ना कितना मार्जिन छोड़े, zero point five inch, okay. Date range of report, okay. Date range मतलब इस किस मतलब कौन से तारीख से कौन से तारीख का ये डेट आपका रिपोर्ट है। Show date time of report मतलब आप रिपोर्ट का डेट और टाइम दिखाना चाहते हैं। और दूसरा होता है कि show date and time of voucher printing, जब इस वाउचर प्रिंटिंग का जब इनवॉइस आप भेजे हैं तो जब प्रिंटिंग होगा उसका डेट एंड टाइम दिखाएगा, तो यस कर सकते हैं, नो कर सकते हैं, ओके। कंपनी लोगो अगर लगा है तो यस रहेगा, है ना। इमेज पाथ मतलब जो कंपनी का लोगो रहेगा तो इमेज ही रहेगा, जाहिर सी बात है कि कोई पिक्चर ही रहेगा, उसका ही पाथ दिखा रहा है कि सी यूज़र akhilesh Yadav folder है, डेस्कटॉप पे है आपका, okay. Show company name yes है आपका, ओके। शो कंपनी नेम भी दिखाएगा, कंपनी एड्रेस भी दिखाएगा, ठीक है, ये सब सही है। कंट्रोल ए करते हैं तो ये कॉन्फ़िगर का होता है। ये हुआ ईमेल का संपूर्ण परिचय आपका, है ना, कैसे यूज करेंगे ईमेल को। अब चलते हैं प्रिंट में। अब प्रिंट में क्या होता है कि प्रिंट में अगर इसी करंट पेज को मतलब करंट स्क्रीन को प्रिंट करना होगा तो करंट पे क्लिक कर सकते हैं। करंट पे क्लिक करके आप, है ना, प्रिंट करना होगा तो प्रिंट पे क्लिक करते हैं, नहीं तो प्रीव्यू पे क्लिक करते हैं, ओके। इसका कीबोर्ड शॉर्टकट की हमने पूरा आपको बता चुके हैं कि कीबोर्ड शॉर्टकट की किसका क्या होता है। आई प्रीव्यू आप देख सकते हैं, इसका प्रीव्यू क्या दिखाएगा। एक पेज में आपका यहाँ पे दिखा रहा है, आप देख सकते हैं। इसमें जितना सब दिया है कि आपका यहाँ पे देखिएगा कि यहाँ पे आपका टैक्सेबल वैल्यू भी दिखा रहा है, जीएसटी का रेट भी दिखा रहा है, सेंट्रल टैक्स ऐसे पूरा एनालिसिस करके दिखा रहा है। इसकी सेटिंग हम लोग कहाँ करते हैं, तो चलिए बढ़ते हैं और कंपनी में लोगो कैसे लगाते हैं, यानी ये कंपनी में जो लोगो लगा है आपका। तो यहाँ पे देखिए किसी भी अगर कोई कोई भी रसीद आप प्रिंट करें ना तो प्रिंट पे जो ही क्लिक करेंगे तो करंट पे आते हैं। करंट पे जो ही आएंगे आपको कॉन्फ़िगर करने के लिए देता है, जो रसीद आप प्रिंट करिए। कॉन्फ़िगर में आप बहुत सारा ऑप्शन यहाँ होता है, यहाँ पे देख सकते हैं कि चौंतीस ऑप्शन दिखा रहा है नीचे, चौंतीस ऑप्शन। तो ये भी तो संभव है नहीं कि पूरा हम बता दें। चौंतीस ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, तिरालीस सॉरी तिरालीस दिखा रहा। तो तिरालीस ऑप्शन आपको पूरा बताना बताएं तो पूरा लंबा वीडियो बन जाएगा, इस पर एक स्पेशल वीडियो बनाया जाएगा। बशर्ते आप यहाँ पे वाउचर डिटेल में क्लिक करके पढ़ते जाएंगे तो समझ में आता जाएगा, ओके। अब क्या होता है कि आप अगर चाहें तो इस जो आपका इनवॉइस है इसको किस में प्रिंट करना है, पीडीएफ में, फ़ोटो में, ओके, फ़ोटो में पीडीएफ में रखना है आपको कि फ़ोटो बना देना है इसको। तो इसके लिए सबसे लास्ट में आइएगा, ये स्टेचुरी डिटेल होता है, टैक्स से संबंधित जो भी स्टेचुरी डिटेल आपको लगाना होगा, show rate of duties और स्टॉक आइटम एस कर सकते हैं। हेडर इन्फॉर्मेशन में टाइटल देना हो तो टाइटल लगाना, मतलब टाइटल में टैक्स इनवॉइस रहेगा तो ठीक है। कंपनी डिटेल में कंपनी का लोगो तो यस, ओके। पार्टी डिटेल में क्या है, कंटेक्ट डिटेल दिखाना है तो yes, okay. Order dispatch detail, आप footer information, printing setting, printing setting में आप यहाँ पे आकर प्रिंटिंग की सेटिंग कर सकते हैं। प्रिंटिंग की सेटिंग में क्या होता है कि प्रिंटर आप कौन सा चूज़ करना चाहते हैं, कौन सा प्रिंटर रखना चाहते हैं। तो ये हमारा by default H P laser jet printer तो सेलेक्ट है, है ना, H P laser jet printer हमारा यहाँ पे सेलेक्ट है, तो इसी को छोड़ देते हैं क्योंकि यही हमारा एक्टिव है। और आगे चलते हैं इसमें अगला, ठीक है, ओके करते हैं। अब अगला क्या है कि नंबर ऑफ़ कॉपीज़, कितना कॉपीज़ निकालना है एक का। हम मान लीजिए पाँच कॉपी निकालना है, हम एंटर कर देते हैं, एक का पाँच कॉपीज़। ऑल, ऑल का निकाले, या हम कह सकते हैं कि एक्स्ट्रा कॉपी निकाले और ओरिजिनल निकाले, ट्रिपलेट निकाले मतलब एक का तीन निकाले, ऐसे आप कर सकते हैं इसकी सेटिंग। ओके, चलिए अब आगे, ठीक है, तो इसकी सेटिंग आप यहाँ पे कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग कि आखिर हम लोग कंपनी में लोगो कहाँ से लगाते हैं। ओके, आपने यहाँ पे देखा कि कंपनी में लोगो तो हम लगा सकते हैं, यहाँ से भी कंपनी में लोगो एस दिया है तो यहाँ से भी लगा सकते हैं, तो यहाँ से भी लगा सकते हैं। चलिए आगे हम लोग सीखने वाले हैं कंपनी में लोगो कैसे लगाते हैं। ओके, और लोगो लगाते हैं तो ये देखिए, लोगो लगाते हैं तो उसको प्रिंट कैसे करते हैं। लोगो तो लगा दिए, अब अगर परचेज में आप प्रिंट करेंगे ना, परचेज अगर इनवॉइस रहेगा आपका तो परचेज इनवॉइस में लोगो प्रिंट नहीं होता है। क्यों नहीं होता है, उसको का रीज़न क्या है, इसी वीडियो में हम बताएंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कंपनी में लोगो लगाते कैसे हैं। हमको अगर लोगो लगाना होगा तो सिंपल tally prime में आपको प्रिंट मेन्यू पे क्लिक करना ही होगा। प्रिंट मेन्यू पे क्लिक करिएगा, आपको आना होता है कॉन्फ़िगरेशन में, आपको कॉन्फ़िगरेशन में आना होता है। कॉन्फ़िगरेशन पे जब क्लिक करेंगे आप तो ये देखिए पहला होता है प्रिंटर की सेटिंग, पहला होता है प्रिंटर की सेटिंग। तो प्रिंटर की सेटिंग हमको तो नहीं करना है। ओके, अगर प्रिंटर की सेटिंग आपको करना होगा तो यहाँ पे एंटर की दबा दीजिएगा। एंटर की दबाते हैं तो ये जो प्रिंटर आपका जुड़ा रहेगा, वर्तमान समय में जो एक्टिव है तो सही है, लेकिन वर्तमान समय में जो भी आपका प्रिंटर जुड़ा है उसका लिस्ट यहाँ पे दिखा देता है। ओके, तो आप किसी पे क्लिक करके उसको एक्टिव कर सकते हैं। हमारा एस पी लेजर जेट है, इसको हम एंटर कर देते हैं तो ठीक है, एंटर करेंगे इसी पे और ओके कर देते हैं, यही सही है। टॉप मार्जिन ऑफ रिपोर्ट क्या होता है कि इंचेज, मतलब जो टॉप मार्जिन, रिपोर्ट के टॉप में कितना मार्जिन छोड़ना आपको, ऊपर का किनारा कितना छोड़ना है, जीरो पॉइंट फाइव ही रखे, ठीक है। So date range of report, report का डेट रेंज दिखाना है, मतलब एक से पाँच का रेंज है, एक से पाँच तारीख के रेंज में है।
अगला क्या है, तो यस ये तो सही दिया है, ठीक है। और show date and time report, date का मतलब जो रिपोर्ट है उसका डेट और टाइम दोनों दिखाना आपको, तो एस है, अगर नो करेंगे तो नो भी हो जाएगा आपका। नो करने के लिए सिंपल आप एंटर दबा दीजिएगा, इसमें नो हो जाएगा। एक बार एंटर दबाएंगे नो, एक बार दबाएंगे एंटर, एस हो जाएगा। आगे चलते हैं, show date and time of voucher printing, जो बाउचर प्रिंटिंग आप करेंगे उसमें डेट और टाइम दोनों दिखाना है कि मतलब कब का बाउचर प्रिंटिंग किया है, तो एस है, ठीक है अभी है। अगला है शो कंपनी लोगो, सब सेटिंग हमको यहीं पे करना है, ध्यान दीजिएगा। सब सेटिंग सेटिंग हमको कंपनी डिटेल्स जो दिया है इसी में करना हमको, ओके। तो यहीं पे हमको करना है कि क्या कि कंपनी डिटेल में कंपनी का लोगो दिखाना है, है ना। शो कंपनी का नेम, तो हमको पहले कंपनी का ने लोगो दिखाना है। तो चलते हैं कंपनी के लोगो के, तो कंपनी के लोगो आपको दिखाना होगा तो यहीं पे आप एंटर दबाइएगा, कंपनी लोगो पे आके एंटर दबाते हैं। अब ये पूछेगा कि इस कंपनी में आपको लोगो लगाना है, तो हमारा तो ये ऊपर वाली जो कंपनी akhilesh दिखा रहा है इसी में लगाना है, एंटर दबाते हैं। अब यहाँ पे शो कंपनी लोगो नो है, हमको क्या करना पड़ेगा, वाई दबाकर एंटर करना पड़ेगा। तो जब एंटर कर देंगे तो ये देखिए इमेज का पाथ अपने आप सेलेक्ट किया है, क्या सी प्रोग्राम फाइल tally prime का, लेकिन हमको इमेज फाइल नेम पूछ रहा है कहाँ पे इमेज, इसमें तो है नहीं। तो हम मान लीजिए हमारा कोई दूसरा फाइल जो है ना, उस दूसरे फाइल में इमेज है, उस फाइल को कैसे एक्टिव करेंगे। तो देखिए यहाँ पर tally prime में दे दिया है एक फीचर कि select from drive. Select from drive मतलब आप सेलेक्ट कर लीजिए जहाँ भी आपका इमेज है। तो सेलेक्ट फ्रॉम ड्राइव पे हम लोग क्या करेंगे, एंटर दबाते हैं आके, और ये पूछ रहा है कहाँ पे है, डेस्कटॉप डॉक्यूमेंट डाउनलोड, तो हमारा डेस्कटॉप पे था, डेस्कटॉप पे क्लिक करते हैं और हमारा अगर एक इमेज है टैली के नाम से, है ना, टैली के नाम से या टैली कंपनी लोगो, ये जेपीजी है, ओके, इसी पे हम क्लिक करते हैं और एंटर दबा देते हैं। अगर ये इमेज का पाथ आपका आ गया, अगर इमेज का पाथ आपका यहाँ पे आ गया, देखिए सी यूज़र akhilesh डेस्कटॉप, ये इमेज का पाथ है, आ गया तो आपका इमेज सेलेक्ट हो गया। नहीं आता है, कुछ एरर देता है तो आप पहले आप क्या करिएगा, अपने इमेज का इमेज का जो साइज़ होगा उसको चेक करिएगा। अगर 96 पिक्सल इन विथ बाई 80 पिक्सल इसके बीच में है तो सही है। हाइट कितना है, हाइट 80 पिक्सल होना चाहिए, ओके, साइज़ 96 और चौड़ाई उसका छियानवे पिक्सल होना चाहिए। इससे अधिक है तो ये टैली एक्सेप्ट नहीं करेगा, ओके। इसको सेव, सेव करने के लिए कंट्रोल ए करते हैं, ये तो हमारा सेव हो गया। अब चलते हैं, देखिए यहाँ पे कोई रसीद हम आपको प्रिंट करके दिखाते हैं यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे हमारा सेल्स का ही है, सेल्स का इनवॉइस है। सेल्स के इनवॉइस में ही आप क्या कर सकते हैं, कंपनी का लोगो लगा सकते हैं, कंपनी का लोगो को प्रिंट कर सकते हैं। चलते हैं प्रिंट पे, और प्रिंट पे जो ये सेल्स रजिस्टर, सेल्स इनवॉइस हमने ओपन किया है, और सेल्स इनवॉइस में ही क्यों हमारा लोगो दिखाता है कंपनी का, क्योंकि सेल्स इनवॉइस हमारा खुद की कंपनी का होता है, हम खुद सेल करते हैं ना। और परचेज में क्यों नहीं लोगो दिखाता है, क्योंकि परचेज तो हम किसी अन्य के कंपनी से करते हैं, तो परचेज में लोगो कहाँ से दिखाएगा, है ना, वो क्योंकि हमारा रसीद तो होता ही नहीं।
हम प्रिंट पे क्लिक करेंगे, लोगों का प्रीव्यू आपको दिखाते हैं। करंट पे क्लिक कर रहे हैं और इसका प्रीव्यू देख लीजिएगा आप लोग। इसका प्रीव्यू आपका दिखा रहा है कि यहाँ पे आपका कंपनी का लोगो शो कर रहा है, यहाँ पे आपका कंपनी का लोगो शो कर रहा है जो हमने कंपनी का लोगो लगाया था। क्लियर है? तो आशा करते हैं कि आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। और जो आगे का जो मेन्यू है हेल्प मेन्यू के लिए आप हेल्प मेन्यू, जो tally prime का हेल्प मेन्यू यानी लास्ट मेन्यू आपके सामने ये हेल्प मेन्यू दिखा रहा है, इसका यूज आप लोग कर सकते हैं। जैसे इसमें से आपको करना है कि मास्टर क्रिएट करना है, हाउ टू क्रिएट मास्टर, तो मास्टर में क्या कर सकते हैं कि आप लेज़र बना सकते हैं, या लेज़र को कैसे हमको अल्टर करना है, बाउचर कैसे बनाना है, इस सब की जानकारी आपको चाहिए तो आपका हेल्प मेन्यू बहुत सहायता करेगा। तो चलिए बढ़ते हैं और देखते हैं कि हेल्प मेन्यू में क्या-क्या हम लोग को पढ़ना है। आप देख सकते हैं अगर हेल्प मेन्यू को ओपन करना होगा तो कीबोर्ड से आपको प्रेस करना है एफ वन, ओके, कीबोर्ड से एफ वन प्रेस करना है। और जितने कीबोर्ड शॉर्टकट की होते हैं आपको हम इसका वीडियो तीन वीडियो बनाया गया है, चैनल पर विजिट करिएगा आपको तीनों वीडियो मिल जाएगा। इसका एक playlist बनाया गया है, जब चैनल पर विजिट करेंगे तो playlist में जाइएगा आप लोग, वो वीडियो आप प्राप्त कर सकते हैं। तो एफ वन आपको क्लिक करना है, नहीं तो एफ हेल्प पे क्लिक करिएगा, एफ वन दबा दीजिएगा कीबोर्ड से, नहीं तो हेल्प मेन्यू पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे दिया है टैली हेल्प, सभी जितना हमको हेल्प लेना होगा हम टैली हेल्प पे ही क्लिक करेंगे। अगर आप जिस स्क्रीन से हेल्प लेना चाहते हैं तो आप कीबोर्ड से दबा सकते हैं कंट्रोल प्लस एफ वन। देख सकते हैं यहाँ पे कीबोर्ड शॉर्टकट के दिखा रहा है कंट्रोल प्लस एफ वन, नहीं तो हेल्प मेन्यू ओपन करना होगा तो एफ वन। तो चलिए हम हेल्प मेन्यू पे यानी हेल्प टैली हेल्प पे क्लिक करते हैं और कौन-कौन से हम हेल्प ले सकते हैं। और ये ध्यान दीजिएगा ये चलेगा आपका ऑनलाइन, मतलब इंटरनेट से चलेगा, ऑफलाइन रहेंगे तो आपका ये नहीं चलेगा। ओके, तो किसी वेब ब्राउज़र से ओपन ये कर लेगा। टैली हेल्प पे जो ही क्लिक करेंगे आपके सामने आपका ये ब्राउज़र ओपन हो जाएगा और आपके सामने इसी प्रकार आपका वेलकम टू tally prime यानी वेलकम स्क्रीन प्राप्त होगा। और जो वर्जन आपका चल रहा होगा, यहाँ पे देख रहे हैं आपकी tally prime release 1.1.4 is available now. यहाँ पे आपका दिखा रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे आपका दिखा रहा है कि आपका tally prime release 1.1.4 release है। अब आगे देख सकते हैं कि वेलकम टू tally prime यानी tally prime का होम स्क्रीन आपके सामने प्राप्त है। अब यहाँ पे हमको देखना क्या है, हमको यहाँ पे देखिएगा कि आपको क्विक स्टार्ट गाइड दिया है, आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। You can start using the tally prime feature in a matter of minutes. अगर आपको इंग्लिश का नॉलेज हो तो आप पढ़कर इसको समझ सकते हैं, है ना। बशर्ते आपको बहुत सारा सॉफ्टवेयर आ गया है जो इंग्लिश को हिंदी में कन्वर्ट कर देगा, आप इसको पढ़ पढ़ के यूज भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख लीजिए कि दिया है अकाउंटिंग, अकाउंटिंग क्या होता है, इन्वेंट्री क्या होता है, है ना। यहाँ पे लिखा है कि tally prime support tracking Inventory in your business, okay, इसमें इन्वेंट्री जोड़ा गया है, सेल्स प्रोसेस को जोड़ा गया, परचेज प्रोसेस को, मतलब जो नया नया अपडेट रहेगा आपके सामने यहाँ पे दिखा देगा। टैक्सेशन कंप्लायंस यहाँ पे दिखा रहा है। अब आपको यहाँ पे देखना है कि हमको इसमें अगर आपको सर्च करना है किसी विषय से संबंधित जानकारी, कोई भी विषय पे, अगर मान लीजिए इसमें से आपको सर्च करना है कि कीबोर्ड शॉर्टकट की, जो टैली में जितने कीबोर्ड शॉर्टकट की है आपको सर्च करना है तो कहाँ सर्च करेंगे, तो यहाँ पे देखिए लिखा है ना, यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं। थ्रो, यहाँ पे लिखा है कि search through the latest release of company product, यहाँ पे आप क्लिक करके जिस विषय पे आपको जानकारी चाहिए क्लिक करके सर्च कर सकते हैं। ओके, और नहीं तो यहाँ पे दिया आपका welcome to tally prime, आगे यहाँ पे दिया व्हाट्स न्यू, देख सकते हैं आप व्हाट्स न्यू, आगे दिया है quick start guide, okay, keyboard shortcut, आपको कीबोर्ड शॉर्टकट चाहिए तो यहाँ से भी आप प्राप्त कर सकते हैं। कीबोर्ड शॉर्टकट यहाँ पे लिखा है, है ना, यहाँ पे जो ही क्लिक करेंगे तो कीबोर्ड शॉर्टकट आपके सामने ओपन हो जाएगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और इसमें आप वेलकम स्क्रीन से क्लिक करिएगा, आपको कीबोर्ड शॉर्टकट की यहाँ पे प्राप्त हो जाएगा। आगे चलते हैं यहाँ पे और देख लेते हैं कि और अगर कीबोर्ड शॉर्टकट की आपको चाहिए यहाँ पे तो आपका रिलीज दिखा रहा है, tally prime रिलीज जो आपका रिलीज चल रहा है। पहला रिलीज हमारा कौन सा आया था 1.0, उसके बाद 1.1, उसके बाद 1.1.1, यानी लास्ट लेटेस्ट जो वर्जन आपका चल रहा है, लेटेस्ट वर्जन कौन सा है 1.1.4 चल रहा है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखते हैं कि जो कीबोर्ड शॉर्टकट की हमारा कहाँ से दिखाएगा। तो अभी यहाँ पे कीबोर्ड शॉर्टकट की यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कीबोर्ड शॉर्टकट की ओपन हो जाएगा। ओके, कीबोर्ड शॉर्टकट। आगे बढ़ते हैं और अगर कीबोर्ड शॉर्टकट की आपको प्राप्त करना है हमारे चैनल से, सिंपल आप लोग गूगल में सर्च कर लीजिएगा। क्या सर्च करना है आपको कि MATHGUROO10 सर्च करिएगा, आपके सामने ये हमारा चैनल ओपन हो जाएगा। Okay, math guru 10 YouTube channel, तो चैनल हमारा ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी यहाँ पे ओपन तो नहीं हो रहा। ओके, आप लोग सिंपली सर्च करिएगा MATHGUROO10 यूट्यूब चैनल, तो आपके सामने ओपन हो जाएगा। अभी स्लो है नेटवर्क, आप देख सकते हैं चैनल ओपन हो जाएगा। तो आपको कहाँ पे आना है, playlist पे आ जाइएगा और यहाँ पे देख सकते हैं कि tally prime only shortcutkeys, यहाँ पे है शॉर्टकट कीज़ का तीन वीडियो आपके सामने दिखाई देगा। आप इस तीनों वीडियो को देख सकते हैं। ओके, चलिए अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं कि आगे हमारा क्या होगा कि how to create a company. अगर मान लीजिए आपको सर्च किए हैं कि how to create a company in tally prime, तो आपको वो भी प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, और आगे आप यहाँ पे देख सकते हैं अगर कीबोर्ड शॉर्टकट की आपको प्राप्त करना है, जो भी आपको प्राप्त करना है यहाँ पे आप प्राप्त कर सकते हैं। ओके, आगे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कीबोर्ड शॉर्टकट की दिखा रहा है, मतलब आप अगर सर्च कर देते हैं, नहीं तो बगल में आपका कीबोर्ड शॉर्टकट की दिखा रहा था, यहाँ पे हम लोग क्लिक किए तो keyboard shortcut in tally prime का दिखा रहा है। अब आपको कोई विशेष कीबोर्ड शॉर्टकट की चाहिए तो यहाँ पे लिखा है कि सर्च शॉर्टकट्स, सर्च कर सकते हैं। और नहीं तो ये पूरा जितनी कीबोर्ड शॉर्टकट की होता है, स्केप का अगर बात करें एफ इलेवन, ओके, फीचर का, कंट्रोल अप या डाउन का, ये सब हम कीबोर्ड शॉर्टकट की का वीडियो बना चुके हैं, प्रैक्टिकल वीडियो बना चुके हैं सबका, है ना। अगर आपको बशर्ते पढ़ना हो तो देख सकते हैं, इसको पढ़ सकते हैं, नहीं तो अगर वीडियो देखना हो तो चैनल पे विजिट करिए, देख सकते हैं आप। ओके, और इसका अगर पीडीएफ आपको प्राप्त करना हो पूरा कीबोर्ड शॉर्टकट की का, तो यहाँ पे आप पीडीएफ का देख सकते हैं। पीडीएफ पे जो ही क्लिक करेंगे पीडीएफ नोट्स आपका डाउनलोड हो जाएगा, डाउनलोड यहाँ से कर सकते हैं आप। ओके, और यहाँ पे आपको टेबल ऑफ कंटेंट दिया है कि हिडन कीज़ आपको देखना है कि हिडन कीज़ रिपोर्ट का देखना है। हिडन मतलब क्या होता है कि वह कीबोर्ड शॉर्टकट की जो आपका राइट साइड जो बटन बार होता है उस राइट साइड बटन बार पे नहीं दिखाता है, उसको हिडन कीज़ बोलते हैं। तो आप यहाँ से हिडन कीज़ भी देख सकते हैं, ठीक है। चलिए ये हुआ इसका जानकारी, आगे बढ़ते हैं। ये हुआ व्हाट्स न्यू। ओके, तो ये अगला चलते हैं व्हाट्स न्यू, इसमें नया क्या है, व्हाट्स न्यू बोल रहा है। तो बस हम तो आपको बता ही दिया कि व्हाट्स न्यू में क्या था कि रिलीज जो चल रहा था रिलीज दिखाएगा। वैसे व्हाट्स न्यू पे क्लिक करते हैं, व्हाट्स न्यू पे क्लिक करेंगे और ये आपका इंटरनेट से चलता है, इंटरनेट हमारा स्लो है। बशर्ते अगला हम टैब ओपन कर देते हैं, आपको दिखाते हैं कि व्हाट्स न्यू में आपका क्या है। यहाँ पे देख सकते हैं रिलीज नोट में दिया है what's new in tally prime, नया क्या है इसमें। ओके, तो इसमें नया क्या है आप देख सकते हैं, release notes what's new in tally prime. अब बशर्ते आप ऊपर देख सकते हैं यहाँ पे tally prime रिलीज जो है 1.1.4 इज़ अवेलेबल है, यहाँ पे अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे आगे बोल रहा है और यहाँ पे कीबोर्ड टेबल ऑफ कंटेंट आपका दिखाएगा कि हाईलाइट रिलीज 1.1.4 का क्या क्या इसमें बदलाव किया गया है, जो नया वर्जन आया है। इससे जो यहाँ पे 1.1.4 और 1.1.3 में क्या हाईलाइट था, 1.1.3 में क्या हाईलाइट था, यहाँ पे देख सकते हैं। बशर्ते यहाँ पे हाईलाइट रिलीज 1.4 में कि टीसीएस बजट चेंज आप 2020 का कर सकते हैं। क्या आगे बोल रहा है calculate TCS on either religion और टीसीएस एक्स एक्सेम्पशन कर सकते हैं, आपका दिया है टीसीएस मतलब चेंज आपका टीसीएस में किया है, टीसीएस जो टैक्स आपका होता है। ओके, ई इनवॉइस सैंड बॉक्स कर सकते हैं, एक्सपीरियंस आपका यहाँ पे दिया, बदलाव किया है कुछ, तो आप सबको बारी बारी से पढ़ सकते हैं। Print export and email, okay, print कैसे करते हैं, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट कैसे करते हैं, इसका मैं वीडियो बना चुके हैं। ईमेल कैसे सेंड करते हैं किसी के पास, इसका भी आप देख सकते हैं वीडियो कि ईमेल सेंड कैसे करते हैं। बस ऐसे इसमें कुछ चेंज किया है कि always see a preview of a voucher, वैसे वाउचर का प्रीव्यू आप देख सकते हैं, ठीक है। और ईमेल सेंड करने से पहले बशर्ते बहुत सारे इसमें चेंजेस किया है। अगला दिया print company logo on payments और रिसिप्ट। इससे पहले क्या था कि हम क्या कर सकते थे कि जो हमारा सेल्स रसीद था उसी में वाउचर को प्रिंट आप लोगों को प्रिंट कर सकते थे। और इसमें क्या दिया है कि print company logo on payment and receipt voucher, इसमें भी आप कंपनी के लोगों को प्रिंट कर सकते हैं।
ठीक है, ये आपका नया है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्या है इसमें, अगला दिया अपग्रेड। टैली को अपग्रेड करना चाहते हैं तो अपग्रेड पे क्लिक करेंगे जो ही यहाँ पे, तो अपग्रेड पे पूछेगा कि tally prime release point one point zero तो आपका इंस्टॉल्ड है। अगर इसको और अगर मान लीजिए आपने डाउनलोड कर लिया है तो डाउनलोड करने के लिए कहाँ पे जाएंगे, हम आएंगे यहाँ पे एक्सप्लोर टैली प्रोडक्ट जो यहाँ पे लिखा है release on the Tally website, आपको यहीं पे क्लिक कर देना है। ओके, यहाँ पे आप जो ही क्लिक करेंगे तो आपको टैली वेबसाइट से आप किसको डाउनलोड कर सकते हैं, सेटअप को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इसी पे आप क्लिक करिएगा, यहीं पे हम यहीं पे क्लिक करते हैं और टैली के वेबसाइट पे चलते हैं, जो आपका रिलीज़ दिया है 1.1.4 वाले पे, उसी को ओपन करते हैं। ओके, चलिए ठीक है, यस करते हैं कंटिन्यू। आप यहाँ पे रिलीज़ को देख सकते हैं और जो ही रिलीज़ पे आएंगे तो आपके सामने ये tally prime ओपन हो जाएगा। ओके, और रिलीज़ कौन सा है तो 1.1.4 रिलीज़ है। जो ही यहाँ डाउनलोड पे क्लिक करें तो डाउनलोड कर सकते हैं, बस अगर डाउनलोड नहीं पता है तो इसका ही वीडियो बना चुके हैं हम। ओके, डाउनलोड पे क्लिक करिएगा, यहाँ पे नोट लिखा है सपोर्ट विंडोज़ 7, तो पहले से tally prime डाउनलोड होगा ना, तो आपको इस पर ध्यान नहीं देना है। हाँ, अगर पहली बार डाउनलोड करेंगे तो ध्यान दीजिएगा, क्योंकि विंडोज़ 7 में या उसके ऊपर वाले वर्जन में विंडोज़ का उसमें इंस्टॉल्ड होगा और वो भी आपका चौंसठ बिट चाहिए ऑपरेटिंग सिस्टम, यहाँ पे देख सकते हैं, है ना। चौंसठ बिट से नीचे रहेगा तो नहीं डाउनलोड आपका चलेगा नहीं। ठीक है, तो ये तो डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे जब डाउनलोड कर लेंगे तो डाउनलोड कर लेंगे तो दिखाएगा कहाँ पे, तो यहाँ पे दिखाएगा, लेटेस्ट आपका रिलीज यहीं पे दिखाएगा। जस्ट यहाँ पे एंटर दबाते हैं, क्लिक करिएगा। ओके, तो ओपन सेटअप, अगर सेटअप आपका डाउनलोड रहेगा तो ओपन सेटअप कर लीजिएगा और यहाँ पे हम एस करते हैं, जो सेटअप हमारा रहेगा हम उस सेटअप को देख सकते हैं। अभी देखिए यहाँ पे tally prime 1.0 का ही हमारा इंस्टॉल्ड है, डेस्कटॉप शॉर्टकट मिसिंग यहाँ पे दिया है, मतलब इतना आपका शॉर्टकट हम बना के रखे हैं। अब देखिए अगर आपका जो भी होगा, जो भी यहाँ पे रिलीज होगा जिसको इंस्टॉल करना होगा, डाउनलोड होगा तो आ जाएगा आपका इंस्टॉल, है ना। यहाँ पे इंस्टॉल न्यू दे रहा है आपका, तो न्यू भी इंस्टॉल कर सकते हैं, या जो भी यहाँ पे जो भी वर्जन आपका दिखा रहा है उसको आप इंस्टॉल कर सकते हैं, है ना। ये तो हुआ tally prime सेटअप मैनेजर आपका ओपन हो जाएगा। हम इसको क्लोज करते हैं, यस, और यहाँ से भी इसको स्केप करते हैं, स्केप कर लेते हैं, आगे चलते हैं। अब ये अपग्रेड का हुआ। टैली शॉप में क्या होता है, टैली शॉप में होता है कि टैली से संबंधित कोई भी सॉफ्टवेयर को परचेज करना होता है टैली शॉप में। जैसे यहाँ पे टैली शॉप को ओपन करते हैं, यहाँ पे जैसे कोई भी एड ऑन परचेज करना होगा, है ना। यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी एड ऑन आपको अगर परचेज करना होगा तो एड ऑन परचेज कर सकते हैं। ओके, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं प्राइस क्या दिया, दो सौ अड़तीस रुपया इसका एक प्राइस है इसका। मतलब इसका यूज़ क्या होता है कि पार्टी प्रीव्यू बैलेंस है ना, रिलीज 1.0 में था ये वाला। आगे इसका और भी है, जैसे यहाँ पे प्रिंट सिग्नेचर, रसीद पे आप सिग्नेचर प्रिंट करना चाहते हैं तो इसका प्राइस क्या दिया, दो सौ तिरासी का दिया है। ओके, आगे दिया है यहाँ पे देख सकते हैं इंपोर्ट मास्टर फ्रॉम एक्सेल, तो ये इसकी आवश्यकता तो अब है नहीं। क्यों नहीं है कि ये tally prime ने बाय डिफ़ॉल्ट दे दिया है कि आप टैली के डाटा को एक्सेल में एक्सेल में इंपोर्ट कर सकते हैं।
एक्सेल में इंपोर्ट कर सकते हैं टैली डेटा को, तो इसकी आवश्यकता है नहीं। बस सकते ये ग्यारह अक्टूबर 2021 का यहाँ पर डेट देख सकते हैं, ग्यारह अक्टूबर 2021 का है। ओके, तो पहले से बना है तो इसमें है, और इतना सो देख सकते हैं आपकी सोल्ड हो चुका है, कितना पाँच हज़ार तीन सौ अड़तालीस। ओके, इतना सोल्ड हो चुका है, इसका प्राइस यहाँ पे दिखा रहा। चलिए, तो वह इसका बेसिक परिचय। ओके, और जैसे इस पर माउस कर्सर ले जाएंगे तो इसको उसके बारे में जानकारी बताता है। अगर यहाँ पे क्लिक कर दें हम, उसके बारे में भी जानकारी आपको बता देगा। ठीक है, तो चलिए ये तो हुआ tally prime का टैली शॉप, टैली शॉप हुआ। आगे बढ़ते हैं, अगला इसमें क्या है, अगला है ट्रबल शूटिंग। ट्रबल शूटिंग पे देखिए क्लिक करते हैं। ट्रबल शूटिंग में क्या है कि रिपेयर या री इंस्टॉल, इसका यूज क्यों करते हैं रिपेयर और री इंस्टॉल का। अगर रिपेयर करते हैं आपका तो जो डेटा रहेगा वो तो आपका स्टोर रहेगा, जो चेंजेस मतलब कॉन्फ़िगरेशन किए रहेंगे वो आपका सेव रहेगा। अगर री इंस्टॉल कर देते हैं तो जो यहाँ पे देख सकते हैं, री इंस्टॉल करेंगे तो will reset all the configuration to the default values. जो आपका क्या कर सकते हैं, री इंस्टॉल will be reset, खत्म हो जाएगा आपका। क्या करेंगे तो कॉन्फ़िगर जो रहेगा आपका कॉन्फ़िगरेशन किए रहेंगे सब खत्म हो जाएगा। रिपेयर करेंगे तो आपका सब रहेगा, जो कॉन्फ़िगर किए रहेंगे सब रहेगा, है ना। रिपेयर इंस्टॉल क्यों करते हैं, री इंस्टॉल क्यों करते हैं, दोबारा इंस्टॉल करने के लिए। रिपेयर क्यों करते हैं कि बार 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 अगर आपका tally prime का सॉफ्टवेयर हैंग कर रहा है तो आप रिपेयर कर सकते हैं। ओके, अगला इसमें है ट्रबल शूटिंग में ही। ट्रबल शूटिंग में क्या है, लाइसेंस रिपेयर और माइग्रेट तो हो गया। रिपेयर तो आप समझिए कंपनी डाटा को रिपेयर करना। माइग्रेट क्या होता है कि अगर आपका tally prime, अगर टैली ई आर पी नाइन का डाटा है उसको माइग्रेट करना है तो माइग्रेट किस में, tally prime में, तो आप माइग्रेट कर सकते हैं। यहाँ पे माइग्रेट पे क्लिक करिएगा, जो डेटा आपके सामने रहेगा दिखा देगा। माइग्रेट अभी तो हमारा है नहीं कोई, तो कहाँ से दिखाएगा। आगे चलते हैं, ट्रबल शूटिंग तो हो गया आपका। सेटिंग में आते हैं। सेटिंग में जो आएंगे तो बोलेगा लाइसेंस से संबंधित सेटिंग करना। ये ध्यान दीजिएगा कि tally prime में जो भी आपका सेटिंग करना होगा कहाँ पे आएंगे, सेटिंग करना होगा तो आप कहाँ पे आएंगे, हेल्प मेन्यू के सेटिंग, सब मेन्यू है, सेटिंग क्या है, सब मेन्यू इसका है। ओके, सब मेन्यू पे क्लिक करना आपको। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। चलिए तो आगे हम लोग हेल्प पे क्लिक करते हैं और हेल्प में क्या है, सेटिंग। सेटिंग पे हम लोग क्लिक करेंगे तो सेटिंग में लाइसेंस देगा। मतलब क्या होता है, लाइसेंस पे जो ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ बोला है कि manage licence, okay manage account. तो मैनेज लाइसेंस पे जो ही क्लिक करेंगे यहाँ पे तो देखिए लाइसेंस का परिचय दिखा रहा है आपका। लाइसेंस इन्फॉर्मेशन हमारा एजुकेशनल मोड है, ओके, क्योंकि एजुकेशनल हमको पहले शैक्षिक मतलब कैसे हम कार्य करते हैं तो उसको पहले सीख ले, उसके बाद हम परचेज वर्जन में कार्य करेंगे ना। तो लाइसेंस इन्फॉर्मेशन बता रहा है कि एजुकेशनल मोड है तो एजुकेशनल मोड ही आपका है। अब यहाँ पे देखिए क्या बोला है, एक्टिवेट मतलब क्या है, अगर आपके पास लाइसेंस हो तो यहाँ पे सीरियल नंबर डालिए लाइसेंस का, एक्टिवेट कर लीजिए। एक्टिवेशन की डालिए, tally dot I D, tally dot net I D डाल दीजिए, आपका एक्टिवेट हो जाएगा। अगर एक्टिवेट दोबारा करना चाहते हैं तो यहाँ पर रीएक्टिवेट दिया है, रीएक्टिवेट कर सकते हैं। ओके, चलिए अब अगला यहाँ पे बोला है कि आप रिफ़्रेश कर सकते हैं। अगर आपका मान लीजिए एक बार एक्टिवेट किए नहीं हुआ, फिर से रिफ़्रेश कर लीजिए, यहाँ पे रिफ़्रेश कर सकते हैं। ओके, तो ये तो हुआ लाइसेंस से संबंधित जानकारी, मतलब लाइसेंस को एक्टिव करना है कि रीएक्टिवेट फिर से करना है। आगे बढ़ते हैं, अगला दिया है सेटिंग, फिर, फिर क्लिक करते हैं सेटिंग पे। अगला दिया है लैंग्वेज। लैंग्वेज मतलब क्या, चलिए आगे दिया है आपका लैंग्वेज। लैंग्वेज मतलब क्या होता है कि ये देखिए होता है एक डिस्प्ले लैंग्वेज, एक होता है डेटा एंट्री लैंग्वेज, एक होता है डिस्प्ले लैंग्वेज, एक होता है डेटा एंट्री लैंग्वेज। तो डिस्प्ले लैंग्वेज में क्या होता है कि एक होता है कि आपके जो tally prime है इसके स्क्रीन पे कौन सा आपका लैंग्वेज प्रदर्शित होगा। ओके, तो डिस्प्ले लैंग्वेज पे आप क्लिक करिएगा। डिस्प्ले लैंग्वेज में क्या होता है, ये तो बाय डिफ़ॉल्ट इंग्लिश होता ही है। अब दूसरा होता है आपका कि इसमें आपका डेटा एंट्री जब करेंगे तो डेटा एंट्री में कौन सा लैंग्वेज होगा, तो उस लैंग्वेज को हम यहाँ से बदल सकते हैं। हम चाहें तो हिंदी भी रख सकते हैं, डेटा एंट्री लैंग्वेज यहाँ पे दिया है, तो यहाँ पे आप गुजराती रखिए, हिंदी रखिए, यहाँ पे देख सकते हैं हिंदी रखिए, हिंदी पे भी क्लिक कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे आप देख सकते हैं कि इसका लैंग्वेज आप बदल बदल गया, मतलब च लिखा है, अ लिखा है, ह लिखा है, व लिखा है, क लिखा है। इसका मतलब डाटा एंट्री का लैंग्वेज बदल गया। अगर बाउचर में आए, बाउचर में एंट्री करें हम, तो यहाँ पे अगर बाउचर एंट्री में आ जाए नीचे, ओके, अब यहाँ पे अल्ट सी करते हैं। अल्ट सी में आप यहाँ से आप कोई नाम लिखिए, जैसे हम यहाँ पे लिखते हैं वो, देखिए वो लिख रहा है। अगर हम लिखे, जैसे हम लोग, आप लोग एच इंग्लिश लिखते हैं ना, एच इंग्लिश मतलब क्या है, जैसे हम लोग नाम लिखना होगा, जैसे akhilesh लिखना होगा तो क्या लिखेंगे, ए के एच आई, तो हम वही लिख देते हैं ए के, है ना, अ हो गया, फिर K H I, okay, L E, फिर क्या एस एच हो गया। तो ये डाटा एंट्री लैंग्वेज भी आपका बदल जाएगा। क्या हुआ, यहाँ पे देख सकते हैं हिंदी हो गया आपका। ये डाटा एंट्री लैंग्वेज भी आप कहाँ से बदल सकते हैं, तो इसको बदलने के लिए आप कहाँ पे आएंगे, तो ये आएंगे हेल्प, हेल्प के सेटिंग में। ओके, फिर से चेंज करना होगा तो आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे क्या डाटा एंट्री लैंग्वेज आप फिर से इंग्लिश कर देते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। सेटिंग में अगला क्या दिया है, सेटिंग में दिया है कंट्री का सेटिंग। मतलब क्या होता है कंट्री का सेटिंग में कि अगर आप कंपनी बनाते हैं, जैसे हम यहाँ पे किस यही कंपनी को ओपन कर लें, यहाँ पे अल्टर करते हैं कंपनी को ही, तो यहाँ पे देख सकते हैं क्या दिखा है। यहाँ पे दिखा रहा है आपका कि इंडिया, इंडिया दिखा रहा है। अब अगर आप चाहते हैं कि बाय डिफ़ॉल्ट इंडिया ना दिखाए, कोई दूसरी कंट्री दिखाए, तो ये तो सेटिंग इसका है कि इंडिया ही दिखाए, तो हम सेटिंग पे क्लिक करके कंट्री कर देते हैं। और यहाँ पे इंडिया है तो बाय डिफ़ॉल्ट इंडिया ही दिखाएगा। अगर कोई दूसरा कंट्री हम ले लें, use accounting terminology India SARS है। अब यहाँ पे अगर कोई दूसरा हम ले लें, इंटरनेशनल ले लें, तो आपका इंडिया वहाँ पे नहीं दिखाएगा, आपको चूज करना पड़ेगा इंडिया। तो हम यहाँ पे एक, आप क्या करिएगा, अगर इंडिया आपका है तो इंडिया या सार्स रखिएगा। ओके, हम इसको सेव कर लेते हैं।
अब ये सेटिंग में आगे बढ़ते हैं। अगला सेटिंग में क्या है, स्टार्टअप। स्टार्टअप में क्या होता है कि जब आप कोई भी अगर tally prime को ओपन करें तो ओपन करने पर एक कंपनी अपने आप लोड होकर आती है। अगर ऐसा कर दें आप कि कोई कंपनी अगर विशेष कोई कंपनी हो, जैसे मान लीजिए यही हमारी कंपनी है, यही कंपनी जो akhilesh यदुवंशी के नाम से है, इसी कंपनी को हम चाहते हैं कि जब tally prime को ओपन करें तो बाय डिफ़ॉल्ट लोड मतलब ओपन होके आए, तो हम उस कंपनी की सेटिंग भी कहाँ कर सकते हैं, स्टार्टअप में। स्टार्टअप में आएंगे, यहाँ पे लोड कंपनी जो ऑन स्टार्टअप नो है ना, इसको हम क्या कर देंगे, एस कर देते हैं। और यहाँ पूछे कंपनी लोड वन सेलेक्टेड है, तो यहाँ पे वन सेलेक्टेड कौन है देख सकते हैं आप, ये कंपनी सेलेक्टेड है। हम चाहें तो इसको हटाए कोई दूसरा भी लिख, लिख सकते हैं। यहाँ पे इसी को हम सेव कर लेते हैं और एंड ऑफ लिस्ट कर देते हैं, ओके, और कंट्रोल ए कर देते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब आप ओपन करेंगे, जब अगर tally prime को ओपन करेंगे तो वही कंपनी आपका ओपन होके आएगी। यहाँ पे देख सकते हैं एक सेलेक्टेड कंपनी है। आगे चलते हैं, अगला क्या है इसमें सेट हेल्प में, सेटिंग में अगला क्या है कि डिस्प्ले। डिस्प्ले मतलब क्या है कि यहाँ पर डिस्प्ले क्या करना है, डिस्प्ले नेम और लेजर ग्रुप नेम एलाइज रखना है, नहीं तो आप एंटर कर सकते हैं। मतलब कैसे आपको डिस्प्ले करना है, किसमें, display name for ledger and group का। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं कि एलाइज ओनली, नेम ओनली सिर्फ रख सकते हैं, ओके। अगर दोनों रखना है तो नेम एलाइज रख दीजिए। आगे बढ़ते हैं, display name for stock item, name और पार्ट नेम भी दोनों रखना है तो आप दोनों रख सकते हैं या एंटर करिए। सिर्फ आप क्या कर सकते हैं, part number only, okay. Part number मतलब आप समझ रहे हैं पार्ट नंबर ना, जैसे मान लीजिए मोबाइल का होता है छब्बीस दस या कोई भी पार्ट नंबर होता है, ये पार्ट नंबर आपका बोल रहा है। आगे देखिए यहाँ पे दिया है कि इनेबल कलर, कलर मतलब क्या है, अभी तो कलर में है ये एस है, अगर इंटर दबा देते हैं एक बार और तो नो, ये देखिए क्या हुआ कि ब्लैक एंड वाइट हो जाएगा आपका। एक बार इंटर दबाइए एस हो गया, एक बार इंटर दबाइए नो हो गया, मतलब ब्लैक एंड वाइट हो गया आपका। इनेबल साउंड, अगर आपको यहाँ पे इनेबल करना हो साउंड को तो आप यहाँ पे एस दबा सकते हैं। टैली में जब भी आप कोई कार्य कर रहे हैं, अगर स्पीकर आपका लगा है तो ये साउंड देगा, इनेबल साउंड, ओके। कोई एरर आएगा तो साउंड देगा, या कहीं क्लिक करेंगे तो साउंड देगा। तो इसकी सेटिंग आप यहीं से कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं तो सेटिंग का हो गया। सेटिंग में अब अगला क्या है, डिस्प्ले हो गया। कनेक्टिविटी ऑनलाइन चलेगा, आप क्लिक करके यहाँ पे कनेक्टिविटी में देख सकते हैं। और क्लाइंट सर्वर तो ये आपका तो परचेज वर्जन में कार्य करेगा क्लाइंट सर्वर का। आगे बढ़ते हैं हेल्प में, टी डी एल एड ऑन मतलब क्या है कि जो एड ऑन परचेज किए रहेंगे, मतलब जो था ना कि अगर इंपोर्ट करना है किसी भी tally prime डेटा को एक्सेल में इंपोर्ट करना है तो उसके लिए आपको एड ऑन परचेज करने के लिए दे रहा था, कुछ प्राइस दे रहा था, तो जो परचेज किए रहेंगे आपके सामने यहीं पे दिखा देगा। तो इसमें तो परचेज है नहीं। अब हेल्प पे क्लिक करते हैं, आते हैं अबाउट पे। अबाउट पे जो ही क्लिक करेंगे तो अबाउट में क्या होता है कि ये देखिए पूरा आपका जितना भी डेटा रहेगा, मतलब जितनी भी जानकारी रहेगा अबाउट में आपका दिखा देगा।
जैसे यहाँ पे डिटेल आप देख सकते हैं, डिटेल मतलब क्या है कि अबाउट सेक्शन, अबाउट में क्या है कि प्रोडक्ट का इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिखा रहा है आपका क्या है कि एप्लीकेशन क्या है tally prime का, लेटेस्ट वर्जन आपका 1.0 वाला था, अब नया वर्जन हमने इंस्टॉल नहीं किया इसमें तो वही दिखा रहा है आपका। ओके, कहाँ पे एप्लीकेशन पाथ, एप्लीकेशन कहाँ पे है। ओके, अदर एप्लीकेशन इंस्टॉल्ड, कितना एप्लीकेशन इसका इंस्टॉल्ड है, तो तीन है, एक ही है हमारा, लेकिन तीन क्या है कि इसको शॉर्टकट बनाकर तीन ड्राइव में हमने रख दिया है। ओके, कौन सा मोड है तो एजुकेशनल मोड है। ओके, टीडीएल कोई परचेज किया गया है तो नन, कोई नहीं है। ओके, अगला बोला लोकेशन ऑफ कंपनी डाटा, तो कंपनी का डाटा किस लोकेशन पे जा रहा है, तो आप देख सकते हैं कि ईआरपी फोल्डर है, डाटा फोल्डर है। ओके, आगे देख सकते हैं यहाँ पे कि डेस्कटॉप, कंप्यूटर का नेम, नेम क्या है कि डेस्कटॉप, ये कंप्यूटर का नाम है। विंडोज़ 10 आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है इसमें। ओके, और फायरवॉल, एंटीवायरस, एंटीवायरस इंस्टॉल्ड है। आपका हार्ड ड्राइव कितना मेमोरी का यहाँ पे दिखा रहा है कि दो सौ बानवे जी बी का क्या है, दो सौ बानवे जी बी आपका रैम रोम का दिखा रहा है, three point eight G B आपका रोम दिखा रहा है, है ना, सॉरी रोम आपका दिखा रहा है रीड ओनली मेमोरी दो सौ बानवे, मतलब हार्ड डिस्क का। और अगर मेमोरी की बात करें इसका तो मेमोरी दिखा रहा है three point eight G B का। ओके, प्रोसेसर कौन सा है यहाँ पे देख सकते हैं, इंटेल आर है ना, पेंटिनम का है। चलिए ये तो हुआ इसका संपूर्ण परिचय। ओके, अब ये पूरा हेल्प मेन्यू में आप इसका सबका यूज कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।